नमस्कार, जय CLC. I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar. दंगल सात में आप सबका स्वागत करता हूं। दंगल हमारा एग्जाम पास में है और बिल्कुल मैं समझ सकता हूं कि आपकी क्या स्थिति होगी। दंगल का मतलब है we are in the end game now. तो आप पॉजिटिव रहिए, अपना मोटिवेशन बना के रखें और प्रीवियस ईयर पेपर्स को विजिट करें एक बार, जिससे आपको एक पता चलेगा कि आपके जो एग्जाम होगा हमारा उसमें आपका सामना किस तरह के क्वेश्चन से हो सकता है। यहाँ पर भी हम लोग के पास अपना पेपर है जिसका सॉल्यूशन हम लोग करेंगे, जिसमें अपन अपने क्वेश्चन नंबर एक की बात करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग का पेपर अच्छा हुआ होगा और चलते हैं अपन अपने क्वेश्चन नंबर एक की ओर। क्वेश्चन नंबर एक क्या बोल रहा है? ये बोलता है the resultant of two vectors having magnitude four and five is one. दो वेक्टर है जिनका मैग्नीट्यूड अपने पास क्या है, चार और पांच है, और उनका जो रिजल्टेंट है, उनका जो परिणामी है, वो परिणामी कितना है, एक है। तो उनके what will be the magnitude of their cross product, उनके क्रॉस गुणे का परिमाण होगा। ठीक है, तो देखते हैं, एक अपने पास है वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड लेस से इसको ए बोल देते हैं, और ये अपने पास दूसरा वेक्टर है जिसका मैग्नीट्यूड अपने पास पांच है, जिसको अपन बी बोल देते हैं। इनका रिजल्टेंट हमारे पास कितना आ रहा है, वन आ रहा है। ठीक है, रिजल्टेंट हमारे पास वन है, इसका मतलब हम लोग ये जानते हैं कि resultant, resultant A minus B, A minus B, या इसको हम लोग ये बोले कि the resultant is the subtraction of the two vectors. दो सदिशों का जो परिणामी है वो उनका व्यवकलन कब हो सकता है, जब उनके मध्य जो बनने वाला कोण है, the angle between the vectors that is 180 degree. कहने का मतलब अभी जो सिचुएशन दे रखी है उसमें आपके पास जो वेक्टर्स हैं उनके बीच में एंगल जो है वो 180 डिग्री है। अब चलते हैं उनके क्रॉस प्रोडक्ट पर। क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड ए क्रॉस बी के लिए अगर अपन बात करते हैं तो the magnitude of A cross B that is A B sine theta. ठीक है, तो ए, ए का मैग्नीट्यूड है चार, ये हो गया अपने पास पांच, बट साइन में अगर अपन चेक करते हैं तो साइन थीटा that is 180। ठीक है, तो साइन 180, साइन 180 is 0, sign 180 0, तो आपका रिजल्ट कितना हो जाएगा, 0। एकदम सिंपल क्वेश्चन, एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट। चलते हैं, हमारा आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का answer number four, answer will be zero. Next question पर चलते हैं और देखते हैं क्या बोलता है। The vectors P and vector Q are perpendicular to each other, the value of A is. हमारे पास एक वेक्टर है P जिसकी इक्वेशन इस तरह से दी हुई है, और वेक्टर है Q जिसकी भी इक्वेशन अपने को दी है, ठीक है, और वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। ठीक है, तो आप लोग को हमेशा ध्यान रखना है, दो वेक्टर जब परपेंडिकुलर होते हैं, लेट्स से अपने पास P vector है और ये Q vector है और ये दोनों वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, इसका मतलब ये है कि इनका जो डॉट प्रोडक्ट रहेगा वो हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा। डॉट प्रोडक्ट जीरो। चलते हैं डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट क्या होता है अपने पास, आई वाले का आई वाले से मल्टीप्लीकेशन, जे वाले का जे वाले से मल्टीप्लीकेशन, के वाले का के वाले से मल्टीप्लीकेशन। सॉल्व करते हैं।
आई कैप आई कैप, यहां पर a इंटू ए, ये टर्म बनेगी आपके पास पहली ए स्क्वायर, दूसरा जे वाले का जे वाले से मल्टीप्लीकेशन, ये हो जाएगा आपके पास माइनस सिक्स, ये हो जाएगा ए, तो ये बन रहा है आपके पास माइनस सिक्स ए। आगे के वाले का के वाले से multiplication, that is three into three, और ये मेरे पास बन जाएगा plus nine, that is equals to zero. आपको ए की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ये ए की क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिसके रूट्स अगर अपने को कैलकुलेट करने हैं तो ये बेसिकली अभी आपके पास ए माइनस थ्री का क्या हो रहा है, whole square, that is equals to zero. अगर इसको अपन चेक करते हैं तो आपके पास क्या हो जाएगा, a minus three that will be equals to zero और ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, थ्री। बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है, सिंपल कॉन्सेप्ट, बट ये कॉन्सेप्ट आपको हमेशा ध्यान रखना है कि if two vectors are perpendicular, अगर दो सदिश एक दूसरे के लंबवत हैं तो उनका जो डॉट प्रोडक्ट रहेगा वो हमेशा क्या रहेगा, जीरो रहेगा और हमारा रिजल्ट रहेगा थ्री। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर है थ्री, बट ऑप्शन क्या रहेगा उसका, ऑप्शन नंबर वन। ये भी आप कभी-कभी ध्यान रखें कि ऐसा, ऐसे जब क्वेश्चंस होते हैं, जैसे अब अपने पास थ्री का टू आंसर आ रहा है तो आप जब मार्क करते हैं तो उसका आप ध्यान रखें कि आंसर टू है और ऑप्शन थ्री है, तो अभी अपना जो आंसर है वो आंसर थ्री है और ऑप्शन नंबर कौन है, वन है। मार्क करने के लिए आप लोग को ये चीज हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन की ओर। A particle travels P to Q along a straight line with a velocity of 6 meter per second. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पार्टिकल है हमारे पास P, सॉरी पार्टिकल है जो एक P point से Q point तक अभी जा रहा है ये, और कितने से जा रहा है, 6 मीटर पर सेकंड से ये मूव कर रहा है, ठीक है। And Q to P with velocity of 3 metre per second. ये वापस Q से P तक आता है, कितने से आ रहा है ये, 3 मीटर पर सेकंड से, ठीक है। तो the average velocity of the whole journey will be the average velocity, ठीक है। अगर अपन हिंदी में बात करें तो आपके पास आपको क्या ज्ञात करना है, औसत वेग, औसत वेग ज्ञात करना है। औसत वेग के लिए अगर अपन बात करें तो किसी गति के लिए और the average velocity of the travelling, that is total displacement, total displacement upon क्या रहेगा हमारे पास, टोटल टाइम, ठीक है। अब आपको यहां पर जो सिचुएशन है इसमें जाने का आपको वेलोसिटी गिवन है, आने का भी वेलोसिटी गिवन है, बट अगर अपन इस पूरे पाथ के लिए अगर एवरेज वेलोसिटी की बात करें तो हम लोग को देखना है total displacement. Total displacement, particle या आदमी यहां से यहां तक गया है और फिर यहां से यहां पर वापस आ चुका है, कहने का मतलब उसका डिस्प्लेसमेंट कितना हो चुका है, zero. The total displacement of the person और the particle is zero and whatever be the time taken we don't need to worry, और अपना रिजल्ट क्या हो जाएगा, जीरो। अभी यहां पर नेट डिस्प्लेसमेंट कितना है, जीरो है, तो आपकी एवरेज, एवरेज वेलोसिटी क्या रहेगी, दैट विल बी जीरो। तो हमारा आंसर हो जाएगा four, that is zero metre per second. तो क्वेश्चन नंबर थ्री आंसर रहेगा हमारा four, that is zero metre per second, the average velocity of the travelling. Done. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन की ओर।
For a projectile fired at angle theta from the earth, ठीक है, एक प्रोजेक्टाइल है जो थीटा एंगल पर फायर किया गया है अर्थ से, ठीक है, the relation between horizontal range, जो उसकी हॉरिजॉन्टल रेंज रहेगी r, and the time of flight t will be, एक थीटा कोण पर जो प्रक्षेप्य पृथ्वी से प्रक्षेपित किया गया हो उसके लिए उसकी क्षैतिज परास और उसके उड्डयन काल में अपने को क्या ज्ञात करना है, संबंध ज्ञात करना है। ठीक है, तो इसके लिए चलते हैं। वैसे आपको ये रिलेशन आगे से इसका जो भी आंसर रहेगा वो आप लोग को याद भी रखना चाहिए, कुछ फॉर्मूले ऐसे हैं प्रोजेक्टाइल के जो अपने को याद रखने चाहिए। अभी अपन बात करते हैं कि यहां पर किस तरह से हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे। हॉरिजॉन्टल रेंज, रेंज क्या होता है हमारे पास, टू you square हमारे पास रहेगा साइन थीटा, अपने पास रहेगा कॉस थीटा, अपॉन क्या रहेगा हमारे पास जी। ठीक है, अब अगर अपन ट्रेवल, ट्रेवलिंग टाइम की बात करें या टाइम ऑफ फ्लाइट की बात करें तो टी क्या होता है हमारे पास, this is two u sine theta upon क्या रहेगा जी। ठीक है, अब आप इक्वेशंस को ऑब्जर्व करो। इक्वेशंस में हमारे पास एक जगह आर आ रहा है और एक जगह टी स्क्वायर आ रहा है। आर और टी स्क्वायर जब आ रहा है सारे रिलेशन में इसी तरह से आ रहा है, तो आप लोग क्या करें, आर और टी स्क्वायर को एक दूसरे से क्या कर दें, डिवाइड कर दें। ध्यान रखें आपको आर और टी स्क्वायर की जरूरत है। तो मैं क्या करता हूं, आर और टी स्क्वायर को अगर डिवाइड करूं तो यहां पर ये रहा मेरे पास आर और ये रहा मेरे पास क्या, टी स्क्वायर। इन दोनों को अगर अपन डिवाइड करते हैं तो ऊपर तो रहेगा हमारे पास आर, ये हो जाएगा मेरे पास टू you square अपना रहेगा साइन थीटा, ये अपने पास रहेगा कॉस थीटा, अपन अपने पास कितना हो गया, that is ji. Are आ गया। अब अपने को यहां पर लाना है T square, T square, T square का मतलब मैं इसको स्क्वायर करता हूं, स्क्वायर करूं फोर, ये बनेगा मेरे पास you square, इधर बन जाएगा मेरे पास साइन स्क्वायर थीटा अपॉन कितना बन जाएगा अपने पास जी स्क्वायर। ठीक है, तो आर अपॉन टी स्क्वायर बन गया अपने पास। कैंसिल करते हैं, you square से you square cancel, एक साइन थीटा से अपने पास एक साइन थीटा कैंसिल, और यहां पर एक जी से एक जी कैंसिल, और अगर अपन इसको देखें ये दो से ये अपने पास चार दो बार कैंसिल। तो अब जो चीजें इकट्ठी हो रही हैं उसको देखते हैं, आर अपॉन अपने पास क्या हो जाएगा टी स्क्वायर, ऊपर क्या रह रहा है, यहां पर रह रहा है अपने पास कॉस थीटा। ठीक है, इधर, इधर कुछ नहीं, इधर अपने पास क्या बन रहा है, this is to, और यहां पर बनेगा मेरे पास केवल जो टर्म बच रही है that is sine theta, और ये डिनोमिनेटर में हमारे पास यहां पर एक जी बन रहा है जो किधर चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। ठीक है, तो अगर अपन इस इक्वेशन को ऑब्जर्व करें तो इस इक्वेशन में हमारे पास जो टर्म बन रही है, मैं इसको थोड़ा ऊपर लेके जा रहा हूं, हमारे पास जो टर्म्स बन रही है this is r upon t square that is equal to, ये बन जाएगा, यहां पर ये इस तरह से है सेपरेशन। ठीक है, हमारे पास cos theta upon sin theta, या मैं इस cos theta को नीचे लेके चला जाता हूं तो आपके पास जो टर्म बनेगी that will be g upon, ये बन जाएगा मेरे पास टू टेन थीटा।
Are you getting this point? ठीक है, मैं इस कॉस थीटा को नीचे ट्रांसफर करके sin theta upon cos theta को क्या लिख रहा हूं, tan theta लिख रहा हूं। ठीक है, अगर अपन इसको आगे सॉल्व करते हैं तो मैं क्या करता हूं, इस tan theta को उधर मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो this will be r tan theta, मेरे पास क्या बन जाएगा, इस टी स्क्वायर को उधर लेके आए तो g ये हो जाएगा, या क्रॉस मल्टीप्लीकेशन की बात करें तो अगर अपने पास क्या हो जाएगा two r tan theta that will be equals to G T square. और हमारे पास एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट आता है, that is r tan theta that is equals to G T square upon two. The relation between horizontal range and the time of flight for a projectile from the earth. एक पृथ्वी से फेंके गए प्रक्षेप्य के लिए परास तथा उसके उड्डयन काल में जो संबंध होता है वो रहता है हमारे पास r tan theta that is g that will be equals to G T square upon two. तो उसके लिए अगर अपन अपना ऑप्शन देखें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, r tan theta that is equals to G T square upon two, option number रहेगा हमारा one, r tan theta that is G T square upon two. तो क्वेश्चन नंबर हो गया हमारे पास चार, जिसका आंसर नंबर हो गया हमारे पास वन। ठीक है, एक बढ़िया क्वेश्चन है, आपको ये इक्वेशन याद भी रखनी चाहिए। कभी-कभी आर और टी की वैल्यूज दे रखी होती है और थीटा अगर कैलकुलेट करना हो तो हम लोग यहाँ पर सीधा इसमें वैल्यूज पुट करके इसको सॉल्व कर सकते हैं। R tan theta that is equal to G T square upon two. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। In the figure shown force by 5 kg block on 4 kg block will be, दर्शाए गए चित्र में 5 kg block द्वारा 4 kg block पर लगाया गया बल होगा। इसकी गणना अपने को करनी है, उसके लिए अपन चलते हैं। सबसे पहले तो यहां पर देख लो ये पांच, चार और तीन कितना हो गया हमारे पास। अगर total amount of mass calculate करें तो हमारे पास कितना हो जाएगा, पांच चार तीन, that will be 12 kg। तो हमारे पास सिस्टम में आपके पास टोटल जो मास हो चुका है या कुल द्रव्यमान हमारे पास जो है वो कितना हो गया है, that is 12 kg। उस पर अपन ने फोर्स अप्लाई कर रखा है 12 न्यूटन का, उसके अकॉर्डिंग ये सिस्टम एक्सेलरेट होगा और इसका एक्सेलरेशन अगर अपन देखें तो सिस्टम का एक्सेलरेशन हमारे पास कितना हो जाएगा, force upon total mass, force upon total mass. Force अपना कितना है 12 और अपने पास मास कितना है वो भी कितना है 12। तो आपका सिस्टम जो है वो अभी एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। सिस्टम एक मीटर पर एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। बट आपको ये पूछा हुआ है कि ये 5 kg block जो है ये इस 4 kg block पर कितना फोर्स अप्लाई कर रहा है। 5 kg block 4 kg blocks पर 4 kg का जो ब्लॉक है उस पर जो फोर्स अप्लाई कर रहा है उससे इसके आगे रखा हुआ सिस्टम या यहां से इस 5 kg block ने इधर जो फोर्स अप्लाई किया है, let us consider that force is let's say F1। तो F1 force की वजह से ये चार और तीन दोनों जो है इस ए एक्सेलरेशन से चल रहे हैं। ठीक है, तो अगर अपन FBD बनाए तो बेसिकली the point is जो 5 kg block, जैसा अभी अपन ने इस तीनों के लिए सॉल्व किया, 5 kg block जो 4 kg block पर F1 force apply कर रहा है, इस F1 force से चार और तीन ये दोनों का जो सिस्टम है वो कितने एक्सेलरेशन से चल रहा है, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर एक्सेलरेशन से चल रहा है। तो अगर अपने को F1 की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो यहाँ पर टोटल मास कितना हो गया, अब सिस्टम में फिर से अगर अपन बात करें तो ये कितना हो जाएगा, that is 4 plus 3, और हमारे पास कितना हो गया 7 केजी मास। तो ये 7 केजी मास जो है वो ये 5 केजी ब्लॉक 4 केजी ब्लॉक पर जो फोर्स अप्लाई कर रहा है उसकी वजह से 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। ठीक है, तो अगर अपन देखें then F1 will be equal to total mass या एम ए, और F1 आपके पास मास कितना है that is 7 KG और एक्सेलरेशन कितना है 1, तो हमारे पास F1 की वैल्यू हो जाएगी that will be 7 newton. Are you getting this point? ठीक है, एक सिंपल क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन। हमारे पास रिजल्ट जो रहेगा that will be 7 newton. Question number 5, option number हमारे पास क्या रहेगा इसका 2। ठीक है, बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। एक सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग, मैं उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन को आप लोगों ने किया होगा, वैसे सारे ही करने हैं अपने को। Next, a cord is used to lower vertically a block of mass m by distance d, ठीक है, with a constant downward, downward acceleration g by 4. Fine. The work done by the cord on the block is, ठीक है, एक रस्सी m द्रव्यमान के ब्लॉक को g by 4 त्वरण से d दूरी तक उसको नीचे उतारा गया है और आपको ये बताना है कि रस्सी द्वारा उस ब्लॉक पर किया गया कार्य क्या रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमारे पास सिस्टम बनाते हैं। ये रहा हमारे पास एक m मास का ब्लॉक और ये रही हमारे पास एक स्ट्रिंग। ठीक है, और इस स्ट्रिंग से हम लोग इस ब्लॉक को क्या कर रहे हैं, g by four acceleration से इसको नीचे मूव कर रहे हैं। ठीक है, और कितना मूव किया अपन ने, इसको मूव किया अपन ने यहां से d distance तक, d distance तक हम लोगों ने इसको मूव किया है। तो इस टाइम पर इस स्ट्रिंग ने इस ऑब्जेक्ट पर कितना वर्क किया है इसको अपने को कैलकुलेट करना है। स्ट्रिंग के लिए अगर अपन बात करते हैं तो स्ट्रिंग का टेंशन हमारे पास इस ब्लॉक के रेस्पेक्ट में अगर अपन बात करते हैं तो अभी आपके पास स्ट्रिंग का टेंशन ऊपर की तरफ रहेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में इसके पास क्या रहेगा mg, और इस इक्वेशन को अगर अपन लिखते हैं तो this will be equation क्या बनेगी इसकी, mg minus T that will be equals to m into A, और इसका एक्सेलरेशन कितना है that is, that is g by four. ठीक है, एक तो वैसे आप लोग यहां पर देख सकते हो कि अगर अपन ऑप्शंस की बात करें तो ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है, नीचे की तरफ हो रहा है। ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ, टेंशन किधर है, ऊपर की तरफ। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अभी दोनों के बीच में बनने वाला एंगल 180 डिग्री है, तो आपका वर्क डन जो आना है वो नेगेटिव आना है। उस नेगेटिव वर्क डन के लिए अगर अपन ऑप्शंस को चेक करते हैं तो ऑप्शन में केवल एक ही ऑप्शन है जिसमें वर्क डन नेगेटिव आ रहा है। तो आप अगर इस क्वेश्चन को सीधा नहीं भी सॉल्व करते हैं तो भी अपने को इतना तो पता ही है कि स्ट्रिंग हमेशा ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगी और उससे आप ऑब्जेक्ट को नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं तो स्ट्रिंग की वजह से वर्क डन रहेगा वो क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा। ठीक है, फिर भी अपन इस क्वेश्चन को पूरा एक बार सॉल्व करें तो हमारे पास यहां पर क्या टर्म बन जाएगी, that m g minus T that will be equals to m g upon क्या हो जाएगा 4। इसको सॉल्व करते हैं, T will be equals to m g minus क्या हो जाएगा मेरे पास एम जी बाई 4, और यहां से टी की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाती है, this will be 3 m g upon कितना हो जाएगा 4।
ठीक है, सिंपल मामला है। Three M G by four आपके पास टी आ गया है और आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है स्ट्रिंग की वजह से। तो ये रहा अपने पास टी, इधर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है डी इधर की तरफ, ठीक है, और अपन जानते हैं वर्क डन क्या होता है, work that is force dot displacement. यहां पर आपके पास वर्क डन बाय टेंशन या वर्क डन बाय स्ट्रिंग या डोरी की वजह से किया गया कार्य कितना हो जाएगा, तनाव, अगर अपन टेंशन की बात करें टी डॉट एस और इन दोनों के बीच में बनने वाला एंगल थीटा। यहां पर ये वेक्टर नहीं है, यहां पर अगर अपन इस इक्वेशन को रख देते हैं तो ठीक है, we can write its value. ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी है, टी की value that is three M G upon क्या हो जाएगा हमारे पास फोर। डिस्प्लेसमेंट कितना गिवन है अपने को, अपने को डिस्प्लेसमेंट गिवन है डी। ठीक है, आगे कॉस, कॉस में चलते हैं अपन, कॉस और एंगल कितना है इन दोनों के बीच में, that angle is 180 degree. तो कॉस 180, कॉस 180 की वैल्यू होती है हमारे पास माइनस वन और हमारा जो रिजल्ट रहेगा that will be minus three M G D upon कितना हो जाएगा फोर। डन रिजल्ट, तो रिजल्ट रहेगा हमारा minus three M G D by four. Question number six, answer number रहेगा हमारा थ्री। एक सिंपल क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। A uniform chain has mass m and length L। ठीक है, एक चेन है जिसका मास अपने पास कितना है, m है, और उसकी लेंथ कितनी है, L है। It is held on a frictionless table with one fourth of its length hanging over the edge. ये एक टेबल पर इस तरह से रखी हुई है कि इसका जो एक चौथाई भाग है वो टेबल से नीचे की ओर लटका हुआ है। ठीक है, the work done in just pulling the hanging part back back on the table. जो हैंगिंग पार्ट है उसको अपने को वापस से टेबल पर खींचना है तो उसके लिए कितना वर्क अपने को करना पड़ेगा। ऐसे जो ये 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 जो स्पेसिफिक क्वेश्चन है ये अलग-अलग तरीके से ये क्वेश्चन आपके सामने आया भी होगा और अभी भी हमारे पास ये क्वेश्चन है। ठीक है, और इसमें बस क्या होती है कि वैल्यू जो है, जो हैंगिंग पार्ट है ये चेंज हो जाता है कि कितना हैंगिंग पार्ट है। इस क्वेश्चन को आप लोग को सॉल्व करने के लिए एक फॉर्मूला याद रखना चाहिए और ये फॉर्मूला होता है that is M G L square upon हमारे पास रहेगा टू एल। ये फॉर्मूला है, या यहाँ पे अभी जो वर्क डन हुआ है उसका जो रिजल्टेंट इक्वेशन रहेगी वो रिजल्टेंट वर्क डन जो रहेगा that will be M G L square upon two L. यहां पर ये स्मॉल एल जो मैंने लिखा है ये स्मॉल एल हैंगिंग पार्ट की लेंथ है, जो रस्सी का वह भाग जो टेबल से लटक रहा है उसकी लंबाई स्मॉल एल है, और यहां पर जो कैपिटल एल है वो क्या है आपके पास, डोरी की कुल लंबाई या the complete length of the string is capital L. तो अपने पास अभी जो बोला हुआ है the one fourth of the its length, यानी कि आपके पास अगर लेंथ, लेंथ इसने एल बोला है तो अपने पास हैंगिंग पार्ट कितना हो जाए, हो चुका है, एल बाई फोर हो चुका है। तो ये आपके पास हैंगिंग पार्ट है, ये आपकी कंप्लीट लेंथ है। हम लोग इसमें वैल्यू पुट करते हैं और सॉल्व करते हैं। आप ये एक सिंपल फॉर्मूला है, इसको आप लोग हमेशा याद रखें। जो हैंगिंग पार्ट की लेंथ है उसके अकॉर्डिंग जो आप उसको ऊपर जब अपन खींच रहे हैं तो उसमें जो वर्क डन होगा उसको अपन ने इस इक्वेशन से अपन कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, that is M G Hanging part that is L by four का क्या हो जाएगा हमारे पास square upon two into length of the complete length of the string is L. ठीक है, इसको आगे बढ़ाते हैं तो हमारे पास कितना हो जाएगा M G L square upon, ये चल रहा है अपना इधर की तरफ टू एल तो है ही है, और इस एल बाई फोर में फोर का स्क्वायर होगा तो यहाँ पर कितना बन जाएगा हमारे पास, यहाँ बन जाएगा मेरे पास सिक्सटीन। ठीक है, आगे बढ़ाता हूं तो इस एल से ये एक एल कैंसिल और हमारे पास वर्क डन का जो रिजल्ट रहेगा that will be M G L upon sixteen into two that will be thirty two, M G L upon thirty two. यहां पर जो वर्क डन किया जाएगा that will be M G L upon thirty two. Result रहेगा हमारा M G L upon thirty two, option number one रहेगा क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए हमारा आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आप इस इक्वेशन को हमेशा याद रखें। Done. Next, a particle moves in a circular orbit under the action of central attractive force which is inversely proportional to the distance r. ठीक है, the speed of the particle is, एक कण वृत्तीय पथ पर एक केंद्रीय आकर्षण बल जो दूरी r के व्युत्क्रमानुपाती है के प्रभाव में गति करता है। ठीक है, कण का वेग होगा। आपको यह बोला हुआ है कि जो हमारे पास केंद्रीय आकर्षण बल है वो दूरी r के व्युत्क्रमानुपाती है। कहने का मतलब the force is inversely proportional to the distance r। अगर अपन फोर्स को एक्सप्रेस करना चाहते हैं तो मैं इसको यहां पर इस तरह से लिख सकता हूं कि इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को रिमूव करूं तो मेरे पास क्या हो जाएगा k upon are. Fine, तो फोर्स हमारे पास k upon are है। अब अपन ये जानते हैं कि सर्कुलर मोशन के लिए जो इंपॉर्टेंट या नेसेसरी कंडीशन होती है that this force which is our k upon r that should be equals to mv square upon r, that is centripetal force. यह बल अभिकेंद्रीय बल के बराबर होना चाहिए और अभिकेंद्रीय बल होता है हमारे पास mv square upon r। यहां से अगर अपन चेक करते हैं तो ये r से हमारे पास r cancel, और अगर अपन यहाँ पर v square की इक्वेशन की बात करें तो v square क्या हो जाएगा हमारे पास k upon m, और अगर मैं v के लिए बात करता हूं तो v क्या रहेगा under root of k upon m। यहां पर अगर अपन ऑब्जर्व करते हैं तो v में आपके पास r कहीं नहीं आ रहा है, कहने का मतलब v जो रहेगा वो r से क्या रहेगा, इंडिपेंडेंट रहेगा, r पर डिपेंड नहीं करेगा। ऑप्शंस में हमारे पास जो सिचुएशंस है उसमें प्रोपोर्शनल टू r square नहीं, r पर डिपेंड नहीं कर रहा है, तो दूसरा ऑप्शन अपने को बोल रहा है that is velocity will be independent of r। Independent of r means इसका आंसर हो जाएगा हमारा टू। क्या बोल रहा है, जो कण का वेग रहेगा वो r पर निर्भर नहीं होगा। इक्वेशन इस तरह से सॉल्व करेंगे। ये आपका जो सेंट्रल अट्रैक्टिव फोर्स है वो r के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो उस टाइम पर v r से इंडिपेंडेंट रहेगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Next, For an object in rolling motion the ratio of translational kinetic energy to the rotational kinetic energy will be. लौटनी गति करते हुए एक पिंड के लिए उसकी जो स्थानांतरी गतिज ऊर्जा है तथा उसकी जो घूर्णन गतिज ऊर्जा होगी उसका अपने को क्या करना है, अनुपात ज्ञात करना है। तो क्या बोलना है अपने को, अपने को ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी और अपने को रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, उन दोनों का रेशियो कैलकुलेट करना है। ठीक है, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी ये क्या रहेगा हमारे पास, वन बाई टू ये हो जाएगा M V square upon rotational kinetic energy ये क्या हो जाएगा one by two I omega square. अभी वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल, अगर अपन यहां पर और सॉल्व करें तो v आपके पास क्या हो जाएगा, omega r, v is equals to omega r square upon, अगर मैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करूं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, I is equals to m k square. तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, this will be m k square और इधर क्या बन जाएगा मेरे पास, ओमेगा स्क्वायर। इसको एक्सपांड करते हैं तो ये हो जाएगा m omega square r square upon ये बन जाएगा मेरे पास एम के स्क्वायर, ये बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर। एम से एम कैंसिल, ओमेगा स्क्वायर से ओमेगा स्क्वायर कैंसिल और आपके पास रिजल्ट बनता है r square upon k square. एक बढ़िया क्वेश्चन, एक सिंपल क्वेश्चन और हमारे पास रिजल्ट रहेगा r square upon k square. R square upon k square अगर अपन सॉल्व करते हैं तो this will be r square upon k square. Question number nine, option number two. The ratio of translational kinetic energy to the rotational kinetic energy या स्थानांतरी गतिज ऊर्जा तथा घूर्णन गतिज ऊर्जा का अनुपात आर स्क्वायर बटा के स्क्वायर रहेगा। Done, question number nine, option number अपना हो गया टू। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Two mass of m and 4m are placed at distance r. At what distance from the bigger mass, bigger mass which is 4m, gravitation force on a mass m1 will be zero. ठीक है, पहले आपके पास एक m मास है, एक 4m मास है, दो द्रव्यमान m तथा 4m परस्पर r दूरी पर रखे हुए हैं। ठीक है, बड़े द्रव्यमान 4m से किस दूरी पर एक अन्य द्रव्यमान m1 पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल शून्य होगा। इसके लिए अगर बात करनी है तो सिस्टम बनाते हैं। हमारे पास ये रहा एक स्मॉलर मास, ये हो गया m। यहां से कुछ r distance पर हमारे पास एक बड़ा मास रखा हुआ है, वो कितना है अपना 4m। तो 4m से हमारे पास किस डिस्टेंस पर आपको ये चेक करना है कि कोई एक एक्स्ट्रा मास जो है हमारे पास जो m1 है वो वहां पर अगर अपन रखें तो उस पर नेट ग्रेविटेशन फोर्स क्या हो, जीरो हो। तो let's say मैंने m1 को यहां पर रखा तो 4m उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, m1 उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो इस लाइन पर यहां पर बीच में कोई ऐसी लोकेशन होगी जब उस पर नेट फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, आपको डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है, distance from bigger mass. Distance from bigger mass की अगर बात करनी है तो बिगर मास ये रहा अपने पास। बिगर मास से हम लोग बोल देते हैं that this point और this location is at x distance. Bigger mass से एक्स डिस्टेंस पर आपका ये पॉइंट है।
ठीक है, तो ये डिस्टेंस आपके पास टोटल r है, तो स्मॉलर मास से ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, this will be r minus x. क्या बात समझ में आ रही है? 4m से x distance पर वो पॉइंट है, आपको x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। इस क्वेश्चन में आपको ध्यान रखना है कि आपको किधर से ये डिस्टेंस पूछी गई है, ठीक है। तो अपने को क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन है कि at what distance from the bigger mass, तो बिगर मास से अपन x assume कर रहे हैं, कहने का मतलब अपने को x की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करनी है, ठीक है। और इधर वाली जो बाकी बची हुई डिस्टेंस हो जाएगी वो हमारे पास r minus x हो जाएगी। लगा देते हैं ग्रेविटेशन फोर्स, इसकी वजह से लेट्स से F1 force लग रहा हो, इस 4m की वजह से लेट्स से F2 force लग रहा हो, इस पर नेट फोर्स अगर जीरो होता है तो आपके पास क्या सिचुएशन रहेगी, that F1 will be equal to F2। चलाते हैं, F1 की इक्वेशन अगर मैं लिखता हूं तो उधर से फोर्स क्या लग रहा है, that is G M M one upon क्या हो जाएगा मेरे पास, r minus x का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। ये मास, ये मास और इनकी डिस्टेंस। इधर से अगर मैं F2 की बात करता हूं तो F2 इसकी वजह से लगने वाला फोर्स, उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, G this will be 4m into ये हो जाएगा मेरे पास m1 upon कितना हो जाएगा ये x square. ठीक है, चलते हैं अपन आगे। जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल करते हैं, G M M one cancel हो रहे हैं, G M M one ये सब अपने पास आ रहे हैं। यहां पर इक्वेशन बन जाएगी मेरे पास 1 upon r minus x whole square that is equal to 4 upon अपने पास क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। ठीक है, अंडर रूट करते हैं, हमारे पास क्या सिचुएशन बनेगी, this will be 1 upon r minus x that is equal to, इसका अंडर रूट हो जाएगा 2 और इधर बच जाएगा आपके पास x। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन हमारे पास टर्म बनेगी x that will be equal to two r minus two x. क्या बात समझ में आ रही है? एकदम सिंपल मामला चल रहा है। ठीक है, इस 2x को मैं उधर लेके चला जाता हूं, तो इस 2x को मैं उधर लेके जाऊंगा तो मेरे पास कितना हो जाएगा, this will be three x that will be equal to कितना हो जाएगा अपने पास two r. Three x will be equal to two r, तो x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी two r upon three. X will be equal to two r upon three. This will be our result, x two r upon three, two r upon three. Question number 10, answer number हमारे पास क्या रहेगा 2। एकदम सिंपल मामला है, एक बढ़िया क्वेश्चन है। आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अपने को किस मास से डिस्टेंस पूछी हुई है ये भी आपको ध्यान रखना है। तो 4m से पूछा है तो 4m से अपने पास जो रिजल्ट रहेगा that will be two r upon three. Done, बढ़ते हैं हम आगे। A cricket ball of mass 250 gram collides with a bat with velocity 10 meter per second. Okay, and returns with the same velocity within 0.01 second. ठीक है, the force acted by acted by और एक्टेड ऑन द बैट. ठीक है, यहां पर बैट और बॉल के बीच में बॉल बैट पर फोर्स अप्लाई करेगी और बैट बॉल पर फोर्स अप्लाई करेगा, तो दोनों की वैल्यू क्या रहेगी, एक्शन रिएक्शन पेयर से सेम रहेगी। तो अगर आपको ये पूछा गया है कि the force acted on the bat, that is same thing, बस दोनों की डायरेक्शन क्या रहेगी, अपोजिट रहेगी, या force acted by the bat on the ball that will be same. कहने का मतलब अपने पास हिंदी में 250 ग्राम की अपने पास एक गेंद है जो बल्ले से 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से टकराती है तथा 0.01 सेकंड में समान वेग से पुनः लौटती है, तो गेंद द्वारा बल्ले पर आरोपित बल होगा। तो गेंद द्वारा बल्ले पर आरोपित बल या बल्ले द्वारा गेंद पर आरोपित बल, ये दोनों बल परिमाण में समान होंगे और दिशा में क्या रहेंगे, विपरीत रहेंगे। यहां पर सिचुएशन ये रहा अपने पास बैट बना देते हैं, ये रहा अपने पास बैट, बॉल आ रही है, बॉल इधर आ रही है, यहां पर स्ट्राइक होगा और फिर उसी वेलोसिटी से returns with the same velocity. तो सेम वेलोसिटी का मतलब रिटर्न हो रहा है, यानी कि आपके पास वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड सेम है और डायरेक्शन क्या हो चुकी है, अपोजिट हो चुकी है। ठीक है, इधर अगर अपन बात करते हैं तो बॉल के मोमेंटम चेंज की बात करें तो बॉल, बॉल का मोमेंटम चेंज, अगर यहां पर मोमेंटम एमवी है, यहां पर मोमेंटम भी क्या रहेगा, एमवी रहेगा, बट डायरेक्शन अपोजिट होने की वजह से मोमेंटम चेंज जो रहेगा वो कितना हो जाएगा, टू एमवी। ठीक है, हम लोग जानते हैं that force that will be equal to delta P upon delta T. Force अगर कैलकुलेट करते हैं तो डेल्टा पी, डेल्टा पी की वैल्यू कितनी हो चुकी है हमारे पास, टू एम वी अपॉन हमारे पास डेल्टा टी, और डेल्टा टी का वैल्यू अपने को गिवन है दैट इज 0.01। बाकी सारी वैल्यूज रखते हैं। टू एम कितना है, 250 ग्राम है। 250 ग्राम का मतलब 250 इंटू टेन रेस टू पावर मेरे पास कितना हो गया, माइनस थ्री किलोग्राम। ठीक है, velocity, velocity is 10 metre per second upon अपने पास जो टाइम है वो कितना हो चुका है, दैट इज 0.01। यहां से इसको शिफ्ट करता हूं तो इधर आपके पास कितना हो जाएगा, ten raise to power two, ten raise to power two, ten raise to power one, ये हो गया टेन रेस टू पावर थ्री, ये ten raise to power three cancel. सब कुछ मामला एमकेएस में चल रहा है, तो अपने पास फोर्स की value that will be equal to two fifty into two, ये हमारे पास कितना हो जाएगा, 500 न्यूटन। सिंपल, 500 न्यूटन हमारा रिजल्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11, आंसर नंबर 4। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखते हैं। The oscillating electric and magnetic vectors of electromagnetic waves are oriented along. विद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए दोलित विद्युत क्षेत्र और दोलित चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से अभिविन्यासित होते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में ई वेक्टर और बी वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। ये सबसे उसका बेसिक कॉन्सेप्ट है। तो आपके पास ई वेक्टर और बी वेक्टर के बीच में एंगल कितना हो जाएगा, दैट विल बी 90 डिग्री। तो 90 degree in mutually perpendicular direction, एक दूसरे के लंबवत दिशाओं में दोनों ई सदिश और बी सदिश वैद्युत चुंबकीय तरंगों के लिए होते हैं। सिंपल क्वेश्चन, बढ़ते हैं अपन आगे।
A small magnet is allowed to fall through a fixed horizontal conducting ring of radius R, not radius, fine, ring R, ring का नाम दिया है R. Uh, let G be the acceleration due to gravity, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। The acceleration of the M will be. ये हमारे पास मैग्नेट है और यहां से अपन इसको गिरा रहे हैं, रिंग का नाम इसने आर दिया है। एक छोटे चुंबक एम को चित्रानुसार क्षैतिज चालक वलय आर में गिराया जाता है। यदि गुरुत्वीय त्वरण जी हो तो एम का त्वरण क्या होगा? अगर यहां पर रिंग नहीं होती तो ये एक फ्री फॉलिंग ऑब्जेक्ट होता और इसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितना रहता, जी रहता, ठीक है। बट अगर यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं तो इस सिस्टम में आपके पास जैसे जैसे मैग्नेट यहां पर पास आ रही है, इस कॉइल से ये रिंग जो है वो एक कॉइल की तरह बिहेव करेगा और इस कॉइल से आपके पास जो पास होने वाला फ्लक्स है वो चेंज होगा। पास होने वाला फ्लक्स चेंज होगा और इस कॉइल में हमारे पास क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा। ईएमएफ इंड्यूस होगा और करंट भी इंड्यूस होगी, क्योंकि ये क्लोज सर्किट है तो इसमें करंट भी इंड्यूस करंट फ्लो होगी। और फेराडे लेंज लॉ से, फेराडे लेंज नियम से हम लोग ये जानते हैं the direction of induced current will be such that that it will oppose the reason by which it is generated. जो प्रेरित धारा रहेगी उसकी दिशा इस प्रकार रहेगी कि यह उस कारण का विरोध करेगा, करेगी जिसकी, जिसके कारण उसकी क्या हुई है, उत्पत्ति हुई है। तो यहां पर करंट इस तरह से फ्लो होगी कि वो मैग्नेट के पास में आने का क्या करेगी, अपोज करेगी। जब यहां पर करंट जो भी फ्लो हो रही है वो इस मैग्नेट का पास, अगर यहां पर नॉर्थ पोल हो रहा होता तो इस जगह पर अपवर्ड डायरेक्शन में क्या बनता, यहां पर नॉर्थ पोल बनता, तो नॉर्थ से नॉर्थ का क्या होता, अपोज होता। तो यहां पर जो भी करंट फ्लो हो रही है वो इस मैग्नेट के पास में आने का क्या करेगा, अपोज करेगा, और उसकी वजह से एक नेट एक्सेलरेशन हम लोग बोल सकते हैं कि अपवर्ड डायरेक्शन में कुछ एक्ट करेगा। तो अल्टीमेटली आपके पास जो अब इफेक्टिव एक्सेलरेशन हो चुका है वो जी से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, एक बढ़िया question, simple concept. Right now G effective अगर अपन बात करें तो यहां पर इंड्यूस करंट की वजह से इस मैग्नेट का अपोज होगा, मैग्नेट का अपोज होगा तो इसका एक्सेलरेशन जो है वो लेस देन जी रहेगा। Then देखते हैं हमारे पास ऑप्शन क्या है। ऑप्शन लेस देन जी का हमारे पास एक ही बन रहा है, that is option number one. Greater than G की तो कंडीशन है नहीं हमारे पास, ठीक है। अगर ये यहां पर, अगर ये मैग्नेट यहां पर बिलो भी होता और ये यहां से क्या हो रहा होता, दूर जा रहा होता, तो यहां पर करंट इस तरह से फ्लो होती कि वो इसके दूर जाने का भी क्या करती, अपोज करती, ठीक है। तो करंट मैग्नेट के नीचे, अगर मैग्नेट यहां पर नीचे है तो यहां पर करंट इस तरह से रहेगा कि वो इसके दूर जाने का भी क्या करेगा, अपोज करेगा। उसकी वजह से इस जगह पर भी जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी रहेगा वो जी से क्या रहेगा, कम रहेगा। ठीक है, डन। एक बढ़िया क्वेश्चन, बढ़ते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। हमारे पास क्वेश्चन है current I in the circuit will be, ठीक है, दिए गए परिपथ में धारा आई का मान हो गया। इस सर्किट में हमारे पास डायोड लगे हुए हैं और बैटरी की पोलरिटी इस तरह से है कि इसका पॉजिटिव टर्मिनल हमारे पास इधर है और नेगेटिव टर्मिनल इधर है। अगर मैं सर्किट की बात करूं तो यहां पर पॉजिटिव टर्मिनल की वजह से ये डायोड जो रहेगा ये आपका क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस हो जाएगा, ठीक है। अभी अपने को और कुछ मेंशन नहीं किया गया है तो अपन डायोड को क्या करते हैं, आइडियल कंसिडर करते हैं। तो ये diode forward bias, forward bias में डायोड शॉर्ट, शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा।
ठीक है, अपन ऊपर वाले डायोड की बात करें तो ये पॉजिटिव पोलरिटी और ये पॉजिटिव पोलरिटी आप लोगों ने डायोड के एंड टर्मिनल पर अप्लाई करके रखी हुई। डायोड के एंड टर्मिनल पर पॉजिटिव पोलरिटी कहने का मतलब ये डायोड हो जाएगा reverse bias. Diode reverse bias, इसका मतलब ये हो गया कि आपके पास जो ऊपर वाली लाइन है उसमें अभी कोई करंट फ्लो नहीं हो रही है, डायोड ऑफ है और सर्किट क्या है, ब्रोकन कंडीशन में है। तो जो रनिंग सर्किट आपका हो चुका है वो इस तरह से हो जाएगा कि इसमें अपने पास डायोड इधर शॉर्ट सर्किट, इधर रेजिस्टेंस बचा आपका कितना 30 ओम, इधर अपने पास कितना हो चुका है, ये अपना है 20 ओम, इधर बन गया मेरे पास ये हो गया 5 volt battery. 5 volt battery 20 30 these are in series, ये श्रेणी क्रम में है तो इनका जो आर इक्विवेलेंट हो जाएगा 30 और 20 कितना हो जाएगा 50। अगर अपन यहां पर करंट की बात करनी है तो करंट क्या हो जाएगा हमारे पास I that is equal to V upon R effective. V, V कितना अपने पास 5 और आर इफेक्टिव दोनों सीरीज में होने की वजह से कितना हो चुका है 50। तो 5 बटा 50, वैसे हम लोग इसको कैंसिल भी कर सकते हैं पर ऑप्शन अपने पास इसी तरह से गिवन है तो उन पर चलते हैं। हमारे पास जो रिजल्ट रहेगा that will be 5 upon 50। एक बढ़िया क्वेश्चन, एक सिंपल क्वेश्चन, डायोड का एक simple concept, forward bias and reverse bias. 5 upon 50 will be the current in the circuit. अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 ये बोल रहा है the frequency of tuning fork A, ठीक है, इसको बोल देते हैं अपन F A, frequency of tuning fork इसको बोल देते हैं अपन B, are respectively 3% more and 2% less than frequency of tuning fork C. तो ट्यूनिंग फोर्क सी की फ्रीक्वेंसी को अपन बोल देते हैं एफ सी। दो स्वरित्र अपने को दिए हुए हैं जिसमें एक स्वरित्र का नाम है ए जिसकी आवृत्ति अपन बोल देते हैं एफ ए, दूसरा स्वरित्र है बी तो उसकी आवृत्ति बोल रहे हैं एफ बी, और तीसरा स्वरित्र सी है उसकी आवृत्ति अपन उसको एफ सी बोल रहे हैं। आपको ये गिवन है कि ए की जो फ्रीक्वेंसी है वो एफ सी से 3% मोर है और एफ बी या जो बी स्वरित्र की आवृत्ति है वो सी स्वरित्र से 2% कम है। If A and B are simultaneously excited, 5 beats are produced. जब ए और बी को साथ में बजाया जाता है तो उनसे 5 विस्पंद उत्पन्न होते हैं। तो आपको पूछा गया है कि ट्यूनिंग फोर्क ए की फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी। तो क्वेश्चन में अगर अपने पास एफ सी है और एफ ए को बोला हुआ है कि ये एफ सी से 3% ज्यादा है, यानी कि मैं लिख सकता हूं एफ ए एफ सी से 3% ज्यादा है, एफ ए 3% ज्यादा का मतलब कितना हो जाएगा 1.03 एफ सी, 3% ज्यादा, ठीक है, 100 में 3 ज्यादा, तो एक एफ सी है तो इसमें 3% ज्यादा आपके पास कितना हो जाएगा 1.03 एफ सी। उसी तरह से एफ बी की अगर मैं बात करूं तो एफ बी कितना हो जाएगा 2% कम है, 2% कम होने का मतलब आपके पास कंक्लूजन क्या बन जाएगा, this will be 0.98 F C. तो एफ सी, एफ सी से एफ बी जो है वो 2% कम हो चुका है। आपको ये बोला होगा कि जब इनको दोनों को साथ में बजाया जाता है तो आपको 2 बीट्स मिल रहे हैं, तो 2 बीट्स मिल रहे हैं कहने का मतलब आपके पास, सॉरी not 2 beats, we have 5 beats, sorry हमें पांच विस्पंद मिल रहे हैं या फाइव बीट्स प्रोड्यूस हो रही है। फाइव बीट्स प्रोड्यूस हो रही है, उसका मतलब ये है कि आपके पास F A minus F B इन दोनों को साथ में ट्यून करने पर आपको जो रिजल्ट मिल रहा है वो फाइव बीट्स है। Means F A minus F B will be equal to five. Values put करते हैं, हमारे पास ये कितना हो जाएगा one point zero three F C minus ये बन जाएगा मेरे पास zero point nine eight F C that is equal to five. ठीक है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो ये बनेगा हमारे पास zero point zero five F C that is equal to five. बात आ रही है समझ में? सिंपल कैलकुलेशन चल रही है। यहां से अगर मैं एफ सी की बात करूं तो एफ सी आपका कितना हो जाएगा five upon zero point zero five, और इसको सॉल्व करते हैं तो आपके पास एफ सी की वैल्यू कितनी आ जाती है हंड्रेड हर्ट्ज। तो जो आपका ट्यूनिंग फोर्क नंबर सी है या जो स्वरित्र सी है उसकी आवृत्ति कितनी आ चुकी है, सौ हर्ट्ज आ चुकी है। अपने को पूछा गया क्वेश्चन में क्या है, अपने को पूछा गया क्वेश्चन में है कि आपको स्वरित्र ए की आवृत्ति बतानी है या ट्यूनिंग फोर्क ए की फ्रीक्वेंसी अपने को बतानी है। और ट्यूनिंग फोर्क ए की फ्रीक्वेंसी अपन यहां से जान रहे हैं कि ये कितना है, one point zero three F C है। कहने का मतलब अगर मैं बात करता हूं एफ ए के लिए, then F A will be equal to one point zero three times of hundred, तो कितना हो जाएगा ये एक सौ तीन, वन जीरो थ्री। तो ट्यूनिंग फोर्क ए की फ्रीक्वेंसी रहेगी that will be one zero three hertz. one zero three hertz पर चलते हैं तो फिफ्टीन का अपना रिजल्ट रहेगा answer number three, answer number three done. एक बढ़िया क्वेश्चन, बीट्स और थोड़े से कॉम्बिनेशंस को मिला के रिजल्ट रहेगा हमारा ट्यूनिंग फोर्क ए की फ्रीक्वेंसी रहेगी that will be one zero three hertz. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर चलते हैं। Question number sixteen, the plot of intensity versus wavelength of three black bodies at temperature T1, T2 and T3 respectively are shown. Okay. Their temperature are such that, तो इनके टेम्परेचर उन ऑब्जेक्ट्स के क्या रहेंगे? आपको ये बोला हुआ है कि तीन कृष्णिकाओं के तीव्रता तथा तरंगदैर्ध्य के मध्य वक्र कुछ ताप T1 तथा T2 तथा T3 पर आपको चित्र में दर्शाए गए हैं। ठीक है, तो इनके तापों का क्या क्रम होगा ये अपने को दर्शाना है। तो आपको टेम्परेचर का सीक्वेंस पता करना है। हम लोग वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, वीन के विस्थापन नियम से ये जानते हैं कि ताप जो होता है या टेम्परेचर जो रहता है वो वेवलेंथ के क्या रहेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहेगा। इतना अपने को पता है, एकदम सिंपल रिलेशन है और एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन है। ठीक है, तो किसी ब्लैक बॉडी के लिए जो टेम्परेचर रहेगा वो बेसिकली ये लैम्डा मैक्सिमम है। लैम्डा मैक्सिमम का मतलब मैक्सिमम इंटेंसिटी के रेस्पेक्ट में जो वेवलेंथ है उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहेगा। तो यहां पर अगर अपन देखते हैं तो ये आपके पास वेवलेंथ की डायरेक्शन रहेगी। ठीक है, वेवलेंथ अगर इधर है, ये अपने को T1 temperature बोला है, तो इसके रेस्पेक्ट में यहां पर ये जो वेवलेंथ बन रही है उस वेवलेंथ को मैं क्या बोल सकता हूं, this is will be lambda M one.
पहले ऑब्जेक्ट के लिए जो मैक्सिमम इंटेंसिटी है उसके सामने जो आपके पास वेवलेंथ बन रही है that is lambda M. दूसरे के लिए बात करें तो ये टी थ्री है, तो ये बेसिकली अपना तीसरा ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास कितना हो जाएगा, this will be lambda M three इसके रेस्पेक्ट में। ठीक है, ध्यान रखें आप, ये टेम्परेचर सीक्वेंस में नहीं गिवन है, ये टी वन है, ये टी थ्री है और ये कितना है टी टू है, तो आपको उसके रेस्पेक्ट में उनके वेवलेंथ के नंबर भी वही मार्क करने हैं। आगे चलते हैं टी टू, तो इस जगह पर ये जो इंटेंसिटी है, इस इंटेंसिटी के रेस्पेक्ट में जो वेवलेंथ हमारे पास बनेगी that will be lambda M two. बात आ रही है समझ में? तो टेम्परेचर अपने को पता चलना करना है तो उसके लिए हम लोग चलते हैं वेवलेंथ एक्सिस पर, और वेवलेंथ एक्सिस पर हम लोग ये देख रहे हैं that lambda M one is less than lambda M three is less than lambda M two. यहां पर ये सबसे छोटा वेवलेंथ है, ये उससे बड़ा वेवलेंथ है और ये सबसे बड़ा वेवलेंथ है। अब टेम्परेचर क्या है, वेवलेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी कि इसका टेम्परेचर जो रहेगा, ये वेवलेंथ सबसे कम है तो इसका टेम्परेचर क्या रहेगा, सबसे ज्यादा रहेगा। या मैं अगर टेम्परेचर की बात करता हूं तो T1 will be greater than हमारे पास क्या हो जाएगा, T3 will be greater than क्या हो जाएगा हमारे पास T2। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, एक अलग तरीके से आप लोग को इसको सोचना है। तो हमारा रिजल्ट रहेगा T1 will be greater than T3 will be greater than T2, T1 will be greater than T3 will be greater than T2। अपना आंसर रहेगा answer number two. Question number 16 answer number two. T1 T3 T2। पहले सबसे पहले तो T1 आएगा ही, तो बाकी ये दो ऑप्शन तो चले गए, T1 T2 T3 नहीं, T1 T3 T2। बढ़िया रिजल्ट। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। हमेशा विंड डिस्प्लेसमेंट आप लोग को ये हमेशा ध्यान रखना है, T is inversely proportional to 1 upon lambda maximum. Question number 17, A ball of mass m and radius r is released in a viscous liquid. ठीक है साहब, बात करते हैं। ये रहा हमारे पास एक विस्कस लिक्विड जो इस तरह से यहाँ पर भरा हुआ है। ठीक है, एक बॉल है जिसका मास अपने पास कितना है, m है। ये रही बॉल जिसका मास m, इसकी radius r, is released in a viscous liquid. The value of its terminal velocity is proportional to terminal velocity, या वस्तु का जो सीमांत वेग रहेगा उसका वो किसके प्रोपोर्शनल रहेगा, उसकी कैलकुलेशन अपने को करनी है। तो टर्मिनल वेलोसिटी कॉन्सेप्ट किस तरह से रहेगा, यहां पर जब ये बॉल इस लिक्विड के अंदर मूव करेगी, ये बॉल हमारे पास ये रही और ये लिक्विड के अंदर मूव कर रही है, नीचे की तरफ क्या रहेगा इस पर mg, ठीक है। एक ऊपर की तरफ हमारे पास क्या रहेगा, एक तो रहेगा हमारे पास अपथ्रस्ट फोर्स या उत्प्लावन बल, ठीक है, और दूसरा रहेगा इस लिक्विड की लेयर्स जो है, लिक्विड की लेयर्स उस ऑब्जेक्ट का मूव करने का क्या करेगी, अपोज करेगी, ठीक है। तो लिक्विड की लेयर्स इस ऑब्जेक्ट के मूव करने का अपोज करेगी और उसकी वजह से ऊपर की तरफ हमारे पास एक और एक्स्ट्रा फोर्स एक्ट करेगा जो रहेगा विस्कस फोर्स, या वो रहेगा अपने पास श्यान बल। श्यान बल की अगर अपन बात करें तो यहां पर ये रहा हमारे पास ऑब्जेक्ट, डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमारे पास कितना है mg, ऊपर की डायरेक्शन में हमारे पास है उत्प्लावन बल अपथ्रस्ट, और ये रहेगा हमारे पास विस्कस फोर्स एफवी।
एफवी जो होता है या विस्कस फोर्स जो होता है वो रहता है सिक्स पाई नीटा आर वी, जबकि आपके पास एक ऑब्जेक्ट स्फेरिकल या बॉल हो, एक गोलीय पिंड के लिए लगने वाला जो शान बल रहेगा वो सिक्स पाई नीटा आर वी द्वारा दिया जाता है। अब यहां पर देखें, अगर बॉल जैसे जैसे अंदर जा रही है वैसे वैसे इसकी वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, और जैसे जैसे वेलोसिटी बढ़ेगी, ये वेलोसिटी बढ़ी तो उस पर विस्कस फोर्स भी क्या होने लग जाएगा, बढ़ने लग जाएगा। कहने का मतलब बॉल नीचे जा रही है, उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, जिसकी वजह से ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। एक टाइम ऐसा आएगा जब ये दोनों फोर्स मिलके इस एमजी को क्या कर देंगे, बैलेंस कर देंगे। जब दोनों फोर्स एमजी को बैलेंस कर देंगे तब ऑब्जेक्ट पर नेट फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। नेट फोर्स जीरो यानी कि उसका नेट एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, जीरो। ठीक है, तो उस टाइम पर जो इसकी वेलोसिटी रहेगी उस वेलोसिटी को अपन बोलते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। क्या होगा, कॉन्सेप्ट क्या है हमारे पास, जैसे जैसे बॉल नीचे जा रही है उस टाइम पर इसकी वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, वेलोसिटी इंक्रीज हो रही है, वेलोसिटी इंक्रीज होने की वजह से आपके पास जो विस्कस फोर्स रहेगा वो इंक्रीज होगा, ये वी के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये टर्म आपकी क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। ये टर्म बढ़ती जा रही है तो एक टाइम ऐसा आएगा जब इन दोनों का सम इस एमजी के बराबर हो जाएगा और उस टाइम पर इस ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा। एक्सेलरेशन जीरो हो जाएगा, एक्सेलरेशन जीरो का मतलब वेलोसिटी जीरो नहीं है, वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट, और उस वेलोसिटी को अपन बोलते हैं टर्मिनल वेलोसिटी। देखिए, तो एट टर्मिनल वेलोसिटी या यहां पर अगर अपन बात कर रहे हैं एट वीटी, सीमांत वेग की स्थिति में आपके पास क्या रहेगा, एमजी जो है वो दोनों से मिलके अपथ्रस्ट फोर्स और विस्कस फोर्स दोनों का सम एमजी को क्या करेगा, बैलेंस करेगा। तो चलते हैं अपन इसको सॉल्व करते हैं। अगर अपन यहां पर देखें तो हमारे पास F V will be equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, एमजी माइनस क्या हो जाएगा, अपथ्रस्ट। ठीक है, एफ वी की वैल्यू हम लोग जान रहे हैं यहां पर कि कितना रहेगा, सिक्स पाई नीटा, नीटा हमारे पास कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, श्यानता गुणांक है, ये हो जाएगा मेरे पास आर वी एम जी, ये रहेगा मेरे पास एम जी और ये रहेगा अपथ्रस्ट फोर्स। जब मैं यहां से एम जी कॉमन लूंगा तो इन दोनों की इक्वेशंस के अकॉर्डिंग अपन चले तो यहां पर बनेगा हमारे पास one minus density of liquid upon क्या रहेगा, डेंसिटी ऑफ सॉलिड। जब मैं यहां से एम जी कॉमन लूंगा, एम जी क्या रहेगा, एम क्या रहेगा, एम जी तो एम जी, एम जी को मैं क्या एक्सप्रेस कर सकता हूं, this is density of solid volume of solid into क्या हो जाएगा, जी। और जो अपथ्रस्ट फोर्स रहता है वो क्या रहता है, that is density of liquid volume of solid into G. तो यहां पर ये दोनों टर्म लिखेंगे, this is density of solid volume of solid into G, this is density of liquid volume of solid into क्या हो जाएगा, जी। तो मैं यहां से जब एमजी कॉमन लूंगा तो आप इस टर्म के लिए सीधा भी लिख सकते हैं कि एमजी कॉमन लेते थे यहां पर क्या बन जाएगा, one minus density of liquid upon density of solid.
अब अपने को कैलकुलेट क्या करना है, अपने को कैलकुलेट करना है terminal velocity is proportional to, तो टर्मिनल वेलोसिटी तो ये रहेगी, ये अपने पास v क्या हो जाएगा, vt हो जाएगा। और इसको अगर अपन देखें तो यहां पर ये एक r आ रहा है, ठीक है, तो vt का एक्सप्रेशन क्या लिख सकता हूं मैं, vt will be equal to mg upon मेरे पास क्या हो जाएगा 6 pi eta r 1 minus density of liquid, density of liquid upon क्या हो जाएगा, डेंसिटी ऑफ सॉलिड। क्या बात समझ में आ रही है? एक बढ़िया क्वेश्चन हम यहां पर देख रहे हैं। और आपके पास यहां पर अगर अपन देखें तो G constant, 6 constant, pi constant, eta constant, 1 तो कांस्टेंट ही है, density of liquid constant, density of solid constant. हमारे पास जो टर्म है m और r ये इस तरह से आ रहे हैं, तो हमारे पास क्या हो चुका है, VT will be proportional to क्या हो जाएगा, m upon R। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन जिसमें अपन ने टर्मिनल वेलोसिटी के कॉन्सेप्ट को सीखा और हमारे पास आंसर क्या हो जाएगा, the terminal velocity will be proportional to m upon r, option number 2, question number 17। Result. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Next question number 18, two resistors of resistances R1, this one, and R2, this one, are connected in series. The equivalent resistance of the series combination is, दो प्रति-, प्रतिरोध जिनका प्रतिरोध अपने पास क्या क्या है, 300 प्लस माइनस 3 और कितना है 500 प्लस माइनस 4, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, तो इनका श्रेणी क्रम में तुल्य संयोजन होगा। हम अगर बोलें तो आर इक्विवेलेंट क्या होता है, आर इक्विवेलेंट श्रेणी क्रम में या सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या रहता है, R1 plus R2, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, R1 plus R2। तो अगर अपन यहां पर बात करें तो ये तो रह गई अपने पास ट्रू, ट्रू वैल्यू और ये हो गई हमारे पास इसकी मीन एब्सोल्यूट एरर। ये हो जाएगा हमारे पास उसका वास्तविक मान और उसके साथ में ये क्या है उसकी माध्य निरपेक्ष त्रुटि, ठीक है। तो अगर अपन R1 plus R2 की बात करें तो ट्रू वैल्यूज की बात करते हैं तो 300 और कितना हमारे पास 300 और 500, तो 300 प्लस 500 हमारे पास कितना आ जाएगा ये 800। तो आपका जो रिजल्ट रहेगा उसकी ट्रू वैल्यू तो क्या रहेगी, 800 रहेगी। और हम ये जानते हैं कि त्रुटियां हमेशा जुड़ती है, एरर्स आर ऑलवेज एडिटिव। तो हमारे पास रिजल्ट में एरर क्या होगी, हमेशा ऐड होगी। तो अगर अपन आर इक्विवेलेंट को एक्सप्रेस करना चाहते हैं तो आपके पास वो कितना हो जाएगा 800 प्लस माइनस, और एरर्स को हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। इधर कितना है 3, इधर कितना है 4, तो रिजल्ट पे एरर कितनी हो जाएगी हमारे पास टोटल, that will be 7। योग या एडिशन है, एडिशन में हमेशा जो मीन एब्सोल्यूट एरर होगी वो सीधी सीधी ऐड होगी। जब मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन होता है तब जो फ्रैक्शनल एरर होती है वो हमेशा ऐड होती है। तो ये भी आप ध्यान रखें, ये सिंपल एडिशन वाला क्वेश्चन है तो हम लोगों ने एडिशन एब्सोल्यूट एरर्स को ऐड किया। जब आपके पास, अ, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन रहते हैं तब हम लोग किसको ऐड करते हैं, फ्रैक्शनल एरर्स या परसेंटेज एरर्स को ऐड करते हैं। तो अपना रिजल्ट रहेगा 800 प्लस माइनस, प्लस माइनस 7, 800 प्लस माइनस 7। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पर। This is question number 18, answer number क्या रहेगा अपना 2। आगे 19, The variation of terminal potential difference for a cell with current is given in the graph. The value of internal resistance of the given cell is. चित्र में एक सेल की टर्मिनल वोल्टता का धारा के साथ परिवर्तन ग्राफ चित्रानुसार दिया गया है। दिए गए सेल का आंतरिक प्रतिरोध होगा। सेल का आंतरिक प्रतिरोध कैलकुलेट करना है। ग्राफ को हम लोग अगर देखें तो इंटरनल रेजिस्टेंस अपने को कैलकुलेट करना है, बट यहां पर ये जो टर्मिनल वोल्टेज है वो करंट इंक्रीज होने के साथ में टर्मिनल पोटेंशियल क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। टर्मिनल पोटेंशियल हमारे पास जब इंक्रीज हो रहा है तो हमारे पास सिचुएशन क्या रहेगी, ये सेल अभी आपके पास क्या हो रहा है, चार्जिंग कंडीशन में है और terminal potential that will be equals to E plus क्या हो जाएगा मेरे पास I R, जहां पर आर क्या रहेगा, इंटरनल रेजिस्टेंस रहेगा। यहां पर अगर मैं देखूं तो मैं क्या कर देता हूं, आई के रेस्पेक्ट में मेरे पास ग्राफ अवेलेबल है तो मैं इस इक्वेशन का आई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर देता हूं। आई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करूं तो dv अपॉन मेरे पास क्या हो जाएगा, di E, EMF है, कांस्टेंट है, डिफरेंशिएशन जीरो। और यहां पर आपको डिफरेंशिएशन करना है आई के रेस्पेक्ट में, तो आर कांस्टेंट है, इंटरनल रेजिस्टेंस कांस्टेंट है और आई का आई के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो जाएगा वन, तो आपके पास आर आ जाएगा ये, तो आर हमारे पास बनेगा that will be dV upon क्या हो जाएगा मेरा di। dV upon di कहने का मतलब ये क्या हो चुका है, dV upon di क्या होता है, that is slope of the curve, slope of VI curve that will be dV upon di। तो आपको अगर इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो अपने को क्या कैलकुलेट करना है, स्लोप कैलकुलेट करना है। स्लोप, स्लोप के लिए चलते हैं, स्लोप, इस ग्राफ का आपको स्लोप कैलकुलेट करना है। तो यहां पर ये देखो स्लोप के लिए ये गैप कितना है, दस माइनस पांच, ये हो गया पांच, और ये गैप कितना है अपने पास, that is zero point five. तो इसका स्लोप कितना हो जाएगा, slope tan theta perpendicular upon base. तो स्लोप के अपन बात करें, स्लोप that is five upon कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव। शिफ्ट करते हैं fifty upon five and that will be ten ohm. तो internal resistance of the circuit will be ten ohm और internal resistance of the given cell will be ten ohm. दस ओम हमारा रिजल्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19, आंसर नंबर क्या रहेगा मेरे पास, 2। एक बढ़िया क्वेश्चन है। ग्राफ को देखकर हम लोग यहां पर हमेशा ध्यान रखेंगे कि वीआई कर्व का जो स्लोप रहेगा वो सेल का क्या रहेगा, इंटरनल रेजिस्टेंस रहेगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बात करते हैं। Next, during mean life of radioactive substance the fraction that is disintegrated is. मध्य आयु के बराबर समय में एक रेडियो सक्रिय पदार्थ का जो विघटित अंश रहता है वो कितना रहेगा। आपको ध्यान रखना है, यहां पर पूछा गया है विघटित अंश कितना होगा। एक तो सबसे पहले चलते हैं मध्य आयु। मध्य आयु या जो मीन मीन लाइफ टाइम जो होता है that is tau, this is one upon lambda.
ठीक है, अब हम लोग ये जानते हैं that the remaining nucleus या बचे हुए नाभिक जो रहेंगे उनका समीकरण क्या होता है, the equation for the remaining nucleus that is n is equals to N zero e to the power minus lambda क्या रहता है, t रहता है। क्या बात समझ में आ रही है? और t आपको क्या बोला हुआ है कि माध्य आयु का बराबर समय, मींस इस t की वैल्यू आपके पास की हो, क्या हो, हो चुकी है, टो के इक्वल हो चुकी है, and this tau is one upon lambda. चलते हैं अपन आगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये बचे हुए नाभिकों की संख्या है, ये रिमेनिंग न्यूक्लियस है, ये आपके विघटित अंश नहीं है, ये डिसइंटीग्रेटेड न्यूक्लियस नहीं है, ये जो अभी आपका सिस्टम है, जो आपका सैंपल है, उसमें जो रिमेनिंग न्यूक्लियस है उनकी इक्वेशन है। तो अभी अपन इसको सॉल्व करते हैं, तो अगर अपन देखें तो हमारे पास n that will be equal to, ये बन जाएगा मेरे पास n zero e to the power minus lambda और इस t की वैल्यू टो और tau is one upon lambda. तो लैम्डा से लैम्डा कैंसिल और आपके पास जो रिमेनिंग न्यूक्लियस है वो कितना हो जाएगा n zero e to the power minus one, या मैं इसको लिख सकता हूं एन जीरो अपॉन ई। बात समझ में आ रही है? ये क्या है, रिमेनिंग न्यूक्लियस। क्वेश्चन में क्या पूछा है आपने को? क्वेश्चन में पूछा है the fraction that is disintegrated. आप लोग को डिसइंटीग्रेटेड फ्रैक्शन कैलकुलेट करना है। तो अगर मेरे को ये देखना है कि डिसइंटीग्रेटेड न्यूक्लियस कितने हो जाएंगे, तो जो पहले पूरे थे माइनस अब जो बचे हुए हैं रिमेनिंग, एन जीरो पूरे अब बचे हुए that is remaining, that will be equal to disintegrated nucleus. यानी कि संपूर्ण नाभिकों की संख्या माइनस बचे हुए नाभिकों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, विघटित नाभिकों की संख्या। चलते हैं अपन, चलते हैं इसको सॉल्व करते हैं। एनडी ये मेरे पास बन गया N zero minus N R कितना है, that is N zero upon E. यहां से एन जीरो को कॉमन लेता हूं, एन जीरो कॉमन, और ये हो जाएगा one minus one upon E. ये हो गया नंबर ऑफ डिसइंटीग्रेटेड न्यूक्लियस, विघटित नाभिकों की संख्या। और आपको पूछा है कि कितना अंश विघटित होगा। अंश का मतलब आप लोग को क्या करना है, संपूर्ण नाभिकों की संख्या के साथ में उसका अनुपात ज्ञात करना है। ठीक है, तो यहां पर देखें अगर अपन चेक करते हैं तो एनडी अपॉन अपने पास क्या हो जाएगा, N zero that will be equal to one minus one upon E. एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ई माइनस वन अपॉन क्या हो जाएगा, E. Done result, E minus one upon क्या हो जाएगा, E. E minus one upon E, option number रहेगा हमारा three. Question number twenty, answer number three. Result. मैं उम्मीद करता हूं रेडियो एक्टिविटी एक बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है, ठीक है, एंड ये रहेगा हमारे पास रिमेनिंग न्यूक्लियस। अगर इस क्वेश्चन में आपको the fraction that is remaining पूछा होता तो आपका आंसर कितना हो जाता, वन अपॉन ई हो जाता। बट आपको डिसइंटीग्रेटेड न्यूक्लियस पूछे है, विघटित नाभिकों का अंश पूछा है, तो आपके पास वो कितना रहेगा, E minus one upon E. बढ़ते हैं अपन आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन।
Identify the operation performed by the circuit given below. निम्न परिपथ द्वारा निर्मित गे, निर्मित गेट क्या है या यहाँ से कौन से गेट का ऑपरेशन परफॉर्म किया जा रहा है। ये अपने पास ए है और ये अपना जो नॉर गेट है उस नॉर गेट के लिए दोनों टर्मिनल्स को कनेक्टेड कर, कनेक्ट करके रखा हुआ है। उसके अकॉर्डिंग इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो रिजल्ट मिलेगा वो हम लोग को क्या मिलेगा, ए बार मिलेगा। नॉर गेट या नैंड गेट के दोनों टर्मिनल जब कनेक्ट होते हैं तो रिजल्ट इन्वर्टेड मिलता है। उसी तरह से ये बी है तो यहाँ पर रिजल्ट जो आपको मिलेगा वो क्या मिलेगा, बी बार मिलेगा। नैंड और नॉट गेट यूनिवर्सल गेट कहलाते हैं, इनसे आप कोई भी गेट फॉर्म कर सकते हैं और इनके दोनों टर्मिनल जब कनेक्टेड होते हैं तो वो एक नॉट गेट की तरह बिहेव करने लगता है। नॉट गेट की तरह बिहेव करने का मतलब जो आउटपुट रहेगा वो इनपुट का क्या रहेगा, इन्वर्टेड रहेगा। अब आपके पास यहाँ पर फिर से एक और क्या है हमारे पास, नॉर गेट लगा हुआ है। नॉर गेट क्या इक्वेशन फॉलो करता है, नॉर गेट इक्वेशन फॉलो करता है हमारे पास। नॉर गेट की इक्वेशन ए प्लस बी का क्या होता है, होल बार। ये नॉर गेट की इक्वेशन है। बट अगर अपन इस नॉर गेट के लिए देखें तो आपके पास यहाँ पर इनपुट ए बार आ रहा है और यहाँ पर इनपुट क्या है, बी बार है। तो अपन अब अपनी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। नॉर गेट ये इक्वेशन फॉलो करता है कि दोनों इनपुट जो इनपुट है उनका क्या है, होल बार है। अभी इस नॉर गेट के लिए इनपुट यहाँ पर ए बार, यहाँ पर बी बार, तो आपका जो रिजल्ट यहाँ पर वाई बनना है वो ये एक इनपुट है, पर अपना इनपुट क्या है यहाँ पर, ए बार है। दूसरा इनपुट क्या है, बी बार है, और नॉट गेट का ऑपरेशन इस पर लगाएँगे तो ये क्या हो जाएगा, होल बार। ठीक है, अब इक्वेशन में अपन देख रहे हैं कि एक होल बार है और बीच में आपके पास एक साइन है, that is addition sign, that that is plus. तो अब इस पर अप्लाई करेंगे डी मॉर्गन थ्योरम, और डी मॉर्गन थ्योरम ये बोलती है, क्या बोलती है, बार एक होल बार हो, बार को ब्रेक कर दो और बीच में आप लोग क्या कर दो, एंड गेट ऑपरेशन परफॉर्म कर लो, या प्लस को अपन किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, मल्टीप्लीकेशन में। डी मॉर्गन थ्योरम अगर अपने को अगर ये भी देखना है दैट ये इस तरह से रहता है, ए प्लस बी का whole bar that is always equal to A bar dot B bar. इस बार को ब्रेक कर दो और बीच में जो साइन है उसको क्या कर दो, मल्टीप्लिकेशन, प्लस है तो मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन है तो प्लस। तो यहाँ पर अगर मैं इसको ये ऑपरेशन इस पर अप्लाई करता हूँ तो ए बार पर इस बार को ब्रेक किया तो यहाँ पर बार ऑपरेशन इन्वर्ट करेंगे तो ये प्लस क्या हो जाएगा मेरे पास, डॉट, और ये बन जाएगा मेरे पास बी बार बार। अगर इसको मैं सॉल्व करता हूँ तो ए का बार बार, दो बार बार आ रहा है, यानी कि आप एक क्वांटिटी को इन्वर्ट करके वापस इन्वर्ट कर रहे हैं। कहने का मतलब यहाँ पर क्या मिलेगा आपको, ओरिजिनल क्वांटिटी। फिर से बी का भी दो बार बार है, यानी कि आप बी को क्या कर रहे हैं, एक बार इन्वर्ट फिर वापस दूसरी बार इन्वर्ट, तो आपका रिजल्ट हो जाएगा A dot B. Simple question. और हमारा जो रिजल्ट रहेगा, यहाँ पर जो फॉर्मेशन हो रहा है वो किसका फॉर्मेशन हो रहा है, एंड गेट का। ये एक्सप्रेशन किसका होता है, y is equal to A dot B, किसका एक्सप्रेशन होता है, दैट इज एंड गेट. एक लॉजिक गेट पर एक सिंपल और एक बढ़िया क्वेश्चन। रिजल्ट रहेगा हमारे पास 21वीं का दो, the resultant gate is AND gate. आगे बढ़ते हैं, Suitable material for making transformer core have, transformer की कोर निर्मित करने के लिए उपयुक्त पदार्थ के लिए आवश्यक क्या होता है? ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, हम लोग को हमेशा ध्यान रखना है कि इसके लिए लो रिटेंटिविटी और लो कोर्सिविटी होनी चाहिए। अ, हम लोग सॉफ्ट आयरन यूज करते हैं इसके लिए, और उसकी कंडीशन क्या होती है, निम्न धारणशीलता और निम्न, अ, निग्राहिता, low retentivity and low coercivity. ये याद रखना है, ये जनरली पूछा जाता है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपन, 23। Two large holes are cut in a metal sheet. If this is heated, distance AB, distance AB, ये हमारे पास डिस्टेंस AB है, एंड डिस्टेंस BC. Okay, धातु की एक शीट से दो छिद्र काटे जाते हैं, यदि इनको गर्म किया जाता है तो दूरियाँ AB और BC के बारे में क्या विचार है? तो बारे में विचार ये है कि जब किसी वस्तु को गर्म किया जाता है तो उसकी प्रत्येक रेखीय विमा का विस्तार हो, विस्तार होगा। When an object is heated, its every linear dimension will increase. प्रत्येक रेखीय विमा का विस्तार, ये आपके पास एक लीनियर डायमेंशन है, ये भी एक लीनियर डायमेंशन है, दोनों लीनियर डायमेंशन का क्या होगा, इंक्रीज होगा। ठीक है, आप इसको यूँ भी देख सकते हो कि यहाँ पर कोई एक एटम है, यहाँ पर कोई एक एटम है, इनके बीच में थर्मल एक्सपेंशन में एटम्स के बीच में क्या होती है, डिस्टेंस इंक्रीज होती है, तो इन एटम्स के बीच में डिस्टेंस इंक्रीज होगी। एक, एक बढ़िया क्वेश्चन, both will increase, तो both the linear dimension and every linear, linear dimension will increase. अगर अपने को ये भी पूछ लिया जाए कि इसके साथ में क्या होगा तो ये भी इंक्रीज होगा, इसके साथ में क्या होगा तो ये भी इंक्रीज होगा, every linear dimension of the object will increase. Then बढ़िया क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 पर चलते हैं हम लोग। 24, the temperature of sink of a Carnot engine is 27 degree, the efficiency of engine is 25%, then the temperature of the source is. यदि एक कार्नो इंजन के सिंक का ताप 27 डिग्री सेंटीग्रेड एवं दक्षता 25% है तो स्रोत का ताप क्या होगा? चलते हैं, दक्षता, इंजन की दक्षता के बारे में हम लोग जानते हैं या एफिशिएंसी के लिए हम लोग जानते हैं, that is 1 minus ये होता है अपने पास T two upon T one. ये रहेगा आपके पास सिंक का ताप, ये रहेगा हमारे पास सोर्स का ताप, temperature of sink, temperature of source. ठीक है, आपको एफिशिएंसी 25% दे रखी है, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी है हमारे पास, this is 25 upon 100, that is equals to 1 minus T two, temperature of sink, sink का temperature, the temperature of sink of Carnot engine is 27 degree centigrade. पर ये जो टेम्परेचर्स आते हैं आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ पर वैल्यूज आपको केल्विन में पुट करनी है। तो 27 डिग्री सेंटीग्रेड ये आपके पास टेम्परेचर ऑफ सिंक है, तो T2 की वैल्यू हो जाएगी 27 प्लस 273, ये कितना हो जाएगा 300 केल्विन।
300 केल्विन। तो इसको अपन आगे बढ़ाते हैं और इधर अपने पास T2 की वैल्यू हो चुकी है 300 केल्विन, 300, ठीक है, 300 केल्विन अपॉन ये कितना हो जाएगा मेरे पास T1। Solve करते हैं, ये बन जाएगा मेरे पास one by four that is equal to one minus three hundred upon कितना हो जाएगा T1। 300 upon T1 को इस इधर, इसको इधर, हमारे पास कितना हो जाएगा, this is 300 upon T1 that will be equal to 1 minus one by four, 1 minus one by four that is three by four. इधर बन जाएगा मेरे पास 300 बटा T1, 300 ये बन गया मेरे पास 100, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे और T1 की वैल्यू या टेम्परेचर ऑफ सोर्स जो रहेगा वो कितना बन जाएगा हमारे पास 4 into hundred that is 400 kelvin, 400 kelvin. Answer फिर से आंसर आप लोगों को किसमें गिवन है, डिग्री सेंटीग्रेड में गिवन है, तो इस 400 केल्विन को हम लोग क्या करेंगे, डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करेंगे और इससे 273 हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बन जाएगा मेरे पास 127 degree centigrade. Temperature of source या स्रोत, स्रोत का जो ताप रहेगा वो कितना रह जाएगा 127 डिग्री सेंटीग्रेड, 127 डिग्री सेंटीग्रेड। एक बढ़िया रिजल्ट। अच्छा क्वेश्चन है, कार्नो इंजन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इफिशियंसी पर हमेशा उस पर क्वेश्चन रहते हैं एग्जाम में। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। In the given circuit current I1 and I2 are, ठीक है, दिए गए परिपथ में आपको धारा I1 तथा I2 का मान क्या करना है, ज्ञात करना है। चलते हैं सॉल्व करते हैं। सर्किट इस तरह से दिया है और आपको ये रहा I1 और ये रहा अपने पास क्या है I2, इसको अपने को चेक करना है। ठीक है, चेक करते हैं। ऐसे सर्किट में ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए अपन क्या करते हैं, एक पॉइंट को रेफरेंस कंसीडर कर लेते हैं। तो मैं F को क्या कंसीडर कर लेता हूं, ग्राउंड कंसीडर कर लेता हूं, ठीक है, क्योंकि सारी बैटरीज इसके रेस्पेक्ट में कनेक्टेड है। तो जब ये ग्राउंड है तो ये B point कितने पर आ जाएगा, 4 वोल्ट पर आ जाएगा। उसकी वजह से ये माइनस सिक्स, ये पॉजिटिव इधर है और ये नेगेटिव इधर है, तो ये ग्राउंड है तो ये कितने पर चला जाएगा, माइनस सिक्स पर चला जाएगा। इधर वापस ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो ये ग्राउंड है तो ये कितने पर चला जाएगा, माइनस एट पर चला जाएगा। इधर पोटेंशियल डिफरेंस, ये करंट कैलकुलेट करनी है, जबकि रेजिस्टेंस आपके पास कित-, कितना लगा हुआ है, 7 ओम का लगा हुआ है, तो करंट कितनी हो जाएगी, करंट that is, अगर मैं I1 के बारे में बात करूं तो वो क्या रहेगा, higher potential minus lower potential upon resistance, that is current, या डेल्टा वी अपॉन are. भाई रेजिस्टेंस के लिए ओम्स लॉ, इधर अपने पास V1, ये रहा अपने पास V2, तो क्या होता है अगर अपन बात करते हैं तो delta V that is equal to I R. तो यहां से आई अगर कैलकुलेट करना है तो यह हो जाएगा delta V upon R, higher potential minus lower potential upon resistance. तो I1 की बात करूं तो हायर पोटेंशियल 4 माइनस माइनस 6 क्या हो जाएगा, 4 माइनस माइनस 6 अपॉन रेजिस्टेंस कितना लग रहा है यहां पर, that is 7। तो ये बन जाएगा मेरे पास 4, ये बन जाएगा प्लस और ये बन जाएगा मेरे पास 10 अपॉन 7 I one.
I one की वैल्यू कितनी हो जाएगी, that will be ten upon seven. Simple concept, आप लोग इसको ध्यान रखें। Ten upon seven, ten upon seven, ten upon seven, एक इसमें भी आ रहा है, एक इसमें भी आ रहा है, और भी आ रहे हैं। थ्री और फोर तो हो गए गलत। आगे चलते हैं, अब अपने को इधर सॉल्व करना है। इधर भी वापस वही कॉन्सेप्ट, इधर ये हायर पोटेंशियल, ये रहा लोअर पोटेंशियल, रेजिस्टेंस लगाया पांच का, तो आपके पास आई टू की वैल्यू हो जाएगी, I two will be equal to four minus minus eight upon कितना हो जाएगा मेरे पास पांच, four minus minus eight, four plus eight, ये बन जाएगा मेरे पास ट्वेल्व अपॉन फाइव। तो रिजल्ट हमारा रहेगा ten upon seven and twelve upon five. Check करते हैं, ten upon seven, twelve upon seven नहीं, ten upon seven, twelve upon five, ten upon seven, twelve upon five. Question number twenty five, answer number two. एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बढ़िया सा आंसर। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। Twenty six, the power dissipated in the circuit shown in the figure is thirty watt. इस पूरे सर्किट में जो पावर डिसिपेशन है वो कितना है हमारे पास, थर्टी वॉट है। तो इस रेजिस्टेंस आर की वैल्यू अपने को बतानी है। ठीक है, दिए गए परिपथ में शक्ति व्यय कितना है, तीस वॉट है, तो हमारे पास प्रतिरोध आर का मान क्या होगा, हम लोग को ये प्रतिरोध याद करना है। सिंपल कॉन्सेप्ट, ये दोनों रेजिस्टेंसेस यहाँ पर पैरेलल में लगे हैं, ये बैटरी इनके पैरेलल में है। पैरेलल में अगर अपन एक रेजिस्टेंस में वोल्टेज के अकॉर्डिंग चलते हैं तो पावर डिसिपेशन क्या होता है, that is V square upon R. इसके टर्मिनल पर वोल्टेज कितना, ये दस इस पर जब इस पर भी जाएगा और ये दस इस पर भी जाएगा, तो इसमें होने वाला पावर कंजप्शन पांच वाले में, इसको मैं बोल देता हूं P1, तो ये कितना हो जाएगा, इस पर आने वाला voltage that is V square, और V कितना है इसका, दस का स्क्वायर, ये टेन वोल्ट तो इस पे भी जाएगा और ये इस पे भी जाएगा। Are you getting this point? सब कुछ पैरेलल में है यहाँ पर। तो इस पर जो पावर कंजप्शन रहेगा वो कितना हो जाएगा, वोल्टेज टेन स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा हमारे पास फाइव, पॉइंट नंबर वन। उसी तरह से इस वाले के लिए अगर मैं पावर कंजप्शन लिखूं तो P2 कितना हो जाएगा मेरे पास, P2 that will be, इसको वोल्टेज कितना मिल रहा है दस, रेजिस्टेंस है R, तो ये कितना हो जाएगा दस स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा R। और आपको गिवन है that total power consumption is thirty watt. कहने का मतलब आपको ये गिवन है that P1 plus P2 that is equal to अपना थर्टी वॉट. आगे P1 ये रहा, ये कितना हो जाएगा हंड्रेड अपॉन फाइव प्लस ये हो जाएगा मेरे पास hundred upon R that is equal to ये हो जाएगा thirty, hundred upon five that is twenty plus hundred upon R that is equal to thirty. अरे बात समझ में, ठीक है। तो ये अपने पास ट्वेंटी वाट पावर कंजप्शन है, इसको उधर भेज देते हैं तो हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा this will be hundred upon R that is equal to thirty minus twenty, ये बन जाएगा टेन, और यहां से आर की वैल्यू अगर अपन कैलकुलेट करें तो ये हंड्रेड अपॉन कितना हो जाएगा ten, hundred upon ten this will be ten ohm.
एक बढ़िया क्वेश्चन, सिंपल सा आंसर है, सिंपल कॉन्सेप्ट है, पैरेलल में है। वैसे आप इसको कैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, करंट्स कैलकुलेट करें, पर पैरेलल में है तो अपन वोल्टेज के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे कि पैरेलल में वोल्टेज क्या रहेगा, दोनों पर सेम रहेगा। इस पर पावर कंजप्शन निकाल लो, इस पर पावर कंजप्शन निकाल लो, दोनों की पावर कंजप्शन का sum total power consumption of the circuit. Done. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 27 पर चलते हैं। इसका आंसर रहेगा 10 ओम, 10 ओम, 10 ओम, 10 ओम, 10 ओम, ये रहा 26 का 1। आगे बढ़ते हैं question number 27। The Faraday Lenz law of electromagnetic induction is related to. Faraday Lenz या वैद्युत चुंबकीय प्रेरण का फैराडे लेंज नियम किससे संबंधित है? Faraday Lenz law is based on energy conservation. आप किसी चुंबक को किसी कुंडली के पास में लेके जा रहे हैं तो उस चुंबक को कुंडली के पास में लेते जाने पर यहां पर जो प्रेरित धारा रहेगी वो उस चुंबक के पास में आने का क्या करेगी, विरोध करेगी। ठीक है, तो यहां पर जो इंड्यूस करंट रहेगा वो उस मैग्नेट के पास में आने का क्या करेगा, अपोज करेगा, और उस अपोजिशन के अगेंस्ट अपने को क्या करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। ये जो वर्क रहेगा वो किसमें कन्वर्ट होगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। तो यहां पर आप मैग्नेट को कॉइल के, या अगर अपन फैराडे का जो एक्सपेरिमेंट है उसको अगर अपन ऑब्जर्व भी करते हैं तो यहां पर हमारे पास रहा, ये अपन ने गैल्वेनोमीटर लगा रखा है और इस मैग्नेट को मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पर ये नॉर्थ पोल है और मैग्नेट को पास में लेके आ रहा हूं। ठीक है, तो यहां पर नॉर्थ पोल डेवलप होगा और ये नॉर्थ पोल इस नॉर्थ पोल के पास में आने का क्या करेगा, अपोज करेगा। अब ये अपोज करेगा तो इस मैग्नेट को मेरे को पास में लाने के लिए यहां पर इस अपोजिशन के अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा। मैं जो जो मैकेनिकल वर्क परफॉर्म कर रहा हूं वो इधर इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा। And Faraday Lenz law is based on energy conservation. One important point, law of energy conservation, conservation of energy. Question number 27। Then next question. अगला क्वेश्चन ये बोलता है, a man of mass m stands at one end of plank of length L, which lies on a rest on a frictionless surface. Okay, fine. The man walks to the other end of the plank. If mass of the plank is m by 3, the distance that man moves relative to the ground is. एक व्यक्ति, एक m द्रव्यमान का व्यक्ति है, ये रहा अपने पास आदमी, ये आदमी बना देते हैं अपन, ये आदमी आ गया, मास इज m, ठीक है। एक घर्षण रहित विरामावस्था में एक L लंबाई का प्लैंक है, ये आपके पास प्लैंक है, उस पर इस तरह से स्टैंडिंग है, ठीक है। व्यक्ति प्लैंक के एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर चलता है, एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर चल रहा है। अभी जो लेंथ है वो आपके पास, जो प्लैंक की लेंथ है वो अपने को कितनी गिवन है, या एंड टू एंड पॉइंट कितना है, L है, ठीक है। यदि प्लैंक का द्रव्यमान m by three है तो ये प्लैंक जो है उसका जो मास है that is m by three, very good, fine.
Then, अ, धरातल के सापेक्ष व्यक्ति द्वारा तय की गई दूरी होगी। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं। ठीक है, हम लोग यहाँ पर देखें कि ये आदमी जब आगे मूव करेगा उस टाइम पर प्लैंक क्या करेगा, पीछे मूव करेगा मोमेंटम कंजर्वेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो सॉल्व करने के बहुत सारे तरीके हैं, अपन इसको सिंपल तरीके से सॉल्व करते हैं। ये आदमी एम मास का एल लेंथ प्लैंक के रेस्पेक्ट में ट्रेवल कर रहा है। ठीक है, आदमी प्लैंक के रेस्पेक्ट में एल लेंथ ट्रेवल करेगा, उस टाइम पर आदमी और प्लैंक वाला पूरा सिस्टम पीछे आएगा। भाई ऐसा तो है, होगा नहीं कि ये प्लैंक प्लैंक पीछे आया जा रहा है और आदमी आगे जाया जा रहा है। ठीक है, हम लोग ये अगर इसको सिंपल तरीके से अगर सॉल्व करना है तो एम मास जो पर्सन है वो, वो आदमी एल लेंथ यहां से मूव कर रहा है। जब एल लेंथ प्लैंक के रेस्पेक्ट में ये उधर मूव कर रहा है, इसके चलने की वजह से, आदमी के चलने की वजह से आदमी और प्लैंक दोनों का सिस्टम जो है वो पीछे मूव कर रहा है। ठीक है, तो let us consider आदमी यहां से यहां तक मूव करता है, उस टाइम पर प्लैंक और आदमी का पूरा सिस्टम जो है, या अगर अपन प्लैंक की बात करें तो ये एक्स डिस्टेंस क्या है, पीछे आ रहा है। ठीक है, तो आदमी के एल लेंथ मूव करने की वजह से आदमी, आदमी और प्लैंक दोनों एक्स डिस्टेंस क्या हो रहे हैं, पीछे आ रहे हैं। ठीक है, ये आप, और ये जो एक्स रहेगा ये प्लैंक का ग्राउंड के रेस्पेक्ट में चेंज रहेगा या ग्राउंड के रेस्पेक्ट में प्लैंक की शिफ्टिंग रहेगी। तो इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो इसको आप इस तरह से हमेशा ध्यान रखें, अगर ये इक्वेशन डायरेक्ट लिखनी है आपको तो आप ये ध्यान रखें आदमी प्लैंक के रेस्पेक्ट में एल लेंथ चल रहा है। ठीक है, तो आदमी के चलने की वजह से क्या होगा, आदमी और प्लैंक दोनों क्या होंगे, पीछे आएंगे। इसको इस तरह से अपन शॉर्ट फॉर्म में सॉल्व करेंगे। तो अगर अपन इसको सॉल्व करते हैं तो M L that will be equal to, ये, ये शॉर्ट है, ये इसके और भी तरीके हैं, मोमेंटम कंजर्वेशन भी है, सेंटर ऑफ मास कॉन्सेप्ट भी है, बट आप डायरेक्ट सॉल्व कैसे करना है उसकी बात कर रहे हैं। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, this will be four M upon three, ये हो जाएगा मेरे पास एक्स। इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो एम से एम कैंसिल और एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री एल अपॉन क्या हो जाएगा, फोर। तो अगर अपन देखें तो यहां से अगर अपन बात करते हैं तो आदमी जब इधर की तरफ आगे एल लेंथ चलता है तब प्लैंक जो है वो पीछे एक्स लेंथ, लेंथ पीछे शिफ्ट हो जाता है। आदमी यहां से एल लेंथ मूव कर रहा है, प्लैंक पीछे की तरफ एल लेंथ मूव कर रहा है, एक्स लेंथ मूव कर रहा है। तो अगर मैं ये बात करूं कि आदमी इफेक्टिवली कितना चला है, तो आदमी एल चला, यहां से प्लैंक थ्री एल बाई फोर पीछे चला गया, या प्लैंक जो है वो एक्स पीछे सरक गया, तो इफेक्टिवली आदमी कितना चला, हम लोग ये देख सकते हैं the, the L effective और the distance, effective distance travelled by the man with respect to ground will be, वो आगे कितना गया एल और प्लैंक के साथ में पीछे कितना आया, प्लैंक के साथ में कितना पीछे आया एक्स, तो आपका रिजल्ट कितना हो जाएगा L minus X, L minus X कितना अपने पास थ्री एल अपॉन फोर, ये बन जाएगा मेरे पास L minus three L upon four, that is L by four. L effective, it is the effective distance travelled by man with respect to ground. ठीक है, तो सिंपल तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया और आंसर रहेगा हमारे पास इसका कितना, एल बाई फोर। तो इसको आप सेंटर ऑफ मास से सॉल्व कर सकते हैं, मोमेंटम कंजर्वेशन से सॉल्व कर सकते हैं, पर हम लोग इसको यूँ देखेंगे कि आदमी एल लेंथ चल रहा है, उसकी वजह से आदमी और प्लैंक दोनों एक्स पीछे मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो इफेक्टिवली कितना मूव कर रहे हैं पीछे, that is three L upon four. ये एक्स जो एक्चुअली है ये प्लैंक की ग्राउंड के रेस्पेक्ट में शिफ्टिंग है, और उस हिसाब से आदमी कितना चल जाएगा, आदमी आगे गया एल, पीछे आया three L by four, result will be L by four. Done. बढ़िया क्वेश्चन है, बढ़ते हैं अपन आगे। Next, one body of mass m is suspended from three springs as shown in figure. Each spring have a spring constant K. Mass m is displaced slightly, then the time period of the oscillation is. एक m द्रव्यमान का वस, की वस्तु तीन स्प्रिंगों से चित्रानुसार लटकी हुई है, प्रत्येक स्प्रिंग का बल नियतांक K है, ठीक है। M द्रव्यमान को थोड़ा सा विस्थापित करके छोड़ दिया जाए तो दोलनों का आवर्तकाल क्या होगा? सॉल्व करते हैं। स्प्रिंग कांस्टेंट के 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 है, हम लोग ये जानते हैं कि आपके पास ऐसा सिस्टम या मास स्प्रिंग सिस्टम होता है, उसका जो टाइम पीरियड होता है that is two pi under root क्या होता है हमारे पास एम अपॉन के इफेक्टिव। तो के इफेक्टिव इस सिस्टम का अपने को के इफेक्टिव कैलकुलेट करना है। ये दोनों स्प्रिंग पैरेलल में है, स्प्रिंग्स हमेशा रेजिस्टेंस का उल्टा रूल फॉलो करती हैं, ठीक है। तो स्प्रिंग्स पैरेलल में है, स्प्रिंग पैरेलल में है तो यहां पर आपके पास इन दोनों का के इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, के प्लस के टू के, ऊपर आपके पास एक और के है, ठीक है। तो अपने पास इफेक्टिवली अब जो सिस्टम हो चुका है वो सिस्टम कितना कैसा हो चुका है, ये एक आपके पास क्या हो चुकी है के स्प्रिंग कांस्टेंट की स्प्रिंग, और एक क्या हो चुकी है अपने पास टू के स्प्रिंग कांस्टेंट की स्प्रिंग, ये हो गया एम। फाइन। अब इस सिस्टम का ये सीरीज में है तो रेजिस्टेंस के पैरेलल वाला इक्वेशन यहाँ पर अपन अप्लाई करेंगे, और अगर अपन यहाँ पर के इक्विवेलेंट या के इफेक्टिव कैलकुलेट करें तो कितना हो जाएगा ये K one K two upon K one plus K two, यानी कि के इंटू टू के अपॉन क्या हो जाएगा के प्लस टू के। सॉल्व करें अगर अपन इसको तो टू के स्क्वायर अपॉन कितना हो जाएगा थ्री के, के से के कैंसिल, और आपके पास के इक्विवेलेंट जो बन रहा है K equivalent that is two K upon कितना हो जाएगा three. For the given system K equivalent will be equals to two K upon three. तो इसको अगर अपन देखें तो अपने पास सिस्टम का जो टाइम पीरियड हो जाएगा that T will be equals to two pi, तो टू पाई ठीक है, इधर एम तो एम, और ये बन जाएगा मेरे पास कितना two K upon three, two K upon three, इस थ्री को मैं ऊपर भेज देता हूं तो मेरे पास जो टी की इक्वेशन बन जाएगी that will be two pi three M upon कितना हो जाएगा मेरे पास two K. T that will be equals to two pi under root three M upon two K, three M upon two K. Okay very good, चलते हैं अपन अपने आंसर पर। तो आंसर रहेगा हमारे पास, देखें कितना है answer, two pi under root three M upon two K, two pi under root three M upon two K, three M upon two K, option number second will be correct for question number twenty nine. तो स्प्रिंग वाला सिस्टम हमेशा रेजिस्टेंस के अपोजिट रूल अपने को फॉलो करना है, और यहां पर अपन ने के इक्विवेलेंट कैलकुलेट करके टाइम पीरियड की कैलकुलेशन करी, and this will be option number two, two pi under root three M upon two K. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर।
N identical cells each of EMF E and internal resistance R, ठीक है, are joined in series to form a closed circuit, वो भी ठीक है। The potential difference across any cell is, किसी एक यहां पर E विद्युत वाहक बल तथा R आंतरिक प्रतिरोध के N एक समान सेल श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। E EMF है, R internal resistance है और N cell connected है और एक क्लोज सर्किट फॉर्म करते हैं, तो किसी भी सेल के सिरों पर विभवांतर क्या होगा? सर्किट बनाते हैं, हमारे पास सिचुएशन क्या है, एक अपने पास ये रहा सेल, ठीक है, इसका ईएमएफ E है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है, ये रहा R। इसके आगे अपन ने एक और सेल यहां पर इस तरह से, ये एक और E का है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, R। इसी तरह से इसके आगे एक और ये रहा ऐसा, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, ये रहा अपने पास R, ये भी E है, ठीक है। इस तरह से ये एक और ये हो गया अपने पास E, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना हो गया R, और इस तरह से अपन एक क्लोज सर्किट का फॉर्मेशन कर रहे हैं, ठीक है। जब कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है तो अपन ये मान रहे हैं कि सारे बैटरीज की पोलरिटीज एक ही डायरेक्शन में है, ठीक है। तो अगर अपन यहां पर E equivalent की बात करते हैं, ठीक है, तो टोटल वोल्टेज या V equivalent की अगर अपन बात करें तो वो कितना हो जाएगा, सारी बैटरीज सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, सबकी वजह से करंट सेम डायरेक्शन में फ्लो होगी, तो आपके पास E equivalent कितना हो जाएगा, NE, ठीक है। यहां पर अगर मैं R equivalent की बात करूं तो R equivalent सारे रेजिस्टेंस, सारे इंटरनल रेजिस्टेंस क्या है, सीरीज में है, तो सीरीज में आपके पास इनका जो इंटरनल रेजिस्टेंस टोटल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, टोटल रेजिस्टेंस सर्किट का कितना हो जाएगा, that will be NR। अगर मैं सर्किट में फ्लो होने वाली करंट के बारे में बात करूं तो this current I will be equal to, I क्या रहता है हमारे पास, that is E equivalent upon क्या हो जाएगा, R equivalent, E equivalent, that is N E upon ये कितना हो जाएगा NR, N से N cancel, आपका रिजल्ट बनेगा E upon R। तो अभी जो सर्किट में करंट फ्लो हो रही है वो कितनी है, E upon R। अब अपने को क्वेश्चन में पूछा हुआ है the potential difference across any cell, cell के टर्मिनल्स पर जो पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा, टर्मिनल्स होते हैं हमारे पास इस तरह से, कहने का मतलब आपको टर्मिनल पोटेंशियल कैलकुलेट करना है और वो जो रहेगा इस तरह से है। ये रहा मेरे पास सेल, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस ये, ये इसका ईएमएफ, और आपको इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में जो टर्मिनल पोटेंशियल या टर्मिनल वोल्टेज है वो कैलकुलेट करना है। सेल अभी डिस्चार्ज हो रहा है, इससे I current ली जा रही है, तो आपके पास जो टर्मिनल वोल्टेज रहेगा that our V will be equal to क्या हो जाएगा, ये E माइनस I R, ठीक है। वैल्यूज पुट करते हैं, ये तो E, I की वैल्यू कितनी आ रही है अपने पास, I की वैल्यू है अपने पास this is E upon क्या हो जाएगा मेरे पास R, ये हो गया R, R से R cancel, हमारे पास टर्म बनेगी E minus E, E minus E that is zero. तो अभी सेल के जो टर्मिनल पोटेंशियल रहेंगे या सेल का जो टर्मिनल पोटेंशियल रहेगा या हर सेल के टर्मिनल्स पर जो आपको पोटेंशियल डिफरेंस मिलेगा that will be zero. Then cell discharging condition में है तो आपके पास terminal potential E minus I R रहेगा, तो हमारे पास जो रिजल्ट बनेगा the potential difference across any cell will be zero. तीसवें का आंसर रहेगा अपना आंसर नंबर वन।
डन, सिंपल। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। An electron moving in a circular orbit of radius r makes n rotations per second. N rotations per second, या हम लोग यहां पर बोले एक इलेक्ट्रॉन r त्रिज्या के वृत्ताकार पथ पर n चक्र प्रति सेकंड। चक्र प्रति सेकंड का मतलब आपको आवृत्ति दे रखी है या फ्रीक्वेंसी दे रखी है हम लोग को n से चक्कर लगा रहा है तो केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण होगा। ठीक है, the magnetic field produced at the centre has the magnitude of. तो एक इलेक्ट्रॉन आपके पास मूव कर रहा है, एक सर्कुलर ऑर्बिट है जिसकी रेडियस r है और वो n rotations पर सेकंड मूव कर रहा है। N rotations पर सेकंड का मतलब ये हो चुका है कि आपके पास फ्रीक्वेंसी कितनी है, n है। ठीक है, अपन देखें तो अगर आप इलेक्ट्रॉन की ऑर्बिट में मोशन की बात करें तो let's say ये इलेक्ट्रॉन हमारे पास मूव कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन की मोशन से हमारे पास सर्किट या उस ऑर्बिट में एक करंट फ्लो होगी, उसको हम लोग यूं बोल सकते हैं मोशन ऑफ चार्ज। तो यहां पर एक करंट फ्लो होगी और उस करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। ये ऑर्बिट जो है वो एक सर्कुलर, सर्कुलर कॉइल की तरह बिहेव करेगी और एक सर्कुलर कॉइल के जो सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड होता है वो कितना रहता है हमारे पास, mu zero N I upon कितना रहता है, टू are. यहां पर एन जो है ये एक ही ऑर्बिट है, या यहां पर टर्न्स अपन क्या कंसिडर करते हैं, ऑर्बिट की वैल्यू, ऑर्बिट एक ही है तो हमारे पास नंबर ऑफ टर्न्स कितने हो जाएंगे, वन हो जाएगा। तो म्यू जीरो ठीक है, रेडियस आपको आर, यहां पर ये आर या क्वेश्चन में अपने को स्मॉल are बोला है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज है, ये चीज गिवन है, आपको चाहिए करंट, और करंट किसकी वजह से जनरेट हो रही है, एक इलेक्ट्रॉन की मोशन की वजह से। हम लोग करंट क्या जानते हैं, that I that is equal to d Q upon क्या होता है, dt। D Q अपने पास चार्ज कितना है, चार्ज is one electron, तो ये हो गया ई अपॉन क्या हो जाएगा, इसको, इसको मूव करके यहां पर टाइम अगर अपन बात करें तो एक सर्किल को कंप्लीट करने में उसको कितना टाइम लग रहा है, time to complete one rotation, that is time period of its motion, that is capital T. और अगर अपन इसको देखें टाइम पीरियड, तो अगर मैं करंट की बात करूं तो ई और वन अपॉन टी जो होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, frequency. That frequency is always equals to one upon time period. तो फ्रीक्वेंसी रहेगी और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू अपने को कितनी गिवन है, एन गिवन है, तो आई कितना हो जाएगा, ई इंटू एन हो जाएगा, वेयर एन is frequency. ठीक है, तो अगर अपन वैल्यूज पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, B that is mu zero, I की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, E into N upon two, और इस आर की वैल्यू अपने को स्मॉल are given है। तो हमारा जो रिजल्ट रहेगा, the magnetic field produced at the centre, केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का जो परिमाण, परिणाम, परिमाण रहेगा वो रह जाएगा mu zero N E upon कितना हो जाएगा, टू are. ठीक है, mu zero N E upon two R, mu zero N E upon two R, option number three. एक कॉइल आप ऑर्बिट को क्या कंसीडर करेंगे, एक सर्कुलर कॉइल कंसीडर करेंगे, और सर्कुलर कॉइल के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है, mu zero N I upon two R, जिसमें एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, क्योंकि ऑर्बिट एक ही है, तो आपके पास नंबर ऑफ टर्न्स कितने हो जाएंगे, एक हो जाएगा। एक बढ़िया क्वेश्चन, रिजल्ट रहेगा mu zero N E upon two R. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर।
Square coil ABCD lying in XY plane with its centre at origin, ठीक है, ये हमारे पास स्क्वायर कॉइल रखी हुई है। A long straight wire passing through origin carries a current I, ठीक है, Uh, a long straight wire passing through origin carrying current, हाँ ये ओरिजिन से यहां पर इस तरह से ये अपने पास एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर है and carrying current I is equals to 2t in negative Z direction. Let's say ये जो है ये आपकी पॉजिटिव जेड डायरेक्शन है, तो वायर उधर की तरफ आपके पास कुछ करंट यहां पर लेके मूव कर रहा है, मतलब ये वायर में करंट फ्लो हो रही है। तो आपको ये बताना है the induced current in the coil is, इस कॉइल में इंड्यूस करंट क्या रहेगा। एक वर्गाकार कुंडली एबीसीडी जिसका तल अपने पास XY है, इस XY तल में जैसे ये कुंडली को अपने को दर्शाया हुआ है वैसे के वैसे कुंडली रखी हुई है, और एक लंबा सीधा तार जो कि मूल बिंदु से गुजर रहा है, ये तार अपने पास मूल बिंदु से गुजर रहा है, इसमें धारा जो है वो I बराबर 2t ऋणात्मक अक्ष, अक्ष के अनुदिश प्रवाहित हो रही है। तो ऋणात्मक अक्ष के अनुदिश यानी कि यहाँ पर बोर्ड जो दिख रहा है हम लोग को, उसके तल के अंदर की ओर हमारे पास करंट फ्लो हो रही है और वो समय के साथ I बराबर 2t में करंट इंक्रीज भी, टाइम जैसे जैसे इंक्रीज हो रहा है करंट भी क्या होती जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। धारा ऋणात्मक जेड अक्ष के अनुदिश बह रही है तो कुंडली में प्रेरित धारा होगी। चलते हैं, बात करते हैं। अगर आपके पास यहां पर करंट की बात करें तो नेगेटिव जेड में, तो अब मैं करंट की डायरेक्शन प्रॉपरली शो कर रहा हूं, करंट अभी नेगेटिव जेड डायरेक्शन में है, यानी कि अभी इस जगह पर करंट जो है वो इस तरह से करंट है, करंट इस तरह से है। तो अप्लाई करते हैं अपन राइट हैंड रूल और मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं। यहां पर मैग्नेटिक फील्ड अगर अपन देखें तो magnetic field will be in this format. तो इस जगह पर मैग्नेटिक फील्ड की कंडीशन अगर अपन देखें तो मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से सर्कुलर मैग्नेटिक फील्ड यूं प्रोड्यूस हो रहा है, this is B. अब अगर अपन यहां पर यूं देखें तो ये कॉइल तो यहां पर रखा हुआ है, यानी कि कॉइल का जो एरिया वेक्टर रहेगा, अगर एरिया वेक्टर की मैं बात करूं तो एरिया वेक्टर अभी आपके पास परपेंडिकुलर रहेगा, परपेंडिकुलर टू सरफेस, और यहां से अगर अपन ऑब्जर्व करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड इसी प्लेन में है, मैग्नेटिक फील्ड इसी प्लेन में अभी इस तरह से है, और ये जो कॉइल रखी हुई है इस कॉइल का एरिया वेक्टर अगर मैं देखूं तो इसके सरफेस के परपेंडिकुलर रहेगा। सरफेस के परपेंडिकुलर का मतलब मैं यहां पर इसको इस तरह से शो कर देता हूं, ये रहा आपके पास एरिया वेक्टर, ये रहा आपके पास मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, और आप यहां पर ऑब्जर्व करेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर इसी प्लेन में है, एरिया वेक्टर इस प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो किसी भी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड के साथ में एरिया वेक्टर का बनने वाला एंगल जो रहेगा वो हमेशा कितना रहेगा, 90 डिग्री, ठीक है। तो अगर अपन फ्लक्स की बात करें तो फ्लक्स क्या होता है, that is B A cos theta, ठीक है, बी जो भी है अपने को नहीं चाहिए, ए ठीक है, बट कॉस यहां पर एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, अगर मैग्नेटिक फील्ड यूं इसी प्लेन में है, एरिया वेक्टर यहां से परपेंडिकुलर है, इफेक्टिवली यहां पर एंगल हो जाएगा पाई बाई टू, और the moral of the story is flux passing through the coil will be zero. इस कॉइल से पास होने वाला फ्लक्स अपना कितना हो जाएगा, जीरो। इसमें से कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस करके नहीं निकल रही है क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड इसी प्लेन में बन रहा है।
क्या बात समझ में आ रही है? और फ्लक्स आपके पास जीरो हो चुका है तो इंड्यूस करंट या इंड्यूस ईएमएफ की बात करें, that is d phi upon dt, that will also be equal to zero. Simple concept. तो रिजल्ट रहेगा हमारे पास जीरो। जो हम देखें तो ये हो जाएगा option number 4, 32, option number 4, the induced current in the circuit will be zero. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। 32 के बाद अपन चलते हैं 33 पर। In an AC circuit the voltage applied is E is equals to E0 sin omega t. Fine. The resulting current in the circuit is I is equals to I0 sin omega t minus pi by 2. The power consumption in the circuit is given by. Check करना है पावर कंजप्शन। पावर कंजप्शन क्या होता है हमारे पास? P, that is V R M S I R M S cos phi, और phi क्या होता है? The phase difference between current and voltage. यहां पर वोल्टेज ये रहा, करंट ये रही, और करंट और वोल्टेज के बीच में जो फेज डिफरेंस है वो कितना शो कर रहा है हम लोग को? Pi by two. अभी अगर अपन देखें तो ये ओमेगा टी है, उधर omega t minus pi by two है, यानी कि करंट जो है वो वोल्टेज से पाई बाई टू फेज में क्या चल रही है? पीछे चल रही है। करंट वोल्टेज, वोल्टेज से पाई बाई टू फेज में पीछे कब चलती है? जब आपके पास एक प्योर इंडक्टिव सर्किट होता है। Are you getting this point? तो current is in, current is in back with the voltage by 90 degree. ठीक है, तो हमारे पास अगर इस इक्वेशन को अपन सॉल्व करते हैं तो V R M S, I R M S और आपके पास यहां पर फाई की वैल्यू या phase difference between current and voltage कितना हो चुका है? 90 डिग्री हो चुका है। तो ये बन जाएगा आपके पास कॉस पाई बाई टू और अपना रिजल्ट बन जाएगा 0। Are you getting this point? ठीक है, तो रिजल्ट हमारे पास क्या रहेगा फिर से 0। 33, ये एक प्योर इंडक्टिव सर्किट है और प्योर इंडक्टिव सर्किट में हमेशा for a complete cycle power consumption कितना रहेगा? जीरो रहेगा। ठीक है, और अभी जो करंट इस सर्किट में फ्लो हो रही है उसको अपन क्या बोलते हैं? वॉटलेस करंट या शक्तिहीन धारा इसको हम लोग बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हम लोग बात करते हैं 34 की। A lens having focal length f and aperture of diameter d forms an image of intensity I. अभी फोकल लेंथ आपके पास कितनी है? F है, और इमेज बन रही है जिसकी इंटेंसिटी कितनी है हमने पास? I है। Aperture of diameter d in central region of lens is covered by a black paper. Okay, the focal length of lens and the focal length of lens and intensity of the image will now be respectively. इसको अपने को चेक करना है कि अगर हम लोगों ने क्या किया है, एक लेंस है हमारे पास, इसका अभी हमारे पास जो डायमीटर है उसको अपन क्या कर लेते हैं, डी कंसिडर कर लेते हैं। तो अपने को ये बोला हुआ है कि इसका जो सेंट्रल रीजन जो है उसमें डी बाई थ्री डायमीटर का जो सेक्शन है उसको अपन ने क्या कर दिया है, एक ब्लैक पेपर से ढक दिया है। ठीक है, तो अब जो सिस्टम बना है उस सिस्टम की वजह से अब जो आपको रिजल्टेंट फोकल लेंथ जो मिलेगी और resultant, uh, field sorry resultant image intensity जो मिलेगी वो क्या रहेगी, उसकी कैलकुलेशन अपने को करनी है।
एफ फोकस दूरी और डी व्यास के द्वारक वाला एक लेंस आई तीव्रता का प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है। लेंस के केंद्रीय भाग में डी बाई थ्री व्यास के एक द्वारक को काले कागज से ढक दिया गया है, ये चीज अपन ने बात करी। तो अपने को फोकस दूरी और प्रतिबिंब की तीव्रता पर अब बात करनी है, ठीक है। तो कभी भी ध्यान रखें आप, इस सेक्शन को अगर अपन यहाँ पर इसको अगर अपन ब्लैक पेपर से अगर हाइड कर रहे हैं तो इससे फोकल लेंथ पर कोई भी इफेक्ट नहीं रहेगा। तो अगर अपन सिस्टम के आगे की बात करें तो अब आपके पास एफ डैश जो रहेगा वो हमेशा आपके पास फोकल लेंथ एफ के बराबर ही रहेगा, ठीक है। बट अगर अपन इंटेंसिटी की बात करें तो हमारे पास इंटेंसिटी जो हमेशा रहती है, intensity that is always proportional to the diameter और अपर्चर स्क्वायर, ठीक है। तो मैं इसको अगर लिखूं तो मेरे पास क्या हो जाएगा, intensity that will be equal to, मैं कोई कांस्टेंट यहां पर अज्यूम कर लेता हूं, तो intensity will be equal to K D square. तो जो पहले वाली इंटेंसिटी अपनी बन रही है, जबकि डायमीटर आपका कितना है, डी है, तब इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, I will be equal to K D square. अब आपको यह बोला हुआ है कि इस डी बाई थ्री सेक्शन को अपन ने हाइड कर दिया, तो अब कितनी इंटेंसिटी की इमेज बनेगी। तो अपन ये बात करते हैं कि ये जो डी बाई थ्री का जो सेक्शन है, जो डायमीटर अपने पास डी बाई थ्री है, उसकी वजह से इफेक्टिवली इंटेंसिटी कितनी बनती। तो मैं ये बात, बात बोलूं तो मेरे पास I dash क्या हो जाएगा, के, ये बन जाएगा मेरे पास डी बाई थ्री का होल स्क्वायर। इसकी वजह से जो इंटेंसिटी, या अगर केवल इतना सा ही लेंस होता तो उसकी इंटेंसिटी या उसकी जो इमेज होती उसकी इंटेंसिटी कितनी रहती, that is I dash that is equal to K D by three whole square. ये I dash जो मेरे पास बन जाएगा that will be K D square upon कितना हो जाएगा मेरे पास 9। ये बात समझ में आ रही है? तो इस बड़े वाले ऑब्जेक्ट की इंटेंसिटी जब अपन ने इसको हाइड नहीं कर रखा था या ब्लैक पेपर से अपन ने इसको नहीं ढका था, तब अपनी इंटेंसिटी कितनी आ रही थी, ये आ रही थी। जो खा-, खाली अगर अपने पास इतना सा लेंस होता तो उसकी वजह से अगर इंटेंसिटी रहती इतनी रहती। तो अब जो ये वाला सेक्शन है इसकी वजह से इंटेंसिटी अपने को कैलकुलेट करनी है, तो अब आपको, आपको तो इंटेंसिटी किसकी वजह से मिल रही है, आपको तो ये रिमेनिंग पोर्शन है उसकी वजह से इंटेंसिटी मिल रही है, और वो इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, that I और intensity due to the remaining portion that will be equal to total intensity minus जो हाइड किया हुआ है उसकी इंटेंसिटी को अपन क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं, ये अपना I dash है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना, आई रिमेनिंग that is ये बन जाएगा मेरे पास कितना, के डी स्क्वायर माइनस, इधर मैं लिख सकता हूं this is K D square upon nine. मैं ले लेता हूं इसको कॉमन, के डी स्क्वायर बाहर, यहां पर बन जाएगा one upon one, one minus one upon nine, ये बन जाएगा एट अपॉन नाइन। तो आपके पास जो रिमेनिंग या अब जो इंटेंसिटी आपको ऑब्टेन होगी that will be eight upon nine K D square, and this intensity I remaining that will be equal to eight upon nine of the actual intensity of the lens. एक बढ़िया क्वेश्चन, लेंस के लिए हमेशा अगर आप यहाँ पर ढक रहे हैं या इसको अपन आधा हटा भी देते हैं तो फोकल लेंथ पर कोई इफेक्ट नहीं रहेगा, और इंटेंसिटी हमेशा अपर्चर डायमीटर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल रहेगी। तो intensity will be proportional to diameter square. इसके अकॉर्डिंग अपन ने सॉल्व किया और आपके पास अब फोकल लेंथ एफ और इंटेंसिटी कितनी रहेगी, that will be eight upon nine I. Check करते हैं, फोकल लेंथ हमारे पास रहेगा एफ, फोकल लेंथ तो ये रहा एफ और intensity eight upon nine I. Question number 34 के लिए रिजल्ट रहेगा हमारे पास 4, 34 का 4। बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 35 के लिए। 35, the electron in the third orbit of lithium atom has orbital velocity v। ठीक है, कहने का मतलब थर्ड ऑर्बिट में v3 की वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है, v दे रखी है। The velocity of electron in the fifth orbit of the lithium atom will be. Fifth orbit में आप लोग को क्या कैलकुलेट करना है, v5 की वैल्यू अपने को कैलकुलेट करनी है। ठीक है, चलते हैं अपन डिस्कशन पर। एक तो हम ये जानते हैं कि एंगुलर मोमेंटम की अगर अपन बात करें, M V R is equals to क्या होता है हमारे पास, N H upon two pi. उसके अकॉर्डिंग मैं अगर देखूं तो v into R will be proportional to N। ठीक है, चेक करते हैं। आपको v के बारे में बात करनी है, पर उसके लिए आपको रेडियस के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए। अपन रेडियस के लिए ऑर्बिट की रेडियस की इंफॉर्मेशन क्या होती है, radius that is 0.529 into क्या होता है, एन स्क्वायर अपॉन जेड। तो यहां से आर के लिए अपने को ये पता चल रहा है that R will be proportional to N square upon Z. R is N square upon Z, तो मैं यहां पर अगर इसको ऑब्जर्व करूं तो ये क्या हो जाएगा, V will be proportional to N upon मेरे पास क्या हो जाएगा आर। इसको आगे सॉल्व करते हैं, then V will be proportional to N upon R क्या हो रहा है, आर की, आर की प्रोपोर्शनलिटी क्या है, that is N square upon क्या हो जाएगा मेरा जेड। इसको सॉल्व करें तो जेड को मैं फ्लिप करके ऊपर भेजता हूं तो V will be proportional to हमारे पास बन जाएगा Z N upon N square. इस एन से मैं एन को कैंसिल करता हूं और आपको वी की प्रोपोर्शनलिटी मिल गई, that is Z upon N. V और the orbital velocity will always be proportional to Z upon N. इसको अगर मैं आगे बढ़ाऊं तो आपके पास यहां पर बात लिथियम एटम की हो रही है और इधर भी आपके पास क्या है, लिथियम एटम ही है, यानी कि जेड तो हो गया आपका कांस्टेंट और यहां से हम लोग को यह पता चल रहा है that V will be proportional to one upon N. तो अगर मेरे को लिखना है V three upon V five that will be equal to, ये थर्ड ऑर्बिट में है तो इसके लिए एन जो आएगा, नंबर ऑफ ऑर्बिट किधर आएगा, नीचे की तरफ आएगा। ये फाइव में, फाइव में है तो इसका डिनोमिनेटर में और जाएगा तो वो फाइव किधर आ जाएगा, तुम्हारे पास ऊपर आ जाएगा। और आपको V5 अगर कैलकुलेट करना है then the velocity in the fifth orbit that will be equal to three upon five into कितना हो जाएगा V3। Cross multiplication, इसको उधर इसको इधर, तो V5 the orbital velocity in the fifth orbit will be equals to three by five of V3। और V3 की वैल्यू आपको कितनी गिवन है, थ्री बाई फाइव। V3 की वैल्यू अपने को कितनी गिवन है, that is V।
V three is V. तो अपना रिजल्ट हो जाएगा three by five of V. ठीक है, थ्री बाई फाइव ऑफ V, ये रहा result three by five of V. Question number thirty five, answer number हमारे पास क्या रहेगा, ऑप्शन, ऑप्शन नंबर क्या रहेगा, वन रहेगा। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन रहेगा हमारे पास, अब जो सेक्शन है, अब जो पंद्रह क्वेश्चन है उसमें से आपको कितने क्वेश्चन अटेंड करने हैं, दस क्वेश्चन अटेंड करने हैं। अपन सॉल्यूशन सबका देखेंगे, बट आप लोग को ये ध्यान रखना है कि ये एक आपके लिए सहूलियत है, पर ये कभी कभी आपको, आपके लिए थोड़ी सी मुसीबत भी ये हो सकती है कि आप कौन सा इजी क्वेश्चन चूज करें जो आप लोग का सही हो जाए। ठीक है, तो आप लोग को यहाँ पर इस सेक्शन में थोड़ा सा ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये आपके, आपकी, आपकी स्किल की टेस्टिंग है एक तरह से। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। An alpha particle of energy half mv square bombards a heavy nuclear target of charge Ze. Then the distance of closest approach of the alpha nucleus will be proportional to. एक हाफ mv square ऊर्जा का एक अल्फा कण ZE आवेश के भारी नाभिक लक्ष्य पर दागा जाता है। अल्फा नाभिक की निकटतम पहुंच की दूरी समानुपाती होगी। अगर अपन इसको डायग्राम के अकॉर्डिंग सॉल्व करें तो चलते हैं। ये अपने पास एक अल्फा पार्टिकल और अल्फा पार्टिकल पर चार्ज होता है हमारे पास टू ई। ये रहा हमारे पास एक भारी नाभिक और इस पर कितना बोल रखा है इसने, जेड ई हमारे पास इस पर चार्ज है। ये अगर हमारे पास अभी मूव कर रहा है और इसकी काइनेटिक एनर्जी आप लोग को बोला हुआ है हाफ एम वी स्क्वायर, तो इस ये मूव करके एक क्लोजेस्ट अप्रोच तक पहुंचेगा, इस जगह पर ये रेस्ट पर आएगा। This distance will be the distance of closest approach. और इस टाइम पर अल्फा पार्टिकल की जो सारी काइनेटिक एनर्जी रहेगी वो इस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखते हैं सारी kinetic energy that is one by two M V square that is equal to, अगर ये यहां पर आया टू ई इस पर चार्ज है तो इस सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, that is के कितना जेड ई इंटू कितना हो जाएगा two E upon R, K Q one Q two upon R, system की पोटेंशियल एनर्जी बन जाएगी। और आपको ये बोलना है कि आर किसके प्रोपोर्शनल में है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं। इस टू को मैं भेज देता हूं इधर, तो टू को इधर भेजेंगे तो ये टू पहले से है तो ये बन जाएगा फोर के, ये बन गया जेड, अपने पास हो गया ई स्क्वायर, इधर चल रहा है हमारे पास एम वी स्क्वायर अपॉन ये चल रहा है अपने पास आर। इस आर को मैं उधर ले जाता हूं तो हमारे पास क्या हो जाएगा four K Z E square upon M V square. तो यहां से क्या पता चल रहा है आर क्या ऑप्शन है। अब अपन चलते हैं पीछे देखते हैं ऑप्शन में the distance of closest approach R V square, V square तो डिनोमिनेटर में आ रहा है तो we square तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, आर ये वन अपॉन एम, दूसरा ऑप्शन क्या है हमारे पास वन अपॉन एम, तो R is inversely proportional to M या R is proportional to one upon M. Option number रहेगा हमारे पास ये। आगे वाला ऑप्शन देखें तो one upon V to the power four नहीं बन रहा है, ये तो वी का स्क्वायर है। आगे चला है one upon Z E, Z E तो कहां पर आ रहा है, ऊपर आ रहा है, तो हमारे पास रिजल्ट रहेगा that the distance of closest approach will be proportional to one upon M. Done. Thirty six का हमारे पास क्या रहेगा टू।
आगे बढ़ते हैं। 37, the half life of a radioactive substance is 3 minutes. What mass of a 16 gram sample of substance will remain after 15 minutes? एक रेडियोएक्टिव पदार्थ की अर्धायु आपको दी गई है 3 मिनट और इस पदार्थ के 16 ग्राम नमूने का कितना द्रव्यमान 15 मिनट के पश्चात शेष रह जाता है। तो बचा हुआ द्रव्यमान याद करना है, तो बचा हुआ द्रव्यमान या remaining mass that will be equals to m is equals to m zero upon two to the power हो जाएगा ये हमारे पास small t upon capital T. Small t जिस टाइम में अपने को पता करना है, capital T that is half life. Solve करते हैं तो m that is equals to m zero कितना है हमारे पास 16 ग्राम में है, तो रिजल्ट भी अपना ग्राम में ही दे रखा है, चिंता करने की जरूरत नहीं है। 2 इधर टाइम, टाइम कितना गिवन है अपने को 15 मिनट, तो ये स्मॉल टी की वैल्यू आपके पास कितनी हो गई है 15 मिनट। और अगर अपन कैपिटल टी की बात करें तो इसका जो हाफ लाइफ है, अर्धायु अपने को कितना दिया हुआ है 3 मिनट, तो कैपिटल टी अपने पास कितना हो गया 3, तो 15 3 ये बन जाएगा मेरे पास 5 और इधर बन जाएगा 16 अपॉन कितना हो जाएगा 2 टू the power 5, 16 upon 2 to the power 5 ये हो जाएगा मेरे पास 32, 32। सॉल्व करें, आगे बोलें कितना हो जाएगा एक बटा दो, एक बटा दो यानी कि 0.5 ग्राम हमारा कंक्लूजन रहेगा। The, the mass of the remaining substance will be 0.5 gram, 0.5 gram. आगे बढ़ते हैं, 37 का आंसर रहेगा हमारे पास ऑप्शन नंबर 1, 0.1, 0.5 ग्राम। Done. 38, a photon and electron have equal energy, equal energy, एक फोटोन और इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इक्वल है, तो आपको उनकी वेवलेंथ का रेशियो हम लोग को बताना है। Lambda photon upon lambda electron की बात करनी है। तो अगर मैं फोटोन की बात करूं तो फोटोन की एनर्जी क्या होती है हमारे पास, that is H C upon lambda, या अगर मैं लैम्डा फोटोन अगर बोलूं तो ये कितना हो जाएगा एच सी अपॉन क्या हो जाएगा मेरे पास ई। ठीक है, अगर मैं इलेक्ट्रॉन के लिए लैम्डा की बात करूं तो इलेक्ट्रॉन की जो मैटर वेव रहेगी उसके लिए लैम्डा का जो इक्वेशन रहता है वो क्या रहता है एच अपॉन एम वी, और एम वी क्या एच अपॉन पी रहता है और एम वी क्या रहेगा उसका मोमेंटम रहेगा। अगर मैं मोमेंटम को की फॉर्म में एक्सप्रेस करूं तो lambda E this will be H upon ये बन जाएगा मेरे पास अंडर रूट टू एम ई। भाई मोमेंटम एनर्जी की टर्म में क्या होता है, एनर्जी या काइनेटिक एनर्जी की टर्म में पी is equals to क्या होता है हमारे पास अंडर रूट टू एम के, के का मतलब काइनेटिक एनर्जी, तो अपन अभी एनर्जी उसकी ई बोल रहे हैं। तो ये अपने पास आ गया लैम्डा ई, अपने को क्वेश्चन में कैलकुलेट करना है lambda photon upon lambda electron, यानी कि इन दोनों का क्या करना है अपने को रेशियो करना है। रेशियो करना है तो रेशियो कर देते हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा लैम्डा पी अपॉन ये हो गया अपना lambda E that is equals to चलो पूरा ही लिख लेते हैं, H C upon E upon अपने पास क्या बन रहा है, एच अपॉन क्या बन रहा है, under root two M E. एक एच से एक एच कैंसिल, हमारे पास जो टर्म बन रही है सी अपॉन ई, जो चीजें ऊपर जाएगी उनको भेजते हैं, that is under root two M E upon क्या बन रहा है, under root two M E. यहां पर तो सब खत्म हो गया, कुछ नहीं है। चलो देखिए अब इसको सॉल्व करते हैं, तो ये ई, ई है, ये एक अंडर रूट ई है, तो यहां पर क्या बच जाएगा तुम्हारे पास, अंडर रूट ई। आगे चलाते हैं, दिस सी, ये बन जाएगा मेरे पास under root of two M upon क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ ई। तो अपने पास रिजल्ट रहेगा C under root two M upon क्या हो जाएगा, E. C under root two M upon E, C under root two M upon E, result रहेगा हमारे पास C under root two M upon E. एक बढ़िया क्वेश्चन, एक इंटरेस्टिंग आंसर, आप इसको देख सकते हैं। The result will be C under root two M upon E. बढ़ते हैं अपन आगे, question number 39। A cyclic process ABCA is shown in VT diagram. यहां पर आपको VT diagram show किया गया है और आपको इसका क्या करना है, PV diagram draw करना है। इधर चलते हैं, ये साइक्लिक प्रोसेस है, VT diagram है। तो अपन चलते हैं, यहां पर बात करते हैं A से B के बारे में बात करूं मैं। A से B जब मैं बात कर रहा हूं तो यहां पर टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, उसके साथ साथ वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है। तो A से B में टेम्परेचर इंक्रीज, वॉल्यूम इंक्रीज, इसका मतलब प्रेशर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। आ रही बात समझ में? अपने को पीवी डायग्राम बनाना है जिसमें प्रेशर क्या हो चुका है, कांस्टेंट हो गया है। ठीक है, आगे अगर अपन बात करते हैं बी से सी में, तो बी से सी में अगर अपन बात करते हैं तो बी से सी में वॉल्यूम क्या है, ये बी से सी जा रहे हैं तो वॉल्यूम क्या हो चुका है हमारा, कांस्टेंट हो गया है, और टेम्परेचर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, तो बी से सी में टेम्परेचर तो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। बी से सी अगर अपन देखें तो इधर जा रहे हैं, यानी कि टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है। इस टाइम पर वॉल्यूम क्या हो गया हमारे पास, कांस्टेंट हो गया। ठीक है, आगे और अब अपन बात करते हैं तो अपने पास जब वॉल्यूम कांस्टेंट हो और टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा हो तो प्रेशर भी क्या होता है, डिक्रीज होता है। आ रही बात समझ में? अब अपन सी से ए की बात करें तो सी से ए में अगर अपन चलते हैं तो सी से ए, सी से ए में हमारे पास क्या हो रहा है, सी से ए में टेम्परेचर कांस्टेंट हो गया और वॉल्यूम क्या हो रहा है, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। तो वॉल्यूम हमारे पास डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब प्रेशर क्या होगा हमारे पास, इंक्रीज होगा। तो अगर अपन इस सिचुएशन की बात करें तो आपको अगर ग्राफ बनाना है तो इन सारी कंडीशंस को अपन एक साथ पिक करते हैं। एक साथ अगर अपन पिक करें तो हमारे पास जो ग्राफ रहेगा, अब अपने को बनाना कौन सा ग्राफ है, अपने को ग्राफ बनाना है पीवी कर्व। ये रहा अपने पास पी, ये रहा अपने पास वी। और पहले केस में ए से बी में अगर अपन बात करते हैं तो आपको प्रेशर रखना है कांस्टेंट, तो प्रेशर रखना है कांस्टेंट, ये रहा अपने पास ए। और इस टाइम पर वॉल्यूम को क्या करना है, इंक्रीज, तो प्रेशर को रखना है कांस्टेंट, वॉल्यूम को रखना है, करना है इंक्रीज। अपन ए से बी में आ गए।
अब नेक्स्ट आपको वॉल्यूम को क्या करना है, कांस्टेंट, और प्रेशर को क्या करना है, डिक्रीज। यानी कि वॉल्यूम को क्या करना है, कांस्टेंट, और प्रेशर को क्या करना है, डिक्रीज। तो वॉल्यूम को कांस्टेंट, प्रेशर को डिक्रीज, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब आपको क्या करना है, वॉल्यूम को डिक्रीज करना है और प्रेशर को इंक्रीज करना है, और इस टाइम पर आपको आइसोथर्मल समतापीय वक्र खींचना है, जिसमें दाब क्या हो रहा हो, बढ़ रहा हो, और आयतन क्या हो रहा हो, कम हो रहा हो, यानी कि इस प्रकार से। क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो एक बढ़िया क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर तैयार किया अपन ने, और अपना डायग्राम रहेगा इस तरह से। तो option number three, thirty nine, option number three, A to B, B to C and C to A. एक बढ़िया क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन आप लोग हमेशा इस तरह से टेबल बना के हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, या आप एक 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 कर्व को भी ऑब्जर्व करें तो भी अपन इनको, ये पहले भी आ सकता था, ऐसे ऐसा शेप जहां पर बन रहा है उसको आप पहले ही सॉल्व कर लें, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, question number 40। A string is stretched between fixed points separated by 75 centimeter. It is observed to have resonant frequency. एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी आपको 420 हर्ट्ज दिया हुआ है और एक रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी 315 हर्ट्ज दिया हुआ है। There is no other resonant frequency between these two. The other resonant frequency may be. एक डोरी को 75 सेंटीमीटर दूरी में खींचा गया है और उसके द्वारा जो अनुनादी आवृत्तियां प्राप्त हो रही हैं वो आपके पास एक तो है 420 हर्ट्ज और एक है 315 हर्ट्ज। इन अनुवाद के मध्य अन्य कोई आवृत्ति आपको प्राप्त नहीं होती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग डोरी के लिए या स्ट्रिंग के लिए जानते हैं कि उसमें सारी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी या सारी फ्रीक्वेंसीज या अपन फंडामेंटल के सारे जो मल्टीपल रहते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं। तो यहां पर आपको यह भी बोला हुआ है कि इन दोनों के बीच में और कोई फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस नहीं हो रही है। कहने का मतलब इनका डिफरेंस जो रहेगा वो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के बराबर रहेगा, ठीक है। तो 420 और थ्री, अ, 315 इन दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना रहेगा, 105 हर्ट्ज। यानी कि आपका जो सिस्टम है उसकी जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है वो कितनी हो जाएगी, 105 हर्ट्ज। और अब ये सिस्टम इस फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के जो सारे इंटीजर मल्टीपल रहेंगे वो सारी सारी हार्मोनिक्स प्रोड्यूस होगी। उसको अपन क्या रेफर करते हैं, that all the harmonics of the fundamental frequency will be produced. कहने का मतलब आपके पास अगली जो frequency that is two F zero, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, 105 का दुगना, 105 का दुगना कितना हो जाएगा, 210। आगे थ्री एफ जीरो की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, 315, ठीक है। उसी के अगर अपन फोर एफ जीरो की बात करें तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, 420, ठीक है। और अगर इस तरह से अपन फाइव एफ जीरो की बात करें तो इसके आगे 105 और, तो ये कितना हो जाएगा, 525। इनमें से देखो कौन कौन सा मिल रहा है अपने को, 525, 525 hertz, that is option number 1, 525 hertz. तो आपके पास जो एक और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी हो सकती है वो कितनी रहेगी, 525 हर्ट्ज। डन, बढ़िया क्वेश्चन। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर।
An object is cooled from 75, uh, degree centigrade to 65 in 2 minutes when the room temperature is 30 degree centigrade. Okay. The time taken to cool the same object from 55 centigrade to 45 centigrade in the same room is. ठीक है, हम लोग इसको सॉल्व करेंगे न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अकॉर्डिंग, और अपने पास इक्वेशन क्या होती है, that is T1 minus T2 upon लगने वाला time that is equal to some constant, ये रहेगा हमारे पास T1 plus T2 upon क्या हो जाएगा 2 माइनस आपका T0। ये इक्वेशन तो पहले के लिए अप्लाई करें तो ये हो जाएगा मेरे पास 75 माइनस 65 अपॉन लगने वाला time 2 that is equal to K upon sorry K into क्या हो जाएगा 75 प्लस हो जाएगा मेरे पास 65 अपॉन हो जाएगा 2 माइनस लग जाएगा मेरे पास 30। आगे बात करते हैं, इधर दूसरे के लिए इक्वेशन लिखूं तो ये हो जाएगा 55 माइनस कितना हो जाएगा 45 अपॉन हो जाएगा टाइम, इसका तो अपने को कैलकुलेट करना है, that is equal to K, इधर हो जाएगा मेरे पास 55 प्लस 45 अपॉन हो जाएगा 2 माइनस कितना हो जाएगा 30। ये आ गई दोनों इक्वेशन, इनको थोड़ा सा आसान कर देता हूं तो क्या बन जाएगा ये उधर 75 65 ये बन जाएगा 10 upon 2 that is equal to K, ये बन जाएगा 75 65 140, 140 अपॉन 2 तो ये बन जाएगा मेरे पास 70, 70 माइनस 30 इधर बन जाएगा अपने पास 40। अगर अपन इस इक्वेशन की बात करें तो ये फिर से ये क्या बन जाएगा 10 upon T that is equal to K, इधर 55 45 50 मींस 100 और divided by 2 that will be 50, 50 minus 30 ये बन जाएगा मेरे पास 20। इन दोनों का मैं क्या कर देता हूं, रेशियो कर देता हूं, तो K से K cancel, 10 से 10 कैंसिल, ये T चला जाएगा ऊपर तो T upon 2 that will be equal to 20 upon 40 ये बन जाएगा मेरे, सॉरी 40 अपॉन 20 that will be 2, तो यहां पर बन गया ये 2। अपन आगे सॉल्व करें तो T will be equal to क्या हो जाएगा अपने पास 4 मिनट। एक simple concept, Newton's law of cooling, ये न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ये फॉर्मूला हम लोग हमेशा यूज करेंगे, ठीक है। और हमारे पास रिजल्ट रहेगा 4 मिनट, 41 का आंसर रहेगा हमारे पास क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 1। आगे चलते हैं 42, तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर और डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। Question number 42, the displacement time graph of a particle executing SHM is shown in figure. Okay. एक सरलावर्त गति कर रहे किसी कण का विस्थापन समय ग्राफ को चित्र में दर्शाया गया है। आपको इसके संगत बल समय या फोर्स टाइम कर्व अपने को रिप्रेजेंट करना है, फोर्स टाइम कर्व बताना है। हम लोग जानते हैं एसएचएम के लिए हमारे पास कंडीशन क्या रहती है। फॉर एसएचएम अगर अपन बात करते हैं, force that is Proportional to displacement but it is in opposite direction. SHM की कंडीशन क्या रहती है कि पार्टिकल पर जो एक्ट करने वाला फोर्स रहेगा वो उसके डिस्प्लेसमेंट के क्या रहेगा, प्रोपोर्शनल रहेगा बट अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा। तो force is proportional to displacement but is in opposite direction, यानी कि आपके पास फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का जो ग्राफ रहेगा वो सेम रहेगा बट उसकी पोलरिटी क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। पोलरिटी नेगेटिव कहने का मतलब इसमें जो पॉजिटिव है, डिस्प्लेसमेंट में जो पॉजिटिव है वो फोर्स में क्या होगा, नेगेटिव होगा। डिस्प्लेसमेंट को यहां पर y से रिप्रेजेंट किया है, तो अगर अपन इस इक्वेशन को लिखें तो force will be proportional to y and will be in opposite direction. तो उसके अकॉर्डिंग अगर आपके पास y पॉजिटिवली इस तरह से राइज कर रहा है तो इस टाइम पर आपके पास फोर्स का जो कर्व बनना चाहिए ये पॉजिटिव साइकिल है, तो इसके रेस्पेक्ट में नेगेटिव की वजह से फोर्स क्या रहेगा, नेगेटिव साइड में राइज करेगा। और इस ग्राफ का जो उल्टा या अगर अपन यहां पर इमेज बोले इसकी, तो वो इस तरह से हमारे पास ये ग्राफ बनेगा फोर्स टाइम कर्व। ठीक है, तो देखते हैं फोर्स टाइम कर्व कैसा रहेगा हमारे पास। ये रहा force time curve, option number 4। Force time, force is proportional to displacement but it is in opposite direction. Done, good. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, question number 43। Along which of the thermodynamic dynamic path shown in the figure heat given is more. ठीक है, आपको दो पाथ दिए हुए हैं और उनमें आपको चेक करना है कि किस पाथ पर जो सिस्टम को या थर्मोडायनेमिक सिस्टम है उस पर हीट जो गिवन है वो ज्यादा है। चित्र में प्रदर्शित किस ऊष्मागतिक प्रक्रम के अनुदिश दी गई उष्मा उष्मा अधिक होगी। ठीक है, तो हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से क्या जानते हैं, that Q will be equals to that is delta U plus क्या रहेगा हमारे पास W। ठीक है, यहां पर जो थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है, इनिशियल पॉइंट A है, फाइनल पॉइंट B है, तो आपके पास चेंज इन स्टेट यहां पर देखें तो दोनों प्रोसेसेस के लिए इनिशियल और फाइनल स्टेट्स क्या है, सेम है। उसकी वजह से चेंज इन इंटरनल एनर्जी दोनों प्रोसेसेस के लिए क्या रहेगा, सेम रहेगा। ठीक है, अब यहां से हम लोग देख सकते हैं कि जिसके लिए वर्क डन ज्यादा रहेगा उसके लिए आपके पास हीट गिवन भी क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा सिस्टम के लिए। तो यहां पर अगर अपन वर्क डन की बात करें तो ये आपको कर्व जो दिया हुआ है वो वीपी कर्व दिया हुआ है, और हम लोग जानते हैं that work in a thermodynamic process that is equals to integration P dV। तो ये देख सकते हैं that work क्या रहेगा हमारे पास, पीवी जो कर्व है वो जो एरिया कवर कर रहा है वो रहेगा, बट वो एरिया जो कवर हो रहा है वो एरिया कवर किसके रेस्पेक्ट में रहेगा, वॉल्यूम एक्सिस के साथ में रहेगा। The work done in a thermodynamic process is the area covered by PV curve with the volume axis. ठीक है, किसी ऊष्मागतिक प्रक्रम में किया गया कार्य पीवी वक्र द्वारा आयतन अक्ष के साथ घिरे गए क्षेत्रफल के बराबर होता है। तो अब यहां पर आपके पास वॉल्यूम एक्सिस जो है वो इधर की तरफ है, वॉल्यूम एक्सिस इधर की तरफ है, तो यहां पर चेक करते हैं। तो अगर मैं इस क्यू ए प्रोसेस के लिए वॉल्यूम एक्सिस के साथ में जो एरिया कवर्ड चेक करूं तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, यहां पर वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, और ये अपने पास क्या हो चुका है, वर्क डन पहले प्रोसेस का हो गया।
अब दूसरे प्रोसेस के लिए अगर अपन बात करें तो दूसरा प्रोसेस ये है और इसका एरिया कवर्ड जो रहेगा दूसरे प्रोसेस के लिए क्यू बी प्रोसेस जो अपने को गिवन है, इस प्रोसेस के लिए जो एरिया कवर्ड रहेगा this will be the area covered in this process. तो यहां से हम लोग को दिख रहा है कि क्यूबी प्रोसेस में जो एरिया कवर्ड है वो ज्यादा है, कहने का मतलब क्यूबी प्रोसेस में वर्क डन जो है वो क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। मींस हम लोग ये देख सकते हैं that W B is greater than W A, उसके अकॉर्डिंग हमारे पास रिजल्ट रहेगा that will be QB will be greater than क्या हो जाएगा हमारे पास QA. QB will be greater than QA, हमारा रिजल्ट रहेगा इस क्वेश्चन के लिए QB will be greater than QA. Question number 43, answer will be 2। एक बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखना है, कभी-कभी यहां पर ये वॉल्यूम प्रेशर आपको ग्राफ दिया हुआ है, प्रेशर वॉल्यूम में इधर की तरफ जो एरिया कवर्ड रहेगा वो रहेगा, ठीक है, डन। बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 44 क्वेश्चन, ठीक है। A wheel is subjected to uniform angular acceleration, alpha क्या हो गया, एंगुलर एक्सेलरेशन या कोणीय त्वरण, वो क्या है, यूनिफॉर्म है, यानी कि आपके पास अल्फा क्या हो चुका है, कांस्टेंट हो चुका है, ठीक है। Initially its angular velocity is zero, means omega initial हमारे पास क्या हो चुका है, जीरो हो चुका है। In first second it rotates through angle theta 1। एक पहले सेकंड में, या अगर अपन इसके फर्स्ट सेकंड की बात कर रहे हैं तो इसका जो रोटेशन है वो कितना रहता है, ये थीटा 1 है, ठीक है। And in next 1 second, कहने का मतलब जो दूसरा सेकंड रहेगा इन सेकंड सेकंड, ठीक है, तो उस टाइम पर जो इसका डिस्प्लेसमेंट है वो कितना हमारे पास थीटा 2 है, ठीक है, this is theta 2, ठीक है। तो हम लोग अगर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की बात करें, जब आपके पास अल्फा कांस्टेंट है तो इन ईच सेकंड जो डिस्प्लेसमेंट या जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है उसका जो रेशियो रहता है, अगर अपन Q1 raise to Q2 raise to Q3 raise to इस टर्म से अगर आगे की बात करते हैं तो this will always be equals to, this will be one is to three is to five is to seven is to nine, ये हमारे पास सीरीज इसकी रहेगी, ठीक है। तो हमारे पास जो रेशियो पूछा है वो क्या है, Q2 upon Q1 ratio पूछा है, तो Q2 upon Q1 क्या रहेगा आपके पास, that will be Q2 upon Q1, that will be equals to three is to one. ये रिजल्ट वैसे आप लोग यूनिफॉर्म लीनियर मोशन जो रहेगी उसके लिए, या यूनिफॉर्म मोशन, अगर मोशन अंडर ग्रेविटी की बात कर रहे हैं तो उसके लिए भी याद कर सकते हैं, और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के लिए भी याद कर सकते हैं कि अगर आपके पास यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन की बात कर रहा हूं मैं, यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड लीनियर मोशन और यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड सर्कुलर मोशन, उनमें आपके पास एक्सेलरेशन कांस्टेंट है और each second, in each second the displacement of the particle, either it is angular displacement or it is linear displacement, it will be in ratio of 1 is to 3 is to 5 is to 7 is to 9, और हमारे पास आंसर जो रहेगा that will be 3 is to 1। एक बढ़िया क्वेश्चन, बढ़ते हैं अपन आगे। क्वेश्चन नंबर हम बात, बात करते हैं 45 के लिए।
Three resistances A, B and C have values 3R, 6R and R respectively. When some potential difference is applied across the network, the thermal power dissipated in A, B and C are in the ratio. तीन प्रतिरोध चित्रानुसार हमें दर्शाए गए हैं और इन पर कुछ विभवांतर हम लोगों ने क्या कर रखा है, आरोपित करके रखा हुआ है। ठीक है, तो जब इस परिपथ में यहां पर जो उष्मीय शक्तियां उत्पन्न होगी उनका अनुपात हम लोग को क्या करना है, ज्ञात करना है। ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम लोग सिस्टमेटिकली चलते हैं और यहां पर देखते हैं। Let us consider कि यहां से इस सर्किट में I current flow हो रही है। ठीक है, आई से कुछ करंट I one इस वाले रेजिस्टेंस में चली जाएगी और कुछ करंट I to जो रहेगी वो इस वाले रेजिस्टेंस में चली जाएगी। ठीक है, ये I one I to वापस से यहां पर कंबाइन होगी और इस रेजिस्टेंस में जो करंट फ्लो होगी वो कितनी हो जाएगी, आई फ्लो हो जाएगी। अगर आपको यहां पर ये दोनों रेजिस्टेंस पैरेलल है और हम लोग को I one की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो I one रहेगा इस वाले रेजिस्टेंस के लिए। अगर करंट की बात करें तो वो क्या होता है, सामने वाला रेजिस्टेंस अपॉन दोनों का सम। यानी कि अगर मैं I one के लिए बोलूं तो I one आपके पास रहेगा सामने वाला रेजिस्टेंस, इसमें बात कर रहे हैं तो सामने वाला resistance that is six R upon, upon दोनों का सम कितना हो जाएगा, six R plus three R कितना हो जाएगा मेरे पास, नाइन are. ठीक है, इंटू क्या हो जाएगा, आने वाली करंट। ठीक है, सामने वाला रेजिस्टेंस अपॉन दोनों का sum into the incoming current. उसी तरह से अगर मेरे को आई टू की बात करनी है तो आई टू क्या लिखूंगा मैं, इधर सामने वाला रेजिस्टेंस वो कितना अपने पास थ्री आर अपॉन दोनों का सम, ये कितना है मेरे पास नाइन are into कितना हो जाएगा आई। तो ये हमारे पास I one I to की वैल्यूज बन रही है। I one I to अगर अपन चेक करते हैं तो ये आर से आर कैंसिल, सिक्स अपॉन थ्री ये बन जाएगा मेरे पास टू बाई थ्री आई। ठीक है, और इधर देखेंगे तो ये बन जाएगा मेरे पास one by three I, one by three या आई बाई थ्री इसको मैं लिख देता हूं। तो अपने को I one I to पता चल गया है। ठीक है, और हमारे पास इसमें तो टोटल करंट I flow हो रही है, तो अपने को पावर कंजप्शन जो कैलकुलेट करना है उसके लिए अगर अपन चलते हैं तो इसमें अगर मैं बात करता हूं तो इसमें पावर कंजप्शन इस थ्री are के लिए इसमें क्या होगा, पावर कंजप्शन क्या होता है हमारे पास किसी रेजिस्टेंस में I square R, I square R, पर इसमें जो करंट आ रही है वो अपनी कितनी है, I one है, और इसमें जो पावर कंजप्शन रहेगा वो क्या रहेगा, I one square into इस रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, थ्री are. क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो I one square, I one square कितना अपने पास, I one है मेरे पास कितना, टू बाई थ्री इंटू आई, तो I one square कितना हो जाएगा, फोर बाई नाइन इंटू हो जाएगा मेरे पास आई स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा ये थ्री are. क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, उसी तरह से इसके लिए अगर मैं बात करूं तो इसमें जो करंट फ्लो हो रही है वो कितनी है, आई बाई थ्री है, आई बाई थ्री। तो यहां पर ये रही अपने पास आई टू, और इसमें जो, इसमें जो पावर कंजप्शन रहेगा वो कितना रहेगा मेरे पास, आई टू स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा, सिक्स, सिक्स आर, ठीक है, तो आई टू की वैल्यू, आई टू के लिए अगर अपन बात करते हैं तो ये हो जाएगा मेरे पास I, sorry I by three, ये रहेगा मेरे पास स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा सिक्स आर. ठीक है, और इसमें जो पावर कंजप्शन, इसमें कितनी करंट जा रही है, आई जा रही है, तो इसमें पावर कंजप्शन कितना हो जाएगा हमारे पास, that will be I square R. ठीक, सारी वैल्यूज हमारे पास आ चुकी है। इसमें रह जाएगा, इसको थ्री से नाइन को कैंसिल करता हूं तो ये बन जाएगा मेरे पास थ्री, और इस थ्री आर रेजिस्टेंस में जो पावर कंजप्शन रहेगा वो कितना रहेगा, four by three I square R. ये हो गया अपने पास थ्री are के लिए, ये अपने पास आर के लिए आ ही गया, इसके लिए सॉल्व करते हैं तो ये बनेगा मेरे पास I square upon nine into कितना हो जाएगा सिक्स आर. इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा मेरे पास टू बाई थ्री, सिक्स और नाइन को कैंसिल किया, this will be two by three I square R. क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, ये एक पूरा पूरी तरह से ध्यान रखने लायक क्वेश्चन है। अब अपने को जो रेशियो पूछा है तो रेशियो किसका है, थ्री आर, सिक्स आर और आर, इनमें पावर कंजप्शन का रेशियो बताना है। तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, कितना, this is four by three I square R raise to, ये बन जाएगा मेरे पास कितना टू बाई थ्री, ये बन गया मेरा I square R raise to, इसमें पावर कंजप्शन कितना है, ये आ गया अपने पास थ्री आर का, थ्री are के लिए ये हो गया अपने पास किसका, सिक्स आर का, ये हो गया, ठीक है। और ये अपने पास कितना है आर के लिए, जो कितना है आई स्क्वायर आर. तो अगर इसको अपन कैंसिल करें तो I square R, I square R, I square R cancel, और फोर टू और अपॉन थ्री आ रहा है तो मैं थ्री से सबको मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो four is to two is to three, ये हमारे पास रिजल्ट रहेगा। एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, और हमारा रिजल्ट रहेगा four is to two is to three, four is to two is to three, कहां पे गया, four is to two is to three, option number हमारे पास रहेगा three. Forty five, question number forty five, answer number three, four is to two is to three. एक कंप्लीट क्वेश्चन, आप हमेशा ध्यान रखें पावर कंजप्शन हमेशा रेजिस्टेंस में फ्लो होने वाली करंट स्क्वायर इंटू क्या रहेगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू रहेगी। डन। अगले क्वेश्चन पर हम मूव करते हैं। In the circuit shown in figure the effective capacitance between A and B is, दर्शाए गए परिपथ में ए तथा बी के बीच प्रभावी धारिता क्या होगी? ए तथा बी के बीच, देखो ये रहा अपने पास ए, ये रहा अपने पास बी, या इन दोनों के बीच में बात करनी है तो इधर चलते हैं, तो ये चार और चार हो गए अपने पास सीरीज में, तो ये चार और चार सीरीज में, कैपेसिटेंस में सीरीज क्या होगा, रेजिस्टेंस का पैरेलल, ठीक है। तो ये बन जाएगा अपने पास चार इंटू चार अपॉन चार प्लस चार, तो this will be four into four upon क्या हो जाएगा फोर प्लस फोर, ये हो जाएगा मेरे पास एट, जो वैल्यू आ जाएगी आपके पास टू माइक्रो। तो इनका जो रिजल्टेंट बन रहा है वो कितना बन जाएगा टू माइक्रो फेरेड। एक तो ये हो गया। इधर कैपेसिटेंस ये दोनों टू माइक्रो टू माइक्रो ये पैरेलल में है, तो इनका जो रिजल्टेंट इक्विवेलेंट बन जाएगा वो कितना बन जाएगा फोर माइक्रो, ठीक है। और ये जब सॉल्व हो गया तो ये जो सिस्टम है फोर माइक्रो का, ये इस फोर माइक्रो की क्या हो जाएगा, सीरीज में हो जाएगा। तो वापस this four micro and this four micro these will be in series, तो इनका रिजल्टेंट जैसा इधर हो रहा है वैसा का वैसा अपने पास क्या हो जाएगा, टू माइक्रो इधर बन जाएगा।
क्या बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो अपन अपना इफेक्टिव सर्किट जो हो चुका है, ये रहा अपने पास ए, ये रहा अपने पास बी, इसके इधर जो नेट कैपेसिटेंस बन रही है वो कितनी है, 2 माइक्रो, ठीक है, और इसके इधर जो नेट कैपेसिटेंस बन रही है वो कितनी है अपने पास वापस से इधर 2 माइक्रो। तो ए बी में अगर अपन बात करते हैं तो ये 2 माइक्रो और 2 माइक्रो दोनों क्या हो जाएँगे, पैरेलल हो जाएँगे। तो अपने पास जो सी इक्विवेलेंट सर्किट का बनेगा, C equivalent that is 2 plus 2 4 microfarad, ठीक है, क्योंकि ये पैरेलल है तो वापस पैरेलल में अपन इनको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो पैरेलल में हमारे पास total capacitance that will be 2 into 2 plus 2 that will be 4 microfarad, 4 microfarad. Question number 46, answer number 3। Simple question, बढ़िया क्वेश्चन। पढ़ते हैं अपन आगे क्वेश्चन नंबर 47 पर। In a transistor the base is made very thin and lightly doped with an impurity. Okay. एक ट्रांजिस्टर में आधार को पतला व निम्न डोपित रखा जाता है, जिसका, जिसका कारण क्या होता है? ठीक है, एक ट्रांजिस्टर के लिए अगर अपन डिस्कस करें तो हमारे पास सिचुएशन ये रहती है, ये रहता है उसमें इमीटर और ये रहेगा हमारे पास बेस, ठीक है, और ये रहेगा collector. Emitter charge carrier supply करता है और बेस बहुत छोट पतला सा होता है और कलेक्टर उन चार्ज कैरियर्स को कलेक्ट करता है, ठीक है। इस बेस को पतला रखने का रीजन ये है कि यहाँ से जो चार्ज कैरियर आ रहे हैं वो सारे के सारे ज्यादा से ज्यादा चार्ज कैरियर जो है वो कलेक्टर के पास पहुँचे। इस बेस को पतला रखने का रीजन ये रहेगा। पतला रखने का मतलब ये है कि अगर ये बेस पतला रहेगा तो इसका इस, इस पाथ का जो रेजिस्टेंस होगा वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा बढ़ेगा तो यहाँ पर चार्ज कैरियर्स कम फ्लो होंगे और फिर इधर यहाँ पर आपके पास बेस कलेक्टर जंक्शन पर ब्रेकडाउन होगा, जिसकी वजह से चार्ज कैरियर्स कलेक्टर की तरफ मूव करेंगे। तो यहाँ से अगर अपने पास 100 चार्ज कैरियर्स आ रहे हैं तो उसमें से इधर का रेजिस्टेंस, बेस जब आपके पास थिन रहेगा तो इस डायरेक्शन का रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा रहेगा या बेस टर्मिनल का रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा रहेगा और उसकी वजह से कम चार्ज कैरियर्स इधर मूव करेंगे। इसी की वजह से बेस करंट क्या रहती है, बहुत स्मॉल रहती है, ठीक है, और इसके साथ ज्यादा से ज्यादा चार्ज कैरियर जो है वो कलेक्टर की तरफ मूव कर सके। बेस को छोटा रखने का रीजन ये है। अगर ये बेस बड़ा होता, ठीक है, अगर बेस हमारे पास बड़ा होता इस तरह से, ये केवल इमेजिनरी केस की डिस्कशन कर रहे हैं, बेस अगर बड़ा होगा तो base collector junction transistor operation के लिए पहले रिवर्स बायस है, तो यहाँ से सारा चार्ज जो है वो बेस में फ्लो हो जाएगा और इमीटर करंट जो है वो बेस करंट के बराबर हो जाएगी और फिर कलेक्टर करंट फ्लो ही नहीं होगी, ठीक है। तो बेस छोटा होने का reason that the collector current should be high और कलेक्टर ज्यादा से ज्यादा चार्ज कैरियर्स को कलेक्ट कर सके, ठीक है। To enable collector to collect 95% of the holes और the electrons coming from emitter side. बहुत बढ़िया question, this will be answer 3। कहने का मतलब 95% का मतलब अगर यहाँ से 100 आ रहे हैं तो यहाँ से 4-5 इलेक्ट्रॉन्स इधर की तरफ चले जाएँगे और 95% of these 100 charge carriers will be in, will be going to the collector side. Then question number 47, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर।
Question number 48, the face PR of the prism PQR of angle 30 degree is silvered. PR face है जो आपके पास प्रिज्म दिख रहा है, जिसका प्रिज्म एंगल अपने को 30 डिग्री दिया हुआ है, कहने का मतलब ये एंगल अपना कितना हो गया, 30 हो गया, ये अपना 90 हो गया, तो 30 90, तो ये इधर वाला एंगल जो बनेगा वो अपना कितना बनेगा, 60 डिग्री बनेगा। आगे क्या बोल रखा है, A ray is incident on face PQ at an angle 45 degree as shown in figure. ठीक है साहब, कोई दिक्कत नहीं। The reflected ray undergoes the reflection on the face PR and retraces its path. एक रे ऐसे जाती है, ठीक है, यहाँ पर रिफ्लेक्शन होगा और फिर अपने पाथ को रिट्रेस करती है। The refractive index of the prism will be, prism का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपने को कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये 60 डिग्री एंगल हो गया, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा मेरे पास, 30 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये नॉर्मल है, तो 60 तो ये आ जाएगा 30, और इस जगह पर ये मीडियम एयर है, इधर म्यू वन बोल देता हूं, एंगल अपने पास कितना है, 45 डिग्री है, तो इधर दूसरे मीडियम में अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू होता है तो इधर आपके पास जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बन रहा है वो कितना बन रहा है, 30 डिग्री। तो हम लोग चलते हैं इक्वेशन पर, स्नेल्स लॉ, म्यू वन साइन अपने पास हो जाएगा I that is equal to mu two sine अपने पास क्या हो जाएगा आर। म्यू वन इधर एयर म्यू वन की वैल्यू 1, साइन इधर चल रहा है तुम्हारे पास 45 दैट इज इक्वल टू इधर का म्यू पता करना है, साइन इधर रिफ्लेक्शन जो एंगल है वो कितना अपने पास 30, वैल्यूज पुट करते हैं, this is 1 by root two that is equal to mu, इधर हो जाएगा एक बटा दो, रूट टू से two cancel root two times, और यहां से म्यू की वैल्यू अगर अपन कैलकुलेट करें तो this will be under root two, mu, this mu will be root two. Done, answer 48, answer number अपना क्या रहेगा 1, ऑप्शन नंबर 1। बढ़िया क्वेश्चन, देखते हैं आप। ओके, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 49 क्वेश्चन पर चलते हैं। 49, dimension of stress will be, प्रतिबल की विमा होगी। प्रतिबल हम लोग जानते हैं the stress that is force upon cross section area, ठीक है। तो स्ट्रेस क्या हो गया, फोर्स अपॉन इफेक्टिवली ये क्या है, एरिया है। तो फोर्स, फोर्स की डायमेंशन तो आपको याद ही रहनी चाहिए, M one L one T minus two upon cross section area, पर इफेक्टिवली है क्या ये एरिया है, एरिया का मतलब एल टू, तो ये अपने पास एल से एल कैंसिल और हमारे पास डायमेंशन जो बनेगी M one L minus one, ये हो जाएगा मेरे पास T minus two, M one L minus one T minus two, M one L minus one T minus one L minus one T minus two. Done, this will be our result. 49 question, simple question. बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, question number 50, the last question of our paper.
If x is equals to at plus bt square, where x is distance traveled by the body in kilometer while t is the, is the time in the second, then units of b will be. ठीक है, ये क्वांटिटी और ये क्वांटिटी ऐड होके ये क्वांटिटी बन रही है। कहने का मतलब यहाँ पर इसकी यूनिट और इसकी यूनिट सेम होगी और इन दोनों की यूनिट और इसकी यूनिट भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। ठीक है, ये अपना फिजिक्स का सिंपल रूल है। तो हम लोग ये बोल सकते हैं that unit of x that will be equals to unit of क्या हो जाएगा, bt square. तो यहाँ से अगर अपन b की यूनिट की बात करनी है तो वो क्या हो जाएगा, x अपॉन टी स्क्वायर की क्या रहेगी यूनिट। x की यूनिट x गिवन है कितने में, अपने को किलोमीटर में गिवन है, अपॉन अपने पास क्या है n t, time दे रखा है तो टाइम हम लोग को सेकंड में गिवन है, तो ये हो गया अपने पास सेकंड स्क्वायर। तो हमारे पास b की यूनिट जो रहेगी that will be kilometre per second square. Done, result रहेगा हमारे पास kilometre per second square. Answer number 3, question number 50, answer number 3। तो हम लोगों ने पेपर कंप्लीट किया, आप लोग सारे एग्जाम देते रहिए। All the best for your exam. This is for today, thank you very much.
Hello students, myself Dinesh Dadhich, team chemistry Sikar. Dear students, which of the most basic, 51 question है, कौन सा कंपाउंड है वो सबसे ज्यादा बेसिक है? ऐसा कंपाउंड जिसमें non pair of electron localised हो, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा हो, तो ऐसा कंपाउंड में नाइट्रोजन अपना non pair of electron easily proton को डोनेट कर देगा और ज्यादा बेसिक होगा। इसमें हम देखें तो अपने पास <clears throat> फर्स्ट एग्जांपल में non pair of electron resonance में पार्टिसिपेट करेगा और रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा तो डीलोकलाइज्ड हो जाएगा। सेकंड एग्जांपल की बात करें तो यहां भी non pair of electron resonance में पार्टिसिपेट करेगा और क्या होगा, डीलोकलाइज्ड होगा। थर्ड एग्जांपल की बात करें तो non pair of electron localised होगा, यहां non pair of electron resonance में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। और फोर्थ एग्जांपल देखें तो इसमें भी non pair of electron resonance में पार्टिसिपेट करेगा। तो थर्ड एग्जांपल में non pair of electron localised होगा, ये प्रोटॉन को इजीली अपना non pair of electron donate करेगा और ये क्या हो जाएगा, मोस्ट बेसिक हो जाएगा। On catalytic reductions with H2PT, how many alkene gives N-butane? अगर हम कोई एल्कीन का रिडक्शंस कर रहे हैं तो कितने टाइप की एल्कीन होगी वो रिडक्शंस पे एन ब्यूटेन अपने को दे देगी। अगर हम बात करते हैं अपने पास 1 ब्यूटीन हो, ये अपने पास 1 ब्यूटीन हो गया, 1 ब्यूटीन का रिडक्शन H2 और पीटी से कर देंगे तो अपने पास क्या बन जाएगा, एन ब्यूटेन बन जाएगा। अपने पास टू ब्यूटीन हो तो टू ब्यूटीन में एक तो अपने पास ट्रांस आइसोमर्स हो सकता है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो कर रहा है, एक तो अपने पास कैसा आइसोमर्स हो सकता है, ट्रांस आइसोमर्स हो सकता है। ट्रांस आइसोमर्स है वो क्या दे देगा, अपने पास एन ब्यूटेन दे देगा। एक अपने पास कौन सा आइसोमर्स हो सकता है, टू ब्यूटीन में अपने पास सिस आइसोमर्स हो सकता है। ये सिस आइसोमर्स भी अपने पास H2 और PT के साथ रिडक्शंस करेंगे तो अपने को क्या दे देंगे, एन ब्यूटेन दे देंगे। तो टोटल कितने टाइप की एल्कीन हो सकती है जो रिडक्शंस पे हमें एन ब्यूटेन देते हैं, तो कितने टाइप की एल्कीन हो सकती है, थ्री टाइप की एल्कीन हो सकती है। Dear students, KMnO4 OH minus cold KMnO4 है वो साइक्लोहेक्सीन के साथ रिएक्शंस करके हमें क्या रिएक्शंस देगा, क्या प्रोडक्ट देगा। तो अपने पास जो साइक्लोहेक्सीन है ये KMnO4 के साथ, ये अपने पास KMnO4 हो गया, OH माइनस आयन हो गया और कोल्ड हो गया। अगर ये है और साथ में क्या कर रहे हैं, H2 के साथ रिएक्शंस करवा रहे हैं, ये अपने पास बे रिएजेंट हो गया और बे रिएजेंट है वो एल्कीन का क्या करता है, हाइड्रोक्सिलेशन करता है। ये एल्कीन का हाइड्रोक्सिलेशन करेगा तो अपने पास क्या बन जाएगा, ऐसा कंपाउंड अपने पास बन जाएगा। और कौन सा एडिशन देता है, सिन एडिशन देता है। तो दोनों OH किस पोजीशन पे होंगे, सिन यानी सिस पोजीशन पे होंगे। या तो दोनों H veg पे होंगे या दोनों H dash पे होंगे। ऐसी सिचुएशन में अपने पास कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास इक्वेशंस है, क्लोरोबेंजीन है वो कंपाउंड ए के साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 की प्रेजेंस में रिएक्ट करता है तो डीडीटी का फॉर्मेशन करता है। कंपाउंड बी है, एसीटोन है, उसमें कंपाउंड बी एसीटोन के साथ रिएक्ट करके क्लोरीटोन बनाता है। तो हमें आइडेंटिफाई करना है ए और बी क्या-क्या हो सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स हम आइडेंटिफाई करते हैं कि ए और बी क्या-क्या हो सकते हैं। देखिए इसमें जो अपने पास ऐसा कंपाउंड होता है C C L three C H O, इसको बोलते हैं हम लोग क्लोरल। क्लोरल की रिएक्शंस क्लोरोबेंजीन के साथ करवाते हैं। क्लोरल की रिएक्शंस किसके साथ करवा रहे हैं? क्लोरोबेंजीन के साथ करवा रहे हैं। तो क्लोरोबेंजीन के साथ जब ये रिएक्शंस करता है तो कंसंट्रेटेड H2SO4 की प्रेजेंस में ESR type की रिएक्शंस होती है। ये कंसंट्रेटेड H2SO4, concentrated H2SO4 की प्रेजेंस में ESR type की रिएक्शंस होती है। ये क्या हो जाएगा? H2O release हो जाएगा और अपने पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो बन जाएगा CCl3 CH और अपने पास ऐसा प्रोडक्ट बन जाएगा। ये हो गया Cl। इसे हम क्या बोल देते हैं? DDT बोल देते हैं। इसे हम लोग DDT बोल देते हैं। सेकंड में देखिएगा हमारे पास दे रखा है एसीटोन। एसीटोन की रिएक्शंस जब हम लोग क्लोरोफॉर्म से करवाते हैं, CHCl3 के साथ करवाते हैं, तो NSR type की रिएक्शंस होती है। और इसमें देखिएगा CH3 COH CH3 और क्या बन जाएगा? CCl3 का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसे हम बोलते हैं क्लोरिटोन। तो फर्स्ट में तो हमारे पास क्या हो गया? ए वाला कंपाउंड अपने पास क्लोरल हो गया और बी वाला कंपाउंड जो हमें पूछा है वो क्या हो गया? क्लोरोफॉर्म हो गया। तो ऐसा ऑप्शन अपने को जो करेक्ट मिलेगा उसे हम क्या कर देंगे? ओके कर देंगे। तो इसे हम ऑप्शन में चेक कर लेते हैं। तो अपने पास <clears throat> फर्स्ट वाले में हो जाएगा क्लोरल और सेकंड वाले में हो जाएगा क्लोरोफॉर्म। तो कौन सा आंसर करेक्ट चला जाएगा? 53 में थर्ड ऑप्शन अपने पास करेक्ट चला जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये एक कंपाउंड है जो HBr के साथ रिएक्ट कर रहा है और हमें क्या बताना है? मेजर प्रोडक्ट इस रिएक्शंस का बताना है। चेक करते हैं स्टूडेंट्स, मेजर प्रोडक्ट इस रिएक्शंस का क्या बनेगा। इस रिएक्शंस में अपने पास कंपाउंड ये गिवन है CH3 CH3 और OH। इसकी रिएक्शंस HBr के साथ करवा रहे हैं। इसकी रिएक्शंस HBr के साथ करवाते हैं तो ये H plus plus Br minus में आयोनाइज्ड हो जाएगा। और सबसे पहले कौन सी रिएक्शंस हो जाएगी? एसिड बेस रिएक्शंस हो जाएगी। एसिड बेस रिएक्शंस होने के बाद अपने पास ये बन जाएगा CH3 CH3 और OH2 plus. OH2 plus क्या हो गया? लिविंग ग्रुप अपने पास तैयार हो गया। ये लिविंग ग्रुप लीव करेगा और यहां पे क्या बन जाएगा? कार्बोकेटाइन बन जाएगा।
इस कार्बोकेटाइन में अपने पास क्या रीअरेंजमेंट हो सकता है क्या? कार्बोकेटाइन में अगर न्यूली फॉर्म बनने वाला कार्बोकेटाइन मोर स्टेबल होगा तो इसमें रीअरेंजमेंट हो सकता है। अभी अगर इसमें चेक करें अपने पास तो कितने अल्फा एच है? टू अल्फा एच है। अगर रीअरेंजमेंट होगा तो अपने पास यहां से सी एच थ्री की शिफ्टिंग हो जाएगी। अगर सी एच थ्री की शिफ्टिंग हो जाती है तो अपने पास जो कार्बोकेटाइन बनेगा वो ये वाला कार्बोकेटाइन बन जाएगा। ये सी एच थ्री यहां जाएगा और ये पॉजिटिव चार्ज यहां हो जाएगा। इसमें कितने अल्फा एच हो गए? थ्री अल्फा एच तो ये हो गए, टू अल्फा एच ये हो गए और वन अल्फा एच ये हो गया। तो कितने अल्फा एच हो गए? थ्री, टू, फाइव और एक सिक्स, सिक्स अल्फा एच हो गए। सिक्स अल्फा एच हो गए तो न्यूली फॉर्म कार्बोकेटाइन में हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा होगा, ये ज्यादा स्टेबल होगा। अब इस पे कौन अटैक करता है? Nucleophile Br minus ion attack करता है। और जब Br minus ion attack करेगा तो अपने पास इसमें ये बन जाएगा C H three, C H three और ये अपने पास न्यूक्लियोफाइल। तो इस रिएक्शंस का जो मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो अपने पास ये वाला मेजर प्रोडक्ट बनेगा। प्रोडक्ट हम चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए। अगर हम चेक करें तो इसमें ये वाला ऑप्शन अपने पास करेक्ट हो जाएगा, तो सेकंड वाला ऑप्शन अपने पास क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चेक करते हैं, क्लोरोबेंजीन है NaOH के साथ 350 और 2 एटीएम पे रिएक्ट करके फिनोल का फॉर्मेशन कर रहा है। What does the following reactions equation illustrate? ये पूछना चाहता है कि इस रिएक्शंस का नेम रिएक्शन है, इस रिएक्शंस का नेम क्या है। तो इस रिएक्शंस में हम लोग कहते हैं कि अपने पास जो ये रिएक्शंस है वो डॉव प्रोसेस के नाम से जाना जाता है। कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस तो क्या होता है? कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम और पोटेशियम सोल्ट का इलेक्ट्रोलाइसिस कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस कहते हैं। Carbyl amine isocyanide test, amine की रिएक्शंस, प्राइमरी एमीन की रिएक्शंस क्लोरोफॉर्म और केओएच के साथ करवाते हैं तो कार्बिल एमीन आइसोसाइनाइड टेस्ट होता है। हैलोफॉर्म रिएक्शंस तो ऐसे एल्कोहल और कार्बोनाइल की रिएक्शंस होती है जिसमें थ्री अल्फा एच होते हैं और हेलोफॉर्म का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग ये कौन सा प्रोसेस होना चाहिए? डाउ प्रोसेस अपने पास ये होना चाहिए। नेक्स्ट, कार्बोक्सिलिक एसिड है एसिटिक एसिड, NH3 के साथ रिएक्ट करके प्रोडक्ट ए बना रहा है। ए को हीट कर रहे हैं तो प्रोडक्ट बी बन रहा है और बी की रिएक्शंस Br2 और KOH के साथ करवा रहे हैं तो अपने पास जो प्रोडक्ट बन रहा है C, उसको आइडेंटिफाई करना है। तो रिएक्शंस में आइडेंटिफाई करते हैं तो अपने पास दिया हुआ है CH3COH, acetic acid हो गया। एसिटिक एसिड की रिएक्शंस NH3 के साथ करवाई जाती है तो एक एसिड हो गया और एक बेस हो गया, एसिड बेस रिएक्शंस होगी तो कार्बोक्सिलिक एसिड का अमोनियम सोल्ट बन जाता है। ये कार्बोक्सिलिक एसिड का अमोनियम सोल्ट बन जाता है। अगर इस सोल्ट को हीट करते हैं तो ये अपने पास क्या बन गया, ए बन गया। अगर इसे हम हीट करते हैं तो H2 release हो जाएगा और क्या बन जाएगा, CH3 C double bond और NH2 बन जाएगा, एमाइड बन जाएगा, जो अपने पास इस रिएक्शंस का बी हो गया। इसकी रिएक्शन, एमाइड की रिएक्शंस Br2 plus KOH के साथ करवाते हैं, Br2 और KOH के साथ करवाया जाता है तो ये रिएक्शन एक फेमस नेम रिएक्शंस है, Hofmann bromamide reactions. Hofmann bromamide reactions में एक कम कार्बन का प्राइमरी अमाइन एमीन बनता है और क्या बन जाएगा, CH3NH2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, जो कि अपने पास क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट C हो जाएगा। और ऐसा ऑप्शन कौन सा है, ऐसा ऑप्शन अपने पास सेकंड वाला है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question dear students, pick up incorrect statement of the following. अपने को इस स्टेटमेंट अलग अलग गिवन है, इनमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट को पिकअप करना है। पहला स्टेटमेंट है glucose exist in two different crystalline form, alpha D glucose and beta D glucose. जो अपने पास ग्लूकोज होता है C H O C O H H, third carbon पे कॉन्फ़िगरेशन अपोजिट OH और H, OH और H, fourth carbon, fifth carbon OH और H, और सिक्स्थ कार्बन हो जाएगा CH2OH। इसे हम अगर चेक करें तो ये जो डी ग्लूकोज होता है ये दो क्रिस्टलाइन अलग अलग फॉर्म में मिलता है। एक अपने पास होता है अल्फा डी ग्लूकोज, एक अपने पास बनता है अल्फा डी ग्लूकोज, एक अपने पास बनता है beta D glucose. Alpha D glucose की बात करें तो OH और H, सेकंड कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन OH और H, थर्ड कार्बन का कॉन्फ़िगरेशन OH और H अपोजिट हो जाएगा। फोर्थ वाले में OH और H, sixth वाले में H और CH2OH। ये अपने पास एक ग्लूकोज की एक फॉर्म हो जाएगी अल्फा डी ग्लूकोज। अगर हम बीटा डी ग्लूकोज की बात करेंगे तो ये अपने पास बीटा डी ग्लूकोज, ये OH और ये H, ये OH और ये H, ये OH थर्ड कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन अपोजिट, OH और H, यहां अपने पास H और CH2OH, ये अलग-अलग फॉर्म हो जाएगी। तो हमारे पास बोला है ग्लूकोज के glucose exist two different crystalline form, alpha D glucose and beta D glucose, बिल्कुल सही बात है। Cyclic structure of the alpha D glucose and beta D glucose called pyranose structure, बिल्कुल ऐसी स्ट्रक्चर जिसमें सिक्स मेंबर रिंग हो और एक ऑक्सीजन होता है, तो ऐसी स्ट्रक्चर को पायरेनोज रिंग कहते हैं। तो ये कैसी स्ट्रक्चर है? पायरेनोज स्ट्रक्चर है। Alpha D glucose and beta D glucose are the enantiomer. Alpha D glucose और बीटा डी ग्लूकोज एनेंशियोमर नहीं होते हैं। अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज में इस कार्बन पे कॉन्फ़िगरेशन केवल क्या होता है? अपोजिट होता है। तो alpha D glucose and beta D glucose को हम एक तो एनोमर्स कहते हैं या फिर इन्हें डाइस्टीरियोमर्स भी बोलते हैं। तो ये ऑप्शन क्या हो गया? Incorrect. Cellulose is a straight chain polysaccharide made up to the beta glucose, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेल्यूलोज होता है वो बीटा डी ग्लूकोज का स्ट्रेट चेन पॉलीमर होता है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो गया? थर्ड स्टेटमेंट अपने पास इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। स्टूडेंट्स, ये अपने पास रिएक्शंस है, the major product obtain in the above reactions. इस रिएक्शंस का मेजर प्रोडक्ट क्या होगा? रिएक्शंस को हम चेक करते हैं, पीएच, दो मिथाइल ग्रुप है, NH2 है और ये वाला कंपाउंड है। इसमें हम चेक करते हैं तो देखिए अपने पास यहां तो पीएच था, मिथाइल ग्रुप, NH2 यहां जुड़ा हुआ है और ये कंपाउंड हो गया था। इसकी रिएक्शंस NaNO2 plus HCl के साथ करवा रहे हैं। NaNO2 और HCl के साथ करवाएंगे तो सबसे पहले क्या बनेगा? एल्किल डाइएजोनियम सॉल्ट बनेगा। एल्किल डाइएजोनियम सॉल्ट अपने पास पीएच, N2 और Cl, N2 plus Cl minus. जो एल्किल डाइएजोनियम क्लोराइड होता है अनस्टेबल होता है, तुरंत ही क्या हो जाता है? डिकंपोज हो जाता है और अपने पास क्या बन जाएगा? कार्बोकेटाइन बन जाएगा। कार्बोकेटाइन जो बनेगा डिकंपोज हो जाएगा, N2 gas release हो जाएगी, ये कार्बोकेटाइन। क्या इस कार्बोकेटाइन में रीअरेंजमेंट हो सकता है क्या? बिल्कुल। यहां से अगर CH3 की शिफ्टिंग हो जाती है, CH3 की शिफ्टिंग हो जाती है तो न्यूली फॉर्म कार्बोकेटाइन बेंजाइलिक भी बनेगा और 3 अल्फा एच भी होंगे, तो ये वाला कार्बोकेटाइन क्या हो जाएगा? मोर स्टेबल बनेगा। पीएच ये वाला कार्बोकेटाइन स्टेबल कार्बोकेटाइन बन जाएगा, बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन है। अब इस पे किसका अटैक होता है? H2O का अटैक होता है, क्योंकि H2O यहां किसका काम करता है? न्यूक्लियोफाइल का काम करता है। तो यहां पे अपने पास pH OH2 plus अपना नॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन देगा, यहां अटैक करेगा और ये अपने पास बन जाएगा। इससे माइनस H plus release हो जाएगा और क्या बन जाएगा? pH, यहां पे OH और मिथाइल। ये वाला प्रोडक्ट इसका क्या हो जाएगा? मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा। चेक करते हैं डियर स्टूडेंट्स, ये वाला प्रोडक्ट किसमें गिवन है, तो देखिए ये वाला प्रोडक्ट अपने पास किसमें गिवन है, ये वाला प्रोडक्ट अपने पास सी ऑप्शन में गिवन है। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? सी वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट यहां गिवन है क्लोरो एम्फीनिकॉल होता है वो कैसा होता है? Antiseptic and disinfectant, antibiotic and broad spectrum, anti fertility drugs और एंटीहिस्टामिनिक ड्रग्स होता है। तो कौन सा होता है? अपने पास बिल्कुल एनसीईआरटी में एज it is लिखा हुआ है कि एंटीबायोटिक ब्रॉड स्पेक्ट्रम होता है। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा? सेकंड वाला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, IUPAC name of this compound, इस कंपाउंड का आईयूपीएसी नेम हमें डिस्कस करना है। आईयूपीएसी नेम डिस्कस करें तो इसमें जो फंक्शनल ग्रुप है वो क्या हो गया? एसिड हैलाइड हो गया। तो नंबरिंग इसमें हम इधर से कर सकते हैं, फंक्शनल ग्रुप को प्रायोरिटी देंगे वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव मेंबर चेन होगी। तो इसका नाम क्या हो गया? टू और थ्री पे क्या हो गया? मिथाइल ग्रुप हो गया। तो हम बोल सकते हैं two three di methyl pentanoyl chloride. Oyl chloride इसका सफिक्स होता है तो क्या हो जाएगा? पेंटेनोइल क्लोराइड। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सेकंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट हमें पूछा है which of the following compound is optically active, ऐसा कंपाउंड जो ऑप्टिकली एक्टिव है। पहले ऑप्शन को चेक करते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन में अपने पास टू कायरल कार्बन है, टू कायरल कार्बन है, बट इसमें क्या हो रही है, प्लेन ऑफ सिमेट्री पास हो रही है। प्लेन ऑफ सिमेट्री पास होने के कारण पीओएस प्रेजेंट हो गई, तो ऐसा कंपाउंड क्या हो जाता है, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाता है। सेकंड कंपाउंड में एक कायरल कार्बन है, अगर कोई कंपाउंड में एक कायरल कार्बन है तो वो ऑलवेज क्या रहेगा, ऑप्टिकली एक्टिव रहेगा। ठीक है, थर्ड कंपाउंड की बात करें तो इसमें भी क्या हो गया, मीजो कंपाउंड हो गया, प्लेन ऑफ सिमेट्री पास हो गई, और प्लेन ऑफ सिमेट्री पास हो गई तो मॉलिक्यूल क्या हो गया, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। फोर्थ ऑप्शन में कायरल कार्बन भी नहीं है, तो कौन सा कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है, सेकंड वाला कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। Next, most stable carbocation, यहां डिफरेंट डिफरेंट कार्बकेटाइन है, इनमें से मोस्ट स्टेबल कार्बकेटाइन बताना है। कार्बकेटाइन में वो कार्बकेटाइन ज्यादा स्टेबल होगा जिसमें इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप जुड़े होंगे। इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप जिसमें अटैच होंगे तो पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा और स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो हम चेक करें तो फर्स्ट वाले में जो ग्रुप जुड़ा है, Cl जुड़ा है, इसका प्लस are और माइनस आई इफेक्ट होता है, लेकिन इसका डोमिनेंट इफेक्ट कौन सा होता है, माइनस आई इफेक्ट डोमिनेंट होता है, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करेगा और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करेगा तो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेगा। जो NO2 group है इसका कैसा इफेक्ट हो गया, माइनस आर इफेक्ट हो गया और माइनस आई इफेक्ट हो गया। ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का काम करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करेगा तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। यहां पे OCH3 group attach है, इसके पास नॉन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, प्लस आर होगा और माइनस आई होगा। कौन सा इफेक्ट डोमिनेंट होगा, आर इफेक्ट ज्यादा डोमिनेंट होगा, इलेक्ट्रॉन डोनर का काम करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनर। और फोर्थ ऑप्शन तो CH2 benzylic carbocation है, इसमें इलेक्ट्रॉन दिए जा रहे हैं तो पॉजिटिव चार्ज डिक्रीज हो जाएगा और स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो ये थर्ड ऑप्शन में मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन है। Dear students, next 89, what is the final product B in the reaction sequence? अभिक्रिया अनुक्रम का अंतिम उत्पाद बी है। इस रिएक्शंस में हमें यह कह रहा है कि अपने पास टोलुइन है, टोलुइन अगर Br2 के साथ रिएक्ट करता है, ये CH3, ये Br2 के साथ रिएक्शंस करता है टोलुइन एच न्यू की प्रेजेंस में, सनलाइट की प्रेजेंस में, तो अपने पास क्या हो जाएगा, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस हो जाएगी और फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस के थ्रू अपने पास ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा CH2 और Br। इस रिएक्शंस में इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा रहा है, ए की, ए की रिएक्शंस अपने पास KCN के साथ करवा रहा है और KCN के साथ करवाने के बाद इसका क्या कर रहा है, एसिडिक हाइड्रोलिसिस करके साथ में हीट कर दे रहे हैं। तो हम लोग पहले KCN के साथ इसकी रिएक्शंस होगी तो अपने पास क्या बन जाएगा, CH2CN बन जाएगा। और इस साइन CH2CN cyanide का एसिडिक हाइड्रोलिसिस करके हीट कर देते हैं तो अपने पास क्या बन जाता है, H3O plus, और साथ में हीट कर देते हैं तो अपने पास ये बन जाएगा CH2 और COOH, ये ऑप्शन बन जाएगा। और कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है इससे, फोर्थ वाला ऑप्शन बिल्कुल मैच हो रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट, अपने पास ये कंपाउंड है और इसकी रिएक्शंस CH3MgBr axis में है और उसका बाद उसका हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, तो प्रोडक्ट जो बनेगा वो प्रोडक्ट क्या होगा। डी स्टूडेंट चेक करते हैं इस रिएक्शंस को, इसका प्रोडक्ट क्या होगा। तो चेक करते हैं, अपने पास ये कंपाउंड है CH3 CH2 C double bond O O CH3, इसकी रिएक्शन CH3MgBr के साथ करवा रहा है, CH3 और MgBr, ये डेल नेगेटिव ये डेल पॉजिटिव, ये यहां पे अटैक करेगा CH3 minus, क्या बन जाएगा CH3 CH2 C O minus Mg और Br, ionic bond के थ्रू यहां जुड़ा रहेगा, ये OCH3 और यहां क्या आ जाएगा CH3 आ जाएगा। देखिए डी स्टूडेंट्स, इसमें क्या होता है, ये अपने पास लिविंग ग्रुप है, ये फिर से ऐसे और ये लिविंग ग्रुप क्या कर जाएगा, लीव कर जाएगा, तो क्या बन गया CH3 CH2 C double bond और CH3 का फॉर्मेशन हो जाएगा। फिर से इसके साथ कौन रिएक्ट करेगा, CH3 Mg Br react करेगा, वही डेल नेगेटिव डेल पॉजिटिव, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, क्या बन जाएगा CH3 CH2 C O minus Mg Br, और क्या बन जाएगा CH3 और CH3। कौन सा बॉन्ड रहेगा, आयोनिक बॉन्ड रहेगा। अब इसका हाइड्रोलिसिस कर देंगे तो हाइड्रोलिसिस से क्या बन जाएगा CH3 CH2 C OH और क्या बन जाएगा, सी एच थ्री और सी एच थ्री, ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा। डी स्टूडेंट हम चेक कर लेते हैं ये वाला प्रोडक्ट किस ऑप्शन में है, तो चेक करते हैं ये वाला प्रोडक्ट कौन से ऑप्शन में है अपने पास, ये वाला product C H three, C H two, C H three, C H three और ओ एच। तो कौन सा ऑप्शन हो गया अपने पास, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो हम क्या कर देंगे, सेकंड ऑप्शन को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमें बोल रहा है rate of esterification of C H three C O H with R O H maximum when R O H is this. Esterification के लिए रेट पूछ रहा है। जो एस्ट्रिफिकेशन के लिए रेट होती है, rate of esterification, rate of esterification is directly proportional to one upon steric hindrance होता है। जिसमें स्टेरिक हिंड्रेंस सबसे कम होगी उसके लिए रेट सबसे फास्ट होगी। तो ऑप्शन फर्स्ट टू कार्बन का है, थ्री कार्बन का है, थ्री कार्बन का है और फोर कार्बन का है। स्टेरिक हिंड्रेंस इंक्रीज हो रही है, सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस कौन से ऑप्शन में, फर्स्ट वाले ऑप्शन में है, तो फर्स्ट वाला क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। Okay, which of the following is biodegradable polymer? Biodegradable polymer में अपने पास वे बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होते हैं जो कैसे पॉलीमर होते हैं, नेचुरल पॉलीमर होते हैं। नेचुरल पॉलीमर के अलावा कुछ सिंथेटिक पॉलीमर को भी बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में इंक्लूड कर रखा है। तो यहां पे अपने पास कौन सा ऐसा पॉलीमर है जो नेचुरल पॉलीमर है? टेरिलीन नेचुरल पॉलीमर नहीं है, टेफ्लॉन नेचुरल पॉलीमर नहीं है, सेल्यूलोज और ग्लिप्टल, इनमें से सेल्यूलोज है वो नेचुरल पॉलीमर है, तो ये कैसा है, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हो गया। Okay dear students,
Hello students, मैं Dayal Chaudhary, team CLC, team chemistry. आज अपन दंगल सात में डिस्कस करने वाले हैं इनऑर्गेनिक के पेपर का। काफी अच्छा और शानदार क्वेश्चन थे इसके अंदर है, एग्जाम ओरिएंट पेपर है पूरा। क्लियर? अपन क्वेश्चन नंबर 64 की बात करते हैं। The species in tetrahedral shape, आपको ऐसी स्पीसीज बतानी है तो टेट्राहेड्रल शेप हो। तो आइए बात करते हैं। पैलेडियम, यहां पे देखा जाए तो इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, तो हाइब्रिडाइजेशन या तो sp3 या dsp2, राइट। पैलेडियम हो गया, प्लेटिनम हो गया, इनके साथ वीक फील्ड लिगेंड भी एक्ट करता है as a strong field ligand, तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन dsp2 आएगा, तो ये तो स्क्वायर प्लेनर हो गया, तो ये तो नहीं हो सकता। ये आपका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो यहाँ पे भी हाइब्रिडाइजेशन dsp2 आएगा, स्क्वायर प्लेनर पैलेडियम, और यहाँ पर तो कोऑर्डिनेशन नंबर ही सिक्स आ चुकी है, तो ये तो होगा ही ऑक्टाहेड्रल, चाहे आपका D two S P three hybridization हो, चाहे S P three D two hybridization हो, आई एम राइट। लेकिन यहाँ पे आपका हाइब्रिडाइजेशन ये होगा क्योंकि ये आपका क्या है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड, और अगर वीक फील्ड भी होता तो यहाँ पर तो स्ट्रॉन्ग फील्ड की तरह ही रिएक्ट करता है, हाइब्रिडाइजेशन D two S P three होता। ये आपका वीक फील्ड लिगेंड है, कोऑर्डिनेशन नंबर अपनी फोर है, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या आ जाएगा एस पी थ्री, तो ये टेट्राहेड्रल होगा, आंसर आ जाएगा इसमें फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। अच्छा क्वेश्चन है, maximum bond length between CO in given, synergic effect देखना है आपको। ये आपका पाई एसिड लिगेंड है, सिग्मा डोनर के साथ साथ पाई एक्सेप्टर भी है, तो जब भी ये मेटल है इसको डोनेट करेगा ट्रिपल बॉन्ड होता है, लेकिन इसके फुल फील्ड ऑर्बिटल से अपने वेकेंट पाई स्टार के अंदर लोन पेयर ले लेता है, तो इस वजह से यहाँ क्या हो जाएगा, बैक बॉन्डिंग हो जाएगी और यहाँ डबल बॉन्ड हो जाएगा। डबल बॉन्ड होते ही बॉन्ड ऑर्डर कम हो गया, बॉन्ड ऑर्डर कम हो गया तो बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो जाएगी। इस फिनोमिना को बोलते हैं सिनर्जिक इफेक्ट। और synergic effect more D electron की प्रेजेंस में या एनायनिक कॉम्प्लेक्स में ज्यादा होता है, तो सीओ बॉन्ड लेंथ उसमें ज्यादा होगी, जिसके अंदर सिनर्जिक इफेक्ट ज्यादा होगा वो एनायनिक कॉम्प्लेक्स में होता है, तो सबसे ज्यादा बड़ा एनायनिक कॉम्प्लेक्स कौन सा है, तो आपका इसमें सेकंड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, complex show in linkage isomerism. Linkage वो देते हैं जिनके अंदर एम्बिडेंटेड लिगेंड होता है, तो यहाँ पे एम्बिडेंटेड लिगेंड देखो ये रहा। एक बार तो लोन पेयर डोनर का काम कौन कर जाए, ऑक्सीजन कर जाएगी, अरे एक बार लोन पेयर डोनर का काम कौन कर जाएगा, नाइट्रोजन, तो आपका थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, The ore having two metal atoms, दो प्रकार के मेटल रखे, copper pyrites C U F E S two, copper भी रख रहा है और आयरन भी रख रहा है। फोर्थ, गैलेना में पीबीएस होता है, मैग्नेटाइट और हेमेटाइट F E two O three और F E three O four, ये आपके आयरन के ही और है, ये वाला आपका कॉपर और आयरन दोनों रखता है, तो फोर्थ आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करें, froth flotation process is based on adsorption theory पे काम करती है ये। तो specific gravity of the ore particles, magnetic property of the ore particle, wetting nature, आप ये भी कह सकते हो ये विटिंग नेचर पे काम करेगी। कहने का मतलब इंप्योरिटी होती है वो तो वाटर में भीगती है, जबकि जो आपका मेटल है वो किसमें और होता है वो किसमें भीगेगा, ऑयल में, तो वहां पे फ्रोथ्स बन जाएंगे। क्लियर? नेक्स्ट, हाँ तो क्वेश्चन नंबर 69 की बात करते हैं। एटॉमिक नंबर जेड है, एटॉमिक नंबर जेड आपका कितना दे रखा है, 25 दे रखा है। इसके लिए एन सेल में इलेक्ट्रॉन बताने ग्राउंड स्टेट में, तो मैग्नीज हो गया ये, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D five, four S two. तो ये तो आपकी के सेल हो गई, ये एम हो गई, के एल, एल हो गई, ये आपकी एम सेल हो गई और ये एन हो गई, एन में दो इलेक्ट्रॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। Across the lanthanoid series the basicity of the lanthanoids hydroxide, lanthanoid hydroxide की बेसिसिटी स्ट्रेंथ, तो आप हमेशा ध्यान रखना सीरियम हाइड्रोक्साइड से ये चालू हो गया काम और ये आपका चला गया ल्यूसेंटियम हाइड्रोक्साइड तक, लेंथेनॉइड सीरीज आ गई पूरी। इधर चल रहे हैं तो आपको पता है स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होता है, कम होता है, इस वजह से जेड इफेक्ट बढ़ेगा। जेड इफेक्ट बढ़ने का मतलब साइज कम होगी, साइज कम होने का मतलब आई ई बढ़ेगी और बेसिक स्ट्रेंथ आई से उल्टा चलती है। हमेशा ध्यान रखना basic basic strength of metallic hydroxide and oxide is inversely proportional to ionization energy, तो आपका क्या होगा, डिक्रीज होगी basic strength continuously. Clear? Next, जिसमें पी एच और पी पी दोनों बॉन्ड प्रेजेंट हो वो आपको देखना है। तो देखो ये तो cyclic Meta try metaphosphoric acid है, इसकी स्ट्रक्चर देखें तो इसमें तो P O P O clear, double bond के साथ ऑक्सीजन है, ओ एच है, डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन है, ओ एच है, डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन है और ओ एच है, तो ये तो गया। इसके अंदर देखा जाए तो P double bond O O H O H O P double bond O O H O H, तो यहाँ पे भी देखा जाए तो पी एच लिंकेज नहीं है। H four P two O six देखें तो ये इसके अंदर पी पी लिंकेज तो होगा ही होगा, साथ में आपका ये लो, तो इसमें पी एच लिंकेज किसी में भी नहीं है, पी पी लिंकेज जरूर आ रहा है इसमें, तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, नन हो जाएगा। Next, the products form by complete hydrolysis of PCl3, oxidation stage कभी भी चेंज नहीं होती, ये याद रखो। तो यहाँ पे देखो प्लस थ्री में है तो प्लस थ्री वाला ही बनाएगा, इसमें प्लस थ्री है, इसमें प्लस फाइव है, इसमें प्लस फाइव है, इसमें प्लस फाइव है, तो फर्स्ट आंसर होगा। हमेशा ध्यान रखो हाइड्रोलाइसिस के दौरान ऑक्सीडेशन स्टेज चेंज नहीं होती है, जो हेलाइड है उसकी ऑक्सीडेशन स्टेज सेंट्रल एटम की और जो आपका ऑक्सी एसिड होगा उनकी सेम ही रहेगी, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फिजिकल का है सर डिस्कस कर चुके हैं, ये देख लीजिए। Which two orbitals are locate along the axis not between the axis, मतलब कि ऑर्बिटल या इलेक्ट्रॉन है वो अलोंग टू एक्सिस, एक्सिस के ऊपर होने चाहिए। तो आप देखना एक तो पी एक्स, पी वाई और पी जेड, इनमें देखा जाए तो ऑर्बिटल्स होते हैं वो एक्सिस एक्सिस पे ही होते हैं। जैसे ये पी एक्स आ गया, ये आपका पी वाई आ गया, या फिर आपका ये पी जेड आ गया, तो इनमें से एक तो पी जेड वाला हो गया, ये लो। एक ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, तो इनमें भी एक्सिस के ऊपर ही है डी एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर में। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ तो क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं अपन। सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी के सीक्वेंस बताने हैं। सबसे पहले ये दिया है, इसका देख लेते हैं अपन, ये सही है या गलत है। तो आपको देखो क्या दे रखा है, नाइट्रोजन दे रखा है, ऑक्सीजन दे रखा है, फ्लोरीन दे रखा है और नियोन। आप इनको सेट कर लो एटॉमिक नंबर के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, एक ही पीरियड के हैं सारे। तो आपको आयनाइजेशन एनर्जी का सीक्वेंस पता है, सबसे कम एन एस वन की होती है, इससे ज़्यादा एन पी वन होती है, इससे ज़्यादा एन, एन एस टू होती है, फिर आपकी एन पी टू आएगी, फिर आपका एन पी फोर आएगा, फिर एन पी थ्री आ जाएगा, उसके बाद में एन पी फाइव आ जाएगा और फिर एन पी सिक्स आ जाएगा। ये वेरिएशन हाफ फील्ड की वजह से आया है, हाफ फील्ड की स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी और ये वेरिएशन आपका पेनिट्रेशन की वजह से आ गया। क्लियर। अब इनका कॉन्फ़िगरेशन देंगे, ये आपका टू पी थ्री है, ये आपका टू पी फोर है, ये टू पी फाइव है, ये टू पी सिक्स है, राइट। अब एक इलेक्ट्रॉन निकाला तो ये टू पी टू बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा टू पी थ्री, ये आपका बन जाएगा टू पी फोर और ये आपका बन जाएगा टू पी फाइव। अब सेकेंड इलेक्ट्रॉन निकालोगे, यही होगी ना सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी। तो इस सीक्वेंस से देख लो, सबसे कम तो किसकी होनी चाहिए आपके नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से ज्यादा किसकी आ जाएगी आपके फ्लोरीन की, फ्लोरीन से ज्यादा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से ज्यादा नियोन। तो सबसे ज्यादा नियोन है, फिर फ्लोरीन और फिर ऑक्सीजन दे रखा है, तो फर्स्ट वाला तो आपका गया। सेकंड को सेट करके देख सकते हैं अपन, कार्बन दे रखा है, नाइट्रोजन दे रखा है, ऑक्सीजन दे रखा है और फ्लोरीन दे रखा है। तो ये आपका टू पी टू हो गया, ये टू पी थ्री हो गया, ये आपका टू पी फोर हो गया और ये आपका टू पी फाइव हो गया। फर्स्ट इलेक्ट्रॉन निकाल दो, टू पी वन बन जाएगा, ये टू पी टू बन जाएगा, ये आपका टू पी थ्री बन जाएगा और ये आपका टू पी फोर बन जाएगा। अब एक इलेक्ट्रॉन और निकाल रहे हैं, उसकी बात कर रहा है ये, राइट, सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी। तो पहले तो ये आ जाएगा आपका कार्बन, कार्बन से ज्यादा आ जाएगी नाइट्रोजन की, नाइट्रोजन ज्यादा फ्लोरीन और फ्लोरीन से ज्यादा ऑक्सीजन। सबसे ज्यादा ऑक्सीजन की होनी चाहिए, ऑक्सीजन की है, फिर फ्लोरीन की होनी चाहिए, फ्लोरीन है, फिर नाइट्रोजन, फिर कार्बन। तो एक तो आपका बी सही हो गया, राइट। फिर आगे देखते हैं, तो एक तो आपका कौन सा सही हो चुका है, बी। फिर देखते हैं इसमें ये दे रखा है, इसका अपन ने अभी सेट किया था, नाइट्रोजन, फिर उसके बाद में फ्लोरीन थी, फिर ऑक्सीजन था, फिर नियॉन था, सी सही हो गया। तो यहाँ पे बी सी आ गया सही, सोचने की जरूरत नहीं है, अभी तो सेट किया था इसको पहले। नेक्स्ट अपन चलते हैं, आपको यहां पर बताना है which one of the following ion is paramagnetic. तो ये तो आपको पता है वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन था वो भी हट चुका है, तो अगर इसका कॉन्फ़िगरेशन देखें तो ये आपका बन चुका है क्रिप्टॉन तक तो सेम रहेगा, उसके बाद में four D ten completely fill रहेगा, तो यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन क्या रहेंगे, जीरो, तो ये तो डायमैग्नेटिक हो गया। पोटेशियम तो डायमैग्नेटिक वैसे ही होना है, एस ब्लॉक वाले ऑक्सीडेशन स्टेज में जब भी आते हैं आयंस बनाते हैं तो उनके डायमैग्नेटिक ही होते हैं, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो होगा। एफ ई प्लस टू, तो एफ ई प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन देखें तो आपको पता है argon three D six four S zero होगा, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन फोर है, तो ये आपका पैरामैग्नेटिक हो जाएगा सेकंड, और ये एस ब्लॉक का है, ये डायमैग्नेटिक है। Next, which among the following exhibit least electrical conductance in aqueous solution. Aqueous solution में जो आयन जितना छोटा होता है एक्वस मीडियम में वो उतना ही बड़ा हो जाएगा। तो आपको पता है इनमें सबसे स्मॉल कौन है, लिथियम प्लस, तो एक्वस मीडियम में सबसे बड़ा हो जाएगा, सबसे बड़ा हो जाएगा तो इसकी मोबिलिटी कम हो जाएगी, मोबिलिटी कम होने का मतलब कंडक्टेंस कम हो गई, तो आपका फर्स्ट आंसर आ जाएगा। Next, out of given species which one involve maximum number of lone pair at central atom. ठीक है, इनमें आपको ये बताना है अनपेड इलेक्ट्रॉन किसके पास सबसे कम है। तो सबसे पहले इसकी बात करूं तो एक्स ई एफ फोर, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है S P three D two, तो इसके पास सिग्मा फोर है और लोन पेयर दो है। इसके पास आइए, हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है इसका एस पी थ्री डी, इसके पास सिग्मा तो है फोर और लोन पेयर आपका आ गया वन। इसके पास एस पी थ्री डी है, सिग्मा तो थ्री है, लोन पेयर टू है। इसके पास एस पी थ्री डी है, सिग्मा दो है, लोन पेयर इसके पास थ्री है। तो सबसे कम लोन पेयर किसके पास है, सेकंड के पास। Clear. Next, brown gas is evolve in heating of following. इनको गर्म करने पर किसके पास ब्राउन गैस निकलने वाली है? आप इसको हीट करो, आपको पता है ये तो एस पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, Sodium, potassium, rubidium, caesium, इनके नाइट्रेट को जब भी हीट देते हैं तो नाइट्राइट बनता है और कलरलेस गैस O2 release होती है, तो ये तो नहीं होगा। यहाँ पे पहले तो अमोनिया बनेगी, लेकिन ये आपको पता है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो अमोनिया को तुरंत N2 में चेंज कर देगा, Cr2O3 बनाएगा और H2O बना देगा, तो यहाँ पे भी नहीं बनेगी। लिथियम नाइट्रेट ये आपका टूटने पर ऑक्साइड बनाता है, रेडिश ब्राउन कलर की गैस NO2 release होती है, कलरलेस O2 भी रिलीज होती है, तो आपका कौन सा आ जाएगा ये। इसको हीट करते हो तो कैल्शियम ऑक्साइड बनता है, CO2 एक कलरलेस गैस है, तो आपका थर्ड आंसर रहेगा। Clear. Next, which of the following octahedral complex does not show geometrical isomerism? कौन सा है जो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करता है? A and B are monodentate ligand. तो आपको पता है ये एम ए फाइव, पांच लिगेंड सेम है, एक अकेला लिगेंड डिफरेंट है, ये नहीं देगा। ये तो आपको पता है फेस और मर दो देगा, ये सिस और ट्रांस दो देगा, और ये भी सिस और ट्रांस दो देगा। Phosphorus has the oxidation stage of plus in किस में रहेगी? ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड। तो ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड तो आपका एच थ्री पी ओ फोर होता है, प्लस फाइव होती है। Phosphorus acid H three P O three होता है, इसमें प्लस थ्री होती है। Hypophosphorous acid H three P O two, इसमें आपकी प्लस वन मिलेगी। मेटाफॉस्फोरिक एसिड भी, भी प्लस फाइव होती है फॉस्फोरस की। Next, consider the following statement, the bond order of NO. तो एनओ के पास कितने इलेक्ट्रॉन है? 15 इलेक्ट्रॉन है कि नहीं है? एनओ के पास कितने हैं? 15 इलेक्ट्रॉन। तो इसका बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा? Sigma one S two, sigma one S star two, sigma two S two, sigma two S star two, sigma two P Z two, pi two P X, pi two P Y two two, pi two P X star, pi Two P pi star one. तो बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालते हो? बॉन्डिंग में से एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन निकाल दो। बॉन्डिंग कितने हो गए? Two two four two six six और फोर टेन। टेन में से फाइव गए डिवाइड बाई टू, टू पॉइंट फाइव, तो बिल्कुल इसका टू पॉइंट फाइव होता है। The bond order of NO plus, NO plus का मतलब है फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन और निकल जाएगा तो यहाँ फोर आ जाएगा, तो सिक्स, तो थ्री आ जाएगा बॉन्ड ऑर्डर इसका, तो ये भी सही है। ओ टू, ओ टू अगर होता तो ओ टू में तो इलेक्ट्रॉन कितने हो चुके होते? सिक्सटीन, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ और आ जाता, एक इलेक्ट्रॉन जैसे वहां पे आता ये सिक्स हो जाता, तो ऐसे में बॉन्ड ऑर्डर आपका टू बन जाता, तो ये गलत है, इसका बॉन्ड ऑर्डर टू होता है। The bond order of CO, इसमें भी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी फोर्टीन इलेक्ट्रॉन थे, जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होती है बॉन्ड ऑर्डर भी सेम होता है, तो ये सही है, ये सही है और ये सही है। A B D, A B D, तो आपका सेकंड आंसर आ जाएगा। Next, covalent nature of N F, N A two और एन ए थ्री एन, तो केटाइन तो सबका सेम है, अब ए नाइन की साइज बढ़ेगी तो उसका पोलराइजेशन बढ़ेगा, कोवेलेंट करेक्टर भी बढ़ेंगे। तो सबसे स्मॉल तो फ्लोराइड होता है, फिर इससे लार्ज ऑक्साइड आयन होता है और सबसे लार्ज नाइट्राइड है। तो यही सीक्वेंस हो जाएगा आपके कोवेलेंट करेक्टर का सेकंड। क्लियर? तो ये अपना पेपर था, काफी अच्छा पेपर था, अच्छे सिलेक्टिव क्वेश्चन थे। क्लियर? आप तैयारी के साथ लगे रहो, आगे ऐसे ही दंगल आपको और मिलेंगे और उनके वीडियो सॉल्यूशंस मिलेंगे, बस आपको साथ बने रहना है CLC के। Okay, thank you.
Hello students, CLC के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं ओम प्रकाश सन टीम CLC से, और आज अपन डिस्कस करेंगे दंगल सेवन आउट ऑफ फिफ्टीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, जो फिजिकल केमिस्ट्री का पोर्शन है वो मैं डिस्कस कराऊंगा। During the electrolysis of aqueous zinc nitrate solution, यानी कि जिंक नाइट्रेट सॉल्यूशन है, जिंक नाइट्रेट का सॉल्यूशन है जो क्या है, एक्वस है। It means इसमें दो टाइप के आयंस होंगे, एक तो जेड एन प्लस टू, एक नाइट्रेट आयन। ये तो इस सोल्ट के आयन होंगे, एक H plus और एक OH माइनस आयन। तो ये चार टाइप के आयंस होंगे। इसमें एक इलेक्ट्रोड लेंगे अपन कैथोड और दूसरा इलेक्ट्रोड लेंगे एनोड। कैथोड क्या होता है, नेगेटिव, और एनोड क्या होगा, पॉजिटिव। तो जैसे इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे तो ये आयंस है वो अपोजिट चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ माइग्रेट करेंगे, ठीक है। तो इसके अंदर देखो Z N plus two ion और H plus N दोनों केटायन है, दोनों कैथोड की तरफ माइग्रेट करेंगे, लेकिन जिसका डिस्चार्ज पोटेंशियल कम है वो इस पे जाके डिपॉजिट हो जाएगा। तो एट कैथोड पे रिएक्शन क्या होगी, कैथोड पे रिडक्शन होता है two H plus N plus two electron से किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एच टू गैस में।
एट एनोड पे क्या होगा, एट एनोड पे, एनोड पे कौन सा जाएगा, नेगेटिव, और नेगेटिव में कौन सा जाएगा, OH माइनस एन। तो एनोड पे कौन सी गैस रिलीज होगी, ऑक्सीजन गैस रिलीज होगी, O2 plus H2O two electron. तो एनोड पे कौन सी गैस मिलेगी आपको, O2 gas, और कैथोड पे गैस कौन सी मिलेगी, H2 gas. तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, fourth option is correct. Next question, question number 62, the oxidation potential of a hydrogen electrode at pH is equal to 10 and pH2, यानी हाइड्रोजन गैस का प्रेशर कितना दे रखा है, 1 एटीएम दे रखा है। तो नैनसेट इक्वेशन लिखेंगे, हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या हो जाएगा, H2 जो गैस है वो किस में जाएगी, 2H plus aqueous plus 2 electron. तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होगा, E oxidation is equal to E naught oxidation minus point five nine one upon N log 10 base. Product में क्या है, H plus ion की कंसंट्रेशन का स्क्वायर अपॉन PH2। तो E naught oxidation hydrogen electrode के लिए क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो E oxidation equal to zero minus का zero point zero five nine one, number of transfer electron कितने हैं इसके अंदर, 2 लॉग 10 बेस H plus ion की कंसंट्रेशन। देखो पीएच कितनी दे रखी है, 10 दे रखी है, तो H plus ion की कंसंट्रेशन क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 10, तो ये हो जाएगा 10 की पावर माइनस का 10 का स्क्वायर अपॉन हाइड्रोजन गैस का प्रेशर कितना है, 1 एटीएम। इसका आप जैसे स्क्वायर करोगे तो 10 की पावर माइनस का 20 आ जाएगा, तो माइनस का 0.0591 अपॉन 2 लॉग 10 बेस 10 की पावर माइनस का 20, माइनस 20 कहाँ आ जाएगा, आगे आ जाएगा, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो 0.591 बाई 2 इंटू 20, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, 0.591 वोल्ट। ये इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल आ जाएगा। It means कौन सा ऑप्शन है, third option is correct. Next question, question number 63, the possible mechanism of the reaction. ये रिएक्शन दे रखी है आपको और ये दो स्टेप में हो रही है, एक स्लो स्टेप है, दूसरी फास्ट स्टेप है। तो पहले मैं स्लो स्टेप लिख रहा हूं, NOBr2 plus NO से 2NOBr, ठीक है। ये कौन सी स्लो स्टेप रिएक्शन है और इसका रेट क्या होगा, rate equal to K NOBr2 की कंसंट्रेशन और NO की कंसंट्रेशन। तो स्लो स्टेप को देख के सबसे पहले आप रेट लो लिखो, उसके बाद में अगर रिएक्शन मैकेनिज्म के अंदर इंटरमीडिएट आ रहा है तो उसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये क्या है, इंटरमीडिएट है और इसको आपको क्या करना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा। रिप्लेस किससे करोगे आप, इक्वेशन फर्स्ट से, जो फर्स्ट स्टेप है उस फर्स्ट स्टेप से करोगे। तो इसको के इक्विलिब्रियम इक्वल टू क्या लिखोगे आप, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। तो NOBr2 की कंसंट्रेशन अपॉन NO की कंसंट्रेशन और Br2 की कंसंट्रेशन। तो NOBr2 equal to क्या हो जाएगा, के इक्विलिब्रियम NO की कंसंट्रेशन और Br2 की कंसंट्रेशन। ये वैल्यू आप यहाँ पे रिप्लेस करो तो रेट इक्वल टू क्या हो जाएगा, के के इक्विलिब्रियम NOBr की जगह NOBr2 put करोगे तो NO NO का स्क्वायर हो जाएगा, तो NO का स्क्वायर इंटू Br2 की कंसंट्रेशन। तो ऑर्डर कितना हो जाएगा, ऑर्डर हो जाएगा टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री। ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। NO के रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन टू है और Br2 के रिस्पेक्ट में ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है, वन है। It means third option is correct. Question number है 73, A liquid A and B form ideal solution. Ideal solution में क्या होता है, जब सोल्यूट और सोल्वेंट को मिक्स करते हो तो सॉल्यूशन का फॉर्मेशन होता है। तो सोल्यूट प्लस सोल्वेंट में क्या होगा, बॉन्ड ब्रेक होंगे। बॉन्ड ब्रेक होंगे तो एनर्जी आपको रिक्वायर्ड होगी, और जैसे ही सॉल्यूशन के अंदर बॉन्ड बनेंगे तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी। तो एब्जॉर्ब एनर्जी अगर रिलीज एनर्जी के इक्वल होती है तो एंथैल्पी क्या होगी, जीरो होगी। तो डेल्टा एच मिक्सिंग क्या होगा इसके अंदर, जीरो होगा। दो लिक्विड को आप मिक्स कर रहे हो तो एंट्रोपी क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो डेल्टा एस क्या होगा, इंक्रीज होगा। It means क्या होगा, पॉजिटिव होगा। और डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, डेल्टा एच माइनस का टी डेल्टा एस। तो डेल्टा जी, डेल्टा एच क्या है, जीरो माइनस का टी डेल्टा एच क्या है, पॉजिटिव। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, डेल्टा जी की वैल्यू आपके पास नेगेटिव आएगी। डेल्टा एस की वैल्यू पॉजिटिव और डेल्टा एच की वैल्यू जीरो। तो पहला ऑप्शन है the free energy of mixing is zero, free energy क्या है, नेगेटिव है, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। The free energy as well as entropy of mixing is of zero, ये भी गलत है। थर्ड है enthalpy of mixing is zero, ये बिल्कुल सही है, यानी third option is correct. Next question 74, which two orbitals are located along the x axis. कौन कौन से ऑर्बिटल्स हैं वो अलोंग the x axis होते हैं, तो पी एक्स, पी वाई और पी जेड, ये क्या होते हैं, अलोंग the x axis होते हैं, अलोंग the axis.
उसके बाद में D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ये क्या होते हैं? In between the X axis, in between the axis. और इसके दो orbital D X square Y square और डी जेड स्क्वायर, ये क्या होते हैं? अलोंग द एक्सिस होते हैं। तो पूछ क्या रहे हैं? नॉट बिटवीन द एक्सिस, यानी अलोंग द एक्सिस कौन से? तो ये अलोंग द एक्सिस है। तो देखो कौन सा ऑप्शन सही है। पहले में डी एक्स वाई है, डी एक्स वाई है, डी वाई जेड है, ये तीनों क्या है? In between the X axis होते हैं, अलोंग द एक्सिस नहीं होते। तो अलोंग द एक्सिस कौन सा हो गया? एक तो पी जेड हो गया, डी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया। It means fourth option is correct. Next question, question number 75, in which of the following KP is less than KC. तो केपी केसी में क्या रिलेशन होता है? केपी इज इक्वल टू क्या होगा? केसी आरटी की power delta N. Delta N क्या है? Mole of gaseous product minus mole of gaseous reactant. तो डेल्टा एन की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो है तो केपी बड़ा होगा किससे? केसी से। और डेल्टा एन की वैल्यू अगर लेस देन जीरो है तो KP is less than KC, और दोनों अगर बराबर है तो केपी बराबर क्या हो जाएगा? केसी। तो आपसे क्या पूछा? KP is less than KC, it means delta N की वैल्यू क्या आनी चाहिए? नेगेटिव। तो नेगेटिव किसमें आ रही है? इसमें पॉजिटिव आएगी डेल्टा एन की वैल्यू, इसमें जीरो आएगी, इसमें जीरो आएगी और इसमें क्या आएगी? नेगेटिव आएगी। It means third option is correct. Next question 76, Ostwald dilution law give satisfactory result with the solution of which electrolyte. यानी कि ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ है वो किसके लिए एप्लीकेबल होता है? ये वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए एप्लीकेबल होता है, क्यों? किसके लिए? अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होता है? ये वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए क्या होगा? एप्लीकेबल होगा, क्योंकि इसके लिए अल्फा की वैल्यू क्या होती है? एक से कम होती है, ठीक है। और वीक इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं? वीक एसिड और वीक बेस क्या है? वीक इलेक्ट्रोलाइट है। Third option is correct. Next है 77, KSP of a salt AB, AB2 and A3B are this, this, this respectively at this temperature. The solubility order of the these salt in water at temperature T. तो ये आपको सोल्ट दे रखे हैं। पहला है AB टाइप का सोल्ट और we know that इसमें KSP equal to क्या होता है? S का स्क्वायर। तो S बराबर क्या हो जाएगा? रूट ऑफ KSP, और इसकी KSP की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको? KSP की वैल्यू दे रखी है फोर इंटू टेन की पावर माइनस का एट, तो ये हो जाएगी टू इंटू टेन की पावर माइनस का फोर मोल पर लीटर, ठीक है। सेकंड है ए बी टू टाइप का इलेक्ट्रोलाइट, इसके लिए K S P equal to क्या हो जाएगा? फोर एस क्यूब, एस बराबर क्या हो जाएगा? के एस पी अपॉन फोर की पावर एक बट्टा तीन।
तो केएसपी की वैल्यू कितनी दे रखी है इसके लिए, फोर इंटू टेन की पावर माइनस का एट, ये तो दे रखी है फर्स्ट वाले, सेकंड वाले की कितनी three point two into three point two into ten की पावर माइनस का फोर्टीन अपॉन फोर की पावर वन बाई थ्री। तो ये आ जाएगा आपके पास <clears throat> एट इंटू टेन की पावर माइनस का फिफ्टीन की पावर वन बाई थ्री। इसको आप जब सोल्व करोगे तो क्या आएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस का फाइव। ये सेकंड वाले की सोल्युबिलिटी आ गई, ये फर्स्ट वाले की सोल्युबिलिटी आ गई। थर्ड है ए थ्री बी टाइप का इलेक्ट्रोलाइट, इसके लिए के एस पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन एस की पावर चार, एस बराबर क्या हो जाएगा के एस पी, के एस पी कितना दे रखा है इसका, टू पॉइंट सेवन इंटू टेन की पावर माइनस का फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी सेवन की पावर वन बाई फोर। तो ये आ जाएगा वन इंटू टेन की पावर माइनस का फोर आ जाएगा। तो ये सोल्युबिलिटी आ रही है इन तीनों की, तो किसकी ज्यादा होगी, सबसे ज्यादा किसकी होगी, ए बी की ज्यादा होगी, उसके बाद में किसकी होगी, ए थ्री बी की, और उसके बाद में ए बी टू की। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, A B, A three B, A B two, यानी कि fourth option is correct. Next question, in which condition process is spontaneous at all temperature. Spontaneous process है वो सभी टेम्परेचर पे, यानी डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, डेल्टा एच माइनस का टी डेल्टा एस। इसकी वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए, it means इसकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी, माइनस टी डेल्टा एस, इसकी वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। अब आप कोई भी टेम्परेचर पुट करो, प्लस माइनस माइनस ये माइनस, तो आना क्या है, डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आना। तो टेम्परेचर कुछ भी पुट करो, it means delta S तो क्या होगा, नेगेटिव, और डेल्टा एस क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो नेगेटिव और positive, it means first option is correct. Next question, for the reactions, ये रिएक्शंस दे रखी है, इनकी बॉन्ड एनर्जी आपको दे रखी है, इसकी एक्स वन, इसकी x to. C H four में कितने बॉन्ड है, चार सी एच बॉन्ड है। तो इनको ब्रेक करने के लिए आपको एनर्जी जो दे रखी है delta H four delta C H equal to क्या है, एक्स वन, तो डेल्टा एच सी एच कितना है, एक्स वन बाई फोर। उसके बाद में सी टू एच सिक्स है, इसमें कितने हाइड्रोजन बॉन्ड है, छह, तो six delta H C H bond plus delta H C C bond equal to क्या है, एक्स टू। और सी एच बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी क्या है, six into X one by four plus का delta H C C bond equal to X two, तो delta H C C bond कितना आएगा, एक्स टू माइनस का six by four X one, जिसको आप क्या लिख सकते हो, वन पॉइंट फाइव। तो कौन सा ऑप्शन होगा, fourth option is correct. Next question, 80 नंबर क्वेश्चन देखो, a solid is form by two element P and Q, the element Q form cubic close packing. Q है वो क्या है, सीसीपी है, इट मींस क्या हो गया एफसीसी। एटम कितने होंगे, 4, और पी क्या है, 1/3 ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड। तो आपको पता है टेट्राहेड्रल वॉइड है वो इफेक्टिव एटम से कितने होते हैं, 2 टाइम्स होते हैं, तो 4 की जगह मैं क्या कर दूंगा, 8 कर दूंगा। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, P eight by three Q four. इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या हो जाएगा, पी टू क्यू थ्री, इसका फॉर्मूला हो जाएगा। It means third option is correct. Next question, question number 93, which of the following statement is not correct. ठीक है, पहला है physical adsorption is due to van der Waals force. तो जो फिजिकल एड्सॉर्प्शन होता है उसमें जो डिस्पर्स फेज है, प्रक्षिप्त प्रावस्था और डिस्पर्सन मीडियम प्रक्षेपण माध्यम, उनके बीच में क्या होता है, वीक वान डर वाल फोर्स होता है। एक इसके अलावा होता है केमिकल एड्सॉर्प्शन, उसमें क्या होता है, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के बीच में केमिकल बॉन्ड प्रेजेंट होता है। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है, physical adsorption is due to van der Waals force. Second है फिजिकल एड्सॉर्प्शन इज इरिवर्सिबल, ये गलत है। फिजिकल एड्सॉर्प्शन क्या होता है, रिवर्सिबल नेचर का होता है। एक बार गैस के मॉलिक्यूल्स अगर सॉलिड की सरफेस पे एड्सॉर्ब हो गए तो आप टेम्परेचर को इंक्रीज करके वापस उसको क्या कर सकते हो, इसका विशोषण कर सकते हो, डिसॉर्प्शन कर सकते हो। ठीक है, तो ये गलत हो गया। Next question number 94, lyophilic sol are more stable than lyophobic sol. Lyophilic sol क्या होते हैं, ये वाटर सोल्यूबल होते हैं, वाटर लविंग ग्रुप जिसको बोल सकते हो। और लायोफोबिक क्या होते हैं, वाटर इनसोल्यूबल। ठीक है, तो लायोफिलिक सोल स्टेबल होने का रीजन क्या है, इसमें जो प्रक्षिप्त प्रावस्था है यानी डिस्पर्स फेज है, इसके ऊपर क्या होता है, डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करते हैं, जिसकी वजह से कोई भी अगर इलेक्ट्रोलाइट आप लाते हो इसके कांटेक्ट में तो ये डिस्पर्सन मीडियम है वो डिस्पर्स फेज के साथ कांटेक्ट में नहीं आने देता है। तो कहने का मतलब जो डिस्पर्स फेज है वो डिस्पर्सन मीडियम के साथ क्या रहता है, डिजोल्व रहता है। तो कौन सा होगा, third option, the colloidal particles are solvated. Next 95, 96 देखो, the number of neutrons in 5 gram of D2O। D2O का मतलब ड्यूटेरियम है, यानी कि वन एच टू। तो इसका अगर मास देखें अपन, मोलर मास, तो मोलर मास कितना हो जाएगा इसका, 4 प्लस 16 कितना हो गया, 20 हो गया, 20 ग्राम पर मोल। ठीक है, तो इसके मोल आप कैलकुलेट करोगे तो मोल कितना हो गया फाइव अपॉन ट्वेंटी, कितना आ गया वन बाई फोर। मॉलिक्यूल्स कितने होंगे इसके अंदर, one by four into N A. और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, तो न्यूट्रॉन्स के लिए आप क्या करोगे, न्यूट्रॉन कितने हैं इसके अंदर, दो ड्यूटेरियम के एटम है तो एक में न्यूट्रॉन कितना होगा वन, तो दो में कितना होगा टू, और ऑक्सीजन में कितने होते हैं एट, तो टोटल कितना हो गया ten into one by four into N A, तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव एन ए हो जाएगा। It means second option is correct. Next question है, two vessel containing gas A and B are interconnected as shown in the figure. The stopper watch is open, एक बार स्टॉपर वॉच इस पे लगी हुई है। The open the gas are allowed to mix homogeneously the partial pressure of A and B in the mixture respectively. तो सबसे पहले आप क्या करोगे, कंटेनर ए का और कंटेनर बी का आप सबसे पहले इनिशियल मोल कैलकुलेट करो। तो एन ए इक्वल टू क्या होता है, पीवी अपॉन आर टी, तो twelve into eight upon R T, ये नाइनटी सिक्स अपॉन आर टी आ जाएगा। और गैस बी के मोल क्या होंगे, एन बी इक्वल टू आठ इंटू पांच कितना हो गया चालीस upon R T. Total mole कितने हो जाएंगे, N total N A plus N B, तो कितना हो जाएगा, इन दोनों को ऐड करोगे तो one thirty six upon R T हो जाएंगे। ठीक है, अब टोटल प्रेशर निकाल लो, क्योंकि आप जब पार्शियल प्रेशर निकालोगे तो mole fraction into total pressure आपको चाहिए। तो पी टोटल इक्वल टू क्या होगा, N total R T upon V T. Total volume कितना है, बारह प्लस आठ कितना हो गया बीस, तो कितना हो जाएगा one thirty six upon R T into R T. नीचे टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा बीस, आर टी से आर टी क्या हो गया कैंसिल आउट, यानी वन थर्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी, ये टोटल प्रेशर आ जाएगा। तो आप पार्शियल प्रेशर निकाल सकते हो, पी इक्वल टू इसकी मोल फ्रैक्शन ए के मोल अपॉन टोटल मोल, यानी कि ninety six upon R T upon one thirty six upon R T into कितना आ जाएगा वन थर्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी। तो ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी कितना हो जाएगा फोर पॉइंट एट हो जाएगा। ठीक है, तो ए गैस का जो पार्शियल प्रेशर है वो कितना हो गया फोर पॉइंट एट, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। बी का और निकाल लो आप, तो बी का जो पार्शियल प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, बी की मोल फ्रैक्शन फोर्टी अपॉन कितना आ जाएगा, बाकी सब कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर्टी अपॉन कितना आएगा वन थर्टी सिक्स, और इधर कितना है one thirty six upon twenty total pressure, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो टू एटीएम आपके पास बी का पार्शियल प्रेशर आ जाएगा। तो four point eight ATM and two ATM. Next है ठीक है बच्चों, तो उम्मीद करता हूं कि आपका डीसीएम अच्छा होगा। Thank you so much. जय CLC.
आज हम दंगल का सातवां पेपर डिस्कस करेंगे जूलॉजी का। सबको जय CLC. और दंगल के हमारे जो पंद्रह पेपर थे या होने हैं उनमें से आज सातवें नंबर का है। टोटल एनसीईआरटी बेस्ड, ताकि आपको पूरा NEET के सिलेबस का पूरा कंप्लीट रिवीजन हो। इसके लिए हम लोग लगे हुए हैं, आप भी लगे हुए हो, और इस बार सिलेक्शन डेफिनेटली हम लोगों को लेना है। तो आज हम दंगल सेवन का, सेवन नंबर के दंगल का पेपर डिस्कस करेंगे जूलॉजी का। तो स्टार्ट करते हैं सभी को। तो क्वेश्चन नंबर 101, इन एस्केरिस, एस्केरिस के बारे में पूछ रहा है। एस्केरिस हमारे एस्केहेलमिन्थीस का फाइलम का एनिमल है। तो एस्केरिस में फर्टिलाइजेशन के बारे में वो पूछ रहा है। फर्टिलाइजेशन इसमें इंटरनल है एस्केरिस में, और डेवलपमेंट जो है, जो डेवलपमेंट है उसका, वो डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। तो फर्टिलाइजेशन अंदर होता है, मेल फीमेल सेपरेट होते हैं दोनों, आप उन्हें इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो मेल को और फीमेल को। तो फर्टिलाइजेशन इंटरनल है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है और डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट है। तो हमारा फर्स्ट जो ऑप्शन है वो ही करेक्ट है, हमें आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 102, बायोलुमिनेंस, जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं, चमकते हैं आपकी जुगनू की तरह, तो बायोलुमिनेंस की प्रॉपर्टी किन में होती है? मोस्टली ये एक्वेटिक्स में होती है बायोलुमिनेंस की जो कैरेक्टर है, बट इसके अलावा टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट्स और कुछ कोडेट्स में भी मिलता है। आपका ट्यूनिकेटा था कोडेट्स के अंदर, उसके अंदर हमारा एक एनिमल था जिसके अंदर भी बायोलुमिनेंस का कैरेक्टर मिलता है। तो इसमें भी फर्स्ट ही आ जाएगा हमारा कि फ्यू एक्वेटिक टेरेस, टेरेस्ट्रियल इनवर्टिब्रेट्स और कुछ कोडेट्स के अंदर। नेक्स्ट, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 103, An enterocoelomatic invertebrates animal group is, दो टाइप की सिलोम थी आपके पास में, साइजोसील, एंटेरोसील। साइजोसील आर्थ्रोपोडा तक आके खत्म हो जाती है और एकाइनोडर्मेटा से आगे हेमिकोडेटा और कोडेटा, इनमें जो सिलोम मिलती है वो कौन सी होती है, एंटेरोसिलोम। तो यहाँ हमारे पास में ऑप्शन आ जाएगा फोर्थ, एकाइनोडर्मेट्स। अगला question, endoskeleton of bath sponge is made up by, जो उनका आंतरिक कंकाल है या अंतः कंकाल है वो किससे बना होता है स्पंज के अंदर, वो पूछ रहा है बाथ स्पंज में। तो उसमें आएगी आपकी कैलकेरियस स्पिक्यूल्स या फिर कैलकेरियस कंटिकाएं, थर्ड ऑप्शन, जिससे इसका इंटरनल एंडोस्केलेटन या एंडोस्केलेटन बना होता है, अंतः कंकाल बना हुआ होता है। अगला क्वेश्चन 105, इसमें पूछ रहा है कि four wings in cockroach arise from, जो कॉकरोच के आगे वाले पंख हैं वो कहां से एराइज होते हैं या निकलते हैं, तो वो है उसका मीजोथोरेक्स पार्ट, जिससे कि वो आगे के जो उसके फोर विंग्स हैं वो निकलते हैं या एराइज होते हैं। तो इसका आंसर हमारे पास में आ जाएगा third, mesothorax. Question number 106, which of the following is not related with loose connective tissue? Loose connective tissue के साथ में रिलेट नहीं करता है। तो अगर हम यहाँ पढ़ना स्टार्ट करें, फर्स्ट ऑप्शन है हमारा it mostly provide base to the epithelium tissue, इसको बेस देता है लूज कनेक्टिव टिश्यू का, ये हमारा काम था कि वो उसको बेस प्रोवाइड करवाएगा, फर्स्ट है। सेकंड, दीज है फाइब्रोब्लास्ट, मैक्रोफेजेस, मास्ट सेल्स बिल्कुल होती हैं लूज कनेक्टिव टिश्यू के अंदर। Next, fibres and fibroblast arrange in compact form, ये गलत है, वो सघन रूप में व्यवस्थित नहीं होती हैं। इसका ऑप्शन आएगा थर्ड।
Question number 107, in which of the following structure does not provide mechanical strength to the cell? Mechanical strength यानी उसको यांत्रिक रूप से सामर्थ्य देना या उसको मैकेनिकली स्ट्रॉन्ग करना, वो काम कौन-कौन कर रहा है? डेस्मोसोम्स करते हैं, गैप जंक्शन या अंतराली संधियाँ ये भी कर, ये सेकंड वाली अंतराली जो संधियाँ हैं या गैप जंक्शन ये नहीं करते। हमारा मैकुला एडहेरेंस करता है, इंटरडिजिटल करते हैं। तो कौन सा नहीं कर रहा है इसके अंदर? इसके अंदर नहीं कर रहा है हमारा गैप जंक्शन। गैप जंक्शन का कोई काम नहीं है कि उसको मैकेनिकली स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाए किसी भी सेल को। Next 108, which type of epithelium is best suited for rapid filtration? जल्दी फिल्ट्रेशन करना है तो उसके लिए हमें कौन सी एपिथेलियम जो है वो ज्यादा सूटेबल होगी? इसका आंसर है आपकी फर्स्ट याद आएगा, सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम जो है वो हमारी जो हम कह सकते हैं क्विक फिल्ट्रेशन करना है या फिर रैपिड फिल्ट्रेशन करना है, जल्दी से जल्दी हमें उसका फिल्ट्रेशन करना है, तो हमें सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम हमारे लिए Best सूटेबल है, Best सूटेड है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा 109, match the column, column matching करनी है और करेक्ट कॉम्बिनेशन को हमें ढूंढना है। तो न्यूट्रोफिलस की अगर बात की जाए तो कितने लोब्स थे न्यूट्रोफिलस के अंदर? न्यूट्रोफिलस जो है उसमें 2 टू 7 लोब्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट आपका है इओसिनोफिलस, इओसिनोफिलस के अंदर बाइलोब्ड था। नेक्स्ट अगली बात करें अपने बेसोफिलस की, बेसोफिलस के पास में 2 टू 3 लोब वाला न्यूक्लियस प्रेजेंट था। नेक्स्ट लिम्फोसाइट्स, एक ही न्यूक्लियस था सिंगल, लेकिन साइज में बड़ा था। ये सारे आपके टाइप हैं, टाइप ऑफ डब्ल्यूबीसी। तो उनको डब्ल्यूबीसी के अंदर जो सेल्स हैं उनको आपने अलग-अलग फंक्शन के अकॉर्डिंग, अलग-अलग न्यूक्लियस के नंबर के अकॉर्डिंग आपने डिवाइड किया था। तो न्यूट्रोफिलस में 2 टू 7 लोब्स का न्यूक्लियस है, इओसिनोफिलस के अंदर बाइलोब्ड है, बेसोफिलस में न्यूक्लियस एक से ज्यादा है, 2 से 3 है जो कि प्रेजेंट है उसमें, और लिम्फोसाइट्स के अंदर सिर्फ एक बड़ा न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर मैच करता है सेकंड।
नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 110। यहां भी कॉलम मैचिंग दे रखा है आपको। कॉलम मैचिंग के अंदर डिफरेंट एनिमल्स दे रखे हैं, उन एनिमल्स के जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के हैं या फिर वो रेस्पिरेशन किसके थ्रू कर रहे हैं वो है हमारा। इसके अंदर पहले है स्पंज। स्पंज जो है वो पूरी की पूरी बॉडी सरफेस को यूज करता है फॉर the respiration. Next अगला है आपका फ्लैटवॉर्म। फ्लैटवॉर्म भी सेम यही काम करता है कि वो पूरी की पूरी एंटायर बॉडी को यूज करता है अपने रेस्पिरेशन के लिए। नेक्स्ट अगला है अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म के पास में है मॉइस्ट क्यूटिकल्स, नम क्यूटिकल प्रेजेंट होती है जिससे कि वो रेस्पिरेशन करता है। अगला है एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स। एक्वेटिक है इसलिए उसके पास में क्या होगा, गिल्स। अगर यही टेरेस्ट्रियल आर्थ्रोपोड्स होता तो बुकलंग्स या फिर ट्रेकी इसके अंदर आ जाता। तो हमारे पास Best सूटेड जो आंसर है वो है सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन 111, 111 number question, match the following, find the correct option given below. अब ये आपके वही कॉलम मैचिंग है, कॉलम फर्स्ट और सेकंड को मैच करना है। रेस्पिरेटरी सेंटर आपका कहाँ प्रेजेंट है? रेस्पिरेटरी सेंटर है आपका, रेस्पिरेटरी सेंटर है आपका मेडुला ओब्लांगेटा में। नेक्स्ट अगला एस्थमा, ब्रोंकी, एल्वियोलाई या पॉन्स। ब्रोंकी हमारी एल्वियोलाई में इंफेक्शन है। नेक्स्ट न्यूमोटैक्सिक सेंटर, ये हमारा पॉन्स में प्रेजेंट होता है। एम्फाइसीमा, वो एल्वियोलाई के अंदर डिपोजिशन हो जाना डस्ट पार्टिकल का या फिर अदर पार्टिकल्स का, उस डिजीज को बोला जाता है एम्फाइसीमा। जो हमारे माइंस में काम करने वाले जो लेबर हैं या जो ऐसे एनवायरनमेंट में रहते हैं जो बहुत ज़्यादा डस्टी होता है, उनके एल्वियोलाई में लगातार डिपोजिशन होता रहता है और उस वजह से एल्वियोलाई के जो, अ, सरफेस एरिया है वो डिक्रीज हो जाता है, ताकि आप गैसों का जो एक्सचेंज है वो इम्प्रॉपर हो जाता है। तो एम्फाइसीमा एल्वियोलाई में इन्फेक्शन है, इसका आपका Best सूटेड जो आंसर है वो है थर्ड। नेक्स्ट, अगला question 112, the urge of inhale results from, अंदर इंस्पायरेशन करना, सांस को अंदर लेना या गैसेस को अंदर लेना, तो आपको वो ऊर्ज कहाँ से डेवलप हुई है? मेन फंक्शन हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का, हमारे जो भी ए, आ, कह सकता हूँ टॉक्सिक, क्योंकि हमारी बॉडी में वो काम नहीं आती, CO2 जो है उसको बाहर निकालना। अगर PCO2 की वैल्यू हाई हो गई है, इसका मतलब हमें उसे बाहर निकालना है और उसके रिजल्टेंट हम सांस को अंदर लेते हैं। तो इसका आंसर आएगा आपका फोर्थ वन, राइजिंग PCO2। PCO2 को लेवल बढ़ा जब उसे बाहर एक्सपाइल करा, हमने बाहर निकाला, उसके रिजल्टेंट हमने इनहेलेशन किया था। तो इनहेल की ऊर्जा हमें कहां से मिलती है? राइजिंग PCO2, PCO2 के लेवल के बढ़ जाने पर, पार्शियल प्रेशर ऑफ CO2 जब इंक्रीज हो जाता है आपका। Next question 113, the opening of which blood vessel is not guarded by any wall in human being? किसी भी वॉल से गार्डेड नहीं है, ऐसी वेन कौन सी है? वो हमारे पास एक ही है जो कि लंग्स के पास से होती हुई हमारे लंग्स के साथ गैसेस का एक्सचेंज करके और प्योर ब्लड को आपके हार्ट के लेफ्ट एट्रियम तक पहुंचाती है, वो है हमारी pulmonary vein. Answer is third. Next 114, if heart is not pumping blood efficiently enough to meet the needs of the body, it is called. जितना डिमांड थी बॉडी को उतना वो ऑक्सीजन सॉरी ब्लड पंप नहीं कर पा रहा था आपका हार्ट, तो वो तो वही बात हो गई कि आपको पासिंग के लिए 36 नंबर चाहिए सपोज that, और आपके 36 नहीं आ पाए, यानी आप फेल हो गए। सेम वही चीज हमारे हार्ट के केस में है, आपका हार्ट फेल हो जाता है, that known as a heart failure, क्योंकि वो उतना काम नहीं कर पा रहा, उतना ब्लड पंप नहीं कर पा रहा जितने की हमें नीड है।
Question number 115, which of the following statement is correct regarding blood corpuscles? Blood corpuscles के लिए स्टेटमेंट्स दे रखे हैं उसने। RBC in human are convex shape cell, गलत है, पहला ही बाइकॉनकेव होती है। Second, all blood corpuscles are capable of showing diapedesis, ये भी गलत है आपका सेकंड वाला। Next, carbonic anhydrase present in RBC help in transport of carbon dioxide in form of the carbonic acid, ये भी गलत है आपका। नेक्स्ट, बेसोफिलस इओसिनोफिलस जो है both play an important role in allergic reactions, ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है, हमारा फोर्थ, तो आंसर है इसका फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन 116, ये 4 टू 6 ईयर के बच्चे का डेंटल फॉर्मूला पूछना चाह रहा है। 4 टू 6 ईयर का बच्चा जिसमें मिल्क टीथ है, टेम्परेरी टीथ है, वहां प्रीमोलर नहीं आती, यानी प्रीमोलर एब्सेंट होती है, और लास्ट मोलर जो टीथ है वो भी उसमें नहीं होता, वो एडल्ट एज के बाद आना स्टार्ट होता है, जिसे आप विजडम टीथ बोलते हो, लास्ट मोलर टीथ। तो उसमें प्रीमोलर की जगह पर मोलर टीथ आते हैं, जो सॉकेट्स हैं प्रीमोलर के उस जगह पर उसमें मोलर टीथ आते हैं जब फर्स्ट टाइम टीथ आता है बच्चे में। तो इंसाइजर अपर हाफ साइड में 2, लोअर हाफ साइड में 2, कैनाइन अपर हाफ साइड एक, लोअर हाफ जो एक, प्रीमोलर प्रेजेंट नहीं है, मोलर सिर्फ 2 हैं। आंसर इज 20। अगला क्वेश्चन, कॉलम मैच करने हैं। टाइलिन सलाइवा में प्रेजेंट होता है, कार्बोहाइड्रेट स्टार्च का 30% डाइजेशन आपका बक्कल कैविटी या फिर ओरल कैविटी के अंदर ही होता है, माउथ में ही होता है। तो वहां काम आता था आपका सलाइवरी एमाइलेज या फिर टाइलिन, ये काम कर रहा है सीधा सीधा किस पर, स्टार्च के ऊपर। पेप्सिन आपके स्टमक में प्रेजेंट है, प्रोटियोलाइटिक टाइप का एंजाइम है जो प्रोटीन का क्या करता है, डाइजेशन। स्टेप्सिन ये आपके लिपिड के डाइजेशन का काम करता है। न्यूक्लिएज न्यूक्लिक एसिड का डाइजेशन करेगा, आइदर डीएनए और आरएनए, डीएनए के लिए डीएनएज, आरएनए के लिए आरएनएज। तो हमारे पास में यहाँ आंसर है ए में एस, बी में पी, सी में आर और डी में पी। डी में आर, ये नहीं, ए में एस, बी में ए में क्यू गलत, ये ऑप्शन नहीं है हमारे पास। ए में क्यू, बी में एस, सी में पी और डी में आर। इसके अकॉर्डिंग हमारा फर्स्ट जो है ऑप्शन वो करेक्ट है। ए में क्यू, बी में एस, सी के अंदर पी और डी के अंदर आर, फर्स्ट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन 118, कोलिसिस्टोकाइनिन का काम था कि ये गोल ब्लेडर पर एक्ट करे और गोल ब्लेडर से बाइल के सिक्रेशन को स्टार्ट करवाए। गोल ब्लेडर का काम था बाइल जो उसको स्टोर करके रखना, जो उसे लीवर से मिला था। कोलिसिस्टोकाइनिन जो कि आपके डुडेनम से ही निकलने वाला एक लोकल हार्मोन है, वो काम करेगा आपके गोल ब्लेडर पर और बाइल को स्टार्ट करवाएगा, बाइल जूस को स्टार्ट करवाएगा, जो आगे फैट इमल्सिफिकेशन या कहूँ फैट के डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन में हमारे काम आएगा। तो इसका ऑप्शन आ जाएगा आपका first, bile to emulsify fat, first option ही आ जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन 119, the enzyme invertase, जिसे हम बोलते हैं सुक्रेज, का फंक्शन क्या है? सुक्रेज का फंक्शन था कि वो सुक्रोज को कन्वर्ट करता था ग्लूकोज और फ्रैक्टोज के अंदर। हमारे पास तीन एंजाइम थे, माल्टेज, सुक्रेज, लैक्टेज। इसमें सुक्रेज को हमने बोला था इन्वर्टेज, इसका काम था कि वो सुक्रोज जो है उसको कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज और फ्रैक्टोज के अंदर। Answer second. 120 column matching है आपके विटामिन्स की कमी से होने वाली डिजीज को इन्होंने बताया है यहाँ पर। तो अगर विटामिन के कम है या विटामिन के की उसमें डेफिशिएंसी है तो उस विटामिन के के डेफिशिएंसी का सीधा इफेक्ट पड़ेगा किस पर, इन्फ्लेंट्स पर या न्यू बोर्न बेबी के ऊपर, और उन्हें हीमोरेजिक डिजीज हो जाएगी। विटामिन डी है कि कमी है, डेफिशिएंसी है तो रिकेटस डिजीज हो जाएगी। विटामिन बी वन की डेफिशिएंसी है then berry berry, और विटामिन ए की कमी है इसका मतलब उसमें रतौंधी या फिर नाइट ब्लाइंडनेस प्रेजेंट होगी उस पर्सन के अंदर। तो इसका ऑप्शन हमारे पास में है फर्स्ट में बी, सेकंड में डी, थर्ड में ए और फोर्थ के अंदर, फोर्थ में सी। ऑप्शन है आपका फर्स्ट, सॉरी थर्ड ऑप्शन है आपका इसके आंसर में। बी सेकंड के अंदर डी, थर्ड के अंदर ए, फोर्थ के अंदर सी। थर्ड जो ऑप्शन है वो इसका आपका आंसर है। Question number 121, which of the following is a genetic disorder? Genetical disorder मतलब आपकी जो जेनेटिकल मटेरियल आपको मिला है अपने पेरेंट्स से, उसमें कहीं ना कहीं कोई दिक्कत थी, चाहे जीन के लेवल पर हो या क्रोमोसोम के लेवल पर हो या डीएनए के लेवल पर हो, उससे होने वाले जो सिंड्रोम्स या डिसऑर्डर्स है उन्हें आप बोलते हो जेनेटिकल डिसऑर्डर्स। ऑस्टियोपोरोसिस नहीं है, अर्थराइटिस ये भी नहीं है, गाउट ये भी नहीं है। हमारा मस्कुलर डिस्ट्रोफी जो है वो मस्कुलर डिस्ट्रोफी जेनेटिकल डिसऑर्डर है। बाकी ये तीन ये नॉर्मल एज के अंदर होने वाले डिजीज हैं जो कि लेटर एज के अंदर किसी ना किसी चीज की कमी से होते रहते हैं। 122, joint between atlas and axis, vertebrae के बीच में आपके पूछ रहा है कि वहां कौन सा ज्वाइंट मिलेगा, तो वो ज्वाइंट है आपका फर्स्ट ही है, पाइवोट ज्वाइंट मिलता है एटलस और एक्सिस के बीच के अंदर। अगला है question number 123, which of the following, which one of the following actively secrete by DCT of the nephron? DCT में सिक्रेशन किसका होगा? एनसीईआरटी का आपका डायग्राम है, ये आपकी डीसीटी थी। इस डीसीटी में जो बाहर जा रहा था वो तो रीअब्सॉर्ब्ड हो रहा था, और जो आप इसके अंदर डाल रहे थे वो था इसमें एक्टिव सिक्रेशन, वो होता था आपके के पॉजिटिव का डीसीटी के अंदर। तो हमारा आंसर आएगा थर्ड, के पॉजिटिव। इसका हम एक्टिवली सिक्रेशन करेंगे किसके अंदर? आपकी डीसीटी में। Next question number 124, how much amount of the capsular filtrate is finally transformed into urine? तो 99% रीएब्जॉर्ब्ड है, सिर्फ 1% है जो यूरिन के फॉर्मेशन के अंदर बाहर निकलता है। तो आंसर आएगा आपका आंसर है फर्स्ट, ओनली 1%। तो टोटल आपने फिल्ट्रेट, कैप्सुलर फिल्ट्रेट था, उसमें से ओनली 1% ही जो है वो यूरिन के फॉर्म में बाहर निकलेगा। नेक्स्ट अगला question 125, the segment of myofibril that is called a sarcomere runs from, वो दो जेड लाइन के बीच का स्पेस था जो कि एक जेड लाइन से स्टार्ट होके नेक्स्ट जेड लाइन तक जाता था। हमारा ऑप्शन फर्स्ट ही आ जाएगा इसमें। जब मसल कॉन्स्ट्रिक्ट होती थी तो सार्कोमियर का साइज या उसकी जो डिस्टेंस थी वो कम हो जाती थी और वापस रिलैक्स होने पर वो वापस उसी जगह पर आ जाती थी। Option first. Next 126, each muscle fiber is directly surrounded by connective tissue known as endomysium, जो हर मसल फाइबर के चारों तरफ प्रेजेंट होता है, दैट नोन एज एंडोमाइसियम। हमारा थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर। 127, the foramen magnum is located in the bone of the skull. Last पीछे की तरफ प्रेजेंट होता है फोरामेन ऑफ मैग्नम, तो ये बोन हमारी है ऑक्सीपिटल बोन। आंसर आ जाएगा हमारा इसके अंदर थर्ड, ऑक्सीपिटल बोन के अंदर प्रेजेंट है foramen of magnum. Question number 128, वही कॉलम मैचिंग। लीवर जो है उसका काम क्या था कि वो यूरिया का फॉर्मेशन करता था ऑर्निथोसाइकिल के थ्रू और उस यूरिया को एक्सक्रिएट आउट करता था। Second, sweat glands, sweat glands lactic acid और एनएसीएल आपके स्वेट में प्रेजेंट होता है, ये उसे बाहर एक्सक्रिएट करती हैं। सीबेशियस ग्लैंड, ये हाइड्रोकार्बन जो हैं उन्हें एक्सक्रिएट आउट करती हैं बॉडी से बाहर। एंड किडनी, वो ड्रग्स, डीजनरेटेड स्टेरॉइड हार्मोन्स, इन सबको बॉडी से बाहर एक्सक्रिएट करती थी। तो इसका ऑप्शन आएगा हमारे पास फर्स्ट में सी, लिवर।
इसमें लीवर के अंदर उन्होंने ये नहीं दे रखा, तो हम इसको ले सकते हैं कि लीवर का हमारा काम ये भी है कि ये ड्रग्स और डीजनरेटेड स्टेरॉइड हार्मोन्स देता है। किडनी हमारी यूरिया का एक्सक्रीट करती ही है और स्वेट ग्लैंड लैक्टिक एसिड और एनएसीएल का बाहर एक्सक्रीशन करती है। सीबेशियस हमारे हाइड्रोकार्बन का एक्सक्रीशन करता है। इसके अकॉर्डिंग देखें तो फर्स्ट में हमारा डी है, सेकंड के अंदर हमारा बी, थर्ड में जो है सेकंड में हमारा आना चाहिए ए और थर्ड में आएगा हमारे बी और फोर्थ में हमारा है सी। इसके अकॉर्डिंग आ सकता है आपका आंसर थर्ड। यूरिया का फॉर्मेशन आपके लिवर में हुआ था और लिवर ही उसे ब्लड को देता था। बॉडी से बाहर एक्सक्रीट आउट करने की बात करें तो हमारी किडनी उसे बाहर निकालती थी। उसके साथ में अगर आपकी लिवर की बात करें तो कुछ ड्रग्स और डीजनरेटेड स्टेरॉइड हार्मोन्स जो हैं वो भी वहीं डीजनरेट होते थे, तो उसे लिवर बाहर निकालता है। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस हम ये आपका थर्ड वाला जो ऑप्शन है वो लेंगे। Next question number 129, which of the following statement is incorrect? All movement leads to locomotion. First statement ही इन्होंने फॉल्स दे दिया है कि सभी मूवमेंट्स, ये हाथ का मूवमेंट ये लोकोमोशन नहीं है। तो इन्होंने कहा है कि सभी टाइप के मूवमेंट्स को हम लोकोमोशन की कैटेगरी में रखेंगे, बिल्कुल नहीं। लोकोमोशन का मतलब है आपने मूवमेंट के थ्रू एक पर्टिकुलर डिस्टेंस कवर की है तो आप उसे कहोगे कि हाँ हमने लोकोमोशन किया है। और सिंपल मूवमेंट आप जो कर रहे हो उसे आप लोकोमोशन कैटेगरी में नहीं रखोगे। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है स्टेटमेंट वो ही फॉल्स है या फिर इनकरेक्ट है। कॉलम मैचिंग है दोबारा से। निसल ग्रेन्यूल्स जो हैं वो प्रेजेंट हैं आपके न्यूरॉन के साइटोन में। सिनेप्टिक नोब न्यूरोट्रांसमीटर है filled with neurotransmitter filled vesicles को आप क्या कहोगे? Synaptic knob. Node of Ranvier दो माइलिन शीथ के बीच का स्पेस। नेक्स्ट मल्टीपोलर न्यूरॉन्स ये हमें मिलते हैं सेरेब्रल कोर्टेक्स के अंदर। तो फर्स्ट में डी, सेकंड में सी, थर्ड में ए और फोर्थ के अंदर बी। हमारा ऑप्शन आएगा सेकंड। फर्स्ट में डी, सेकंड में सी, थर्ड में ए और फोर्थ के अंदर बी।
Next 131, what of the main division of the nervous system? Nervous system की हमारी दो ही मेन डिवीजन्स हैं, PNS and CNS, peripheral nervous system and central nervous system according to your NCERT. तो हमारे पास यहाँ ऑप्शन आ जाएगा first sensory system and the motor system नहीं, second PNS and CNS, peripheral और नर्वस और सेंट्रल नर्वस सिस्टम। आपके पास सेकंड ऑप्शन जो है वो अप्रोप्रिएट है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो आंसर है second. Next question number 132, an impairment affect synthesis or release of a hormone result in the diminished ability of the kidney to conserve water leading to water loss and dehydration. मतलब लगातार वाटर का लॉस हो रहा है और उसकी वजह से अंदर हमारे अंदर डिहाइड्रेशन डेवलप हो रही है, तो उसके लिए काम कौन सा हार्मोन करेगा? हमारे पास था एडीएच, इसे आप बोल सकते हो वैसोप्रेसिन। कौन देती थी हमारी जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड है वहां उसका फॉर्मेशन हुआ करता था, सॉरी सिक्रेशन हुआ करता था, फॉर्मेशन हुआ करता था हाइपोथैलेमस के न्यूरोसिक्रेटरी न्यूरॉन्स के थ्रू। तो ए हमारे पास में है एडीएच या vasopressin. In the above statement hormone is indicating towards which of the following disease along with oven. अगर ये हार्मोन नहीं है तो हमें कौन सी डिजीज हो सकती है? हमें हो सकती है डायबिटीज इंसिपिडस, यानी यूरिन का जो फॉर्मेशन है वो बढ़ जाता है और बॉडी में वाटर जो अमाउंट है वो घट जाता है, लगातार बार बार यूरिन को एक्सक्रीट करता है डायबिटीज इंसिपिडस वाला पेशेंट, बट उस यूरिन के अंदर ग्लूकोज प्रेजेंट नहीं होता। वो सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि एडीएच हार्मोन की कमी थी और एडीएच हार्मोन कम था, इस वजह से जो रीएब्जॉर्प्शन है वाटर का वो उतना नहीं हो पाया, एडिक्वेट नहीं हो पाया, और वो लगातार आपके यूरिन की फॉर्मेशन में बाहर निकलता जा रहा है। तो वैसोप्रेसिन हार्मोन का नाम है और डायबिटीज इंसिपिडस डिजीज का नाम है। फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा आपका। 133 की तरफ चलते हैं।
the correct logical sequence regarding flow sound in human ear. सबसे पहले आपकी एक्सटर्नल ऑडिटरी मिएटस या फिर ऑडिटरी कैनाल है, उसके बाद आपकी ईयर ड्रम टिम्पेनम है, उसके बाद ईयर ओसिकल्स आती हैं, ईयर ओसिकल्स के बाद में वो जाएंगी ओवल विंडो पर टकराएगी आपकी स्टेपीज, और लास्ट में वो पहुंचेगी कहाँ पर, कोक्लिया में, और कोक्लिया से ऑडिटरी नर्व्स लेके उसे आपके ऑडिटरी सेंटर जो ब्रेन में है वहां तक पहुंचाएगी। तो इसका करेक्ट सीक्वेंस है आपका auditory canal, tympanum, ear ossicle, oval window and cochlea. Second, 134, which pair is mismatched in human male? Sertoli cells को नर्स सेल कहते हैं। सेमनिफेरस ट्यूब्यूल, यहाँ स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, स्पर्म प्रोडक्शन, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Third, vasa deferentia release seminal plasma, गलत। समा-, वसा डिफरेंशिया का काम था कि वो स्पर्म को एपिडिडाइमिस से सेमाइनल वेसिकल तक पहुंचाती थी, जस्ट इतना ही। सेमाइनल वेसिकल का काम था कि वो सेमाइनल फ्लूइड ले। तो हमारा जो थर्ड वाला है वो ऑप्शन इनकरेक्ट है या मिसमैच्ड है, तो इसमें आंसर आएगा थर्ड 134 के अंदर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 135, which statement is correct related to implantation? Implantation के बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है? Implantation take place after 2 week of the fertilization, गलत, सातवें दिन के आसपास हो जाता है आपका इंप्लांटेशन। ब्लास्टोसिस्ट रिप्रेजेंट गैस्ट्रुला, नहीं, गैस्ट्रुला फेज नहीं, ब्लास्टोसिस्ट है आपके ब्लास्टुला फेज के अंदर। सेकंड भी गलत। Third, trophoblast of blastocyst get attach to the endometrium, बिल्कुल सही। हमारी जो आउटर सेल्स थी वो थी ट्रोफोब्लास्ट सेल्स, और जो बीच में थी वो थी इनर सेल मास। तो इससे एंडोमेट्रियम से अटैच होती हैं यही ट्रोफोब्लास्ट वाली सेल्स, इनर सेल मास नहीं होता। तो थर्ड जो ऑप्शन है trophoblast of the blastocyst get attach to the endometrium and that known as a implantation, बिल्कुल करेक्ट है। Next question, जो 136 नंबर क्वेश्चन है, मतलब 135 तक सबको अटेम्प्ट करने कंपलसरी थे, अब आगे हमें अटेम्प्ट करने में थोड़ा रिलैक्सेशन मिलता है। Match the column first and second and select the correct option. Match from the option and given below, वही कॉलम मैचिंग है। Primary oocyte, it is formed when oogonia start division and temporarily arrested at prophase of the meiosis first, बिल्कुल सही है। Secondary oocyte, a large haploid cell which retain bulk of the nutrition rich cytoplasm of the primary oocyte, बिल्कुल सही है। Primary follicle, a large number of these degenerated during the phase from the birth to puberty, बिल्कुल जिसे फॉलिकुलर अट्रेशिया कहा था आपने या एट्रेटिक फॉलिकल कहा था कि जो बने थे यहाँ पर सेकेंडरी oocyte उसमें से प्यूबर्टी एज तक आते आते बहुत से जो है वो डिसअपियर हो जाते हैं, डीजनरेट हो जाते हैं, कुछ ही बचते हैं। Next, oogonia, gamete mother cell, बिल्कुल। Secondary follicle surrounded by the more layer of the granulosa and a new theca, उसे आपने सेकेंडरी फॉलिकल कहा था। Next, Graafian follicle rupture to release ovum from the ovary, बिल्कुल सही है कि ग्राफियन फॉलिकल जब रैप्चर होगी तभी तो ओवेरी से जो फीमेल गैमेट है वो रिलीज होगा, that known as a ovulation. तो सबके सामने बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट दे रखे हैं, ए में फर्स्ट, बी में सेकंड, सी में थर्ड, डी में फोर्थ, ई में फिफ्थ, एफ में सिक्स्थ, ऑप्शन आ जाएगा आपका फर्स्ट। 136 का आंसर है फर्स्ट। अगला question 137, select the incorrect statement regarding the MTP's medical termination of pregnancy. About 45 to 50 million MTP are performed per year in India. MTP पहला स्टेटमेंट ही गलत है, वो 40 to 50 million MTPs complete world के अंदर बता रखी है हमारे, इसने फर्स्ट स्टेटमेंट ही इनकरेक्ट दे रखा है कि 40 to 50 million MTPs are performed per year in India. तो इसका आंसर आपका इनकरेक्ट में कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट ही आ जाएगा, क्योंकि वो 40 to 50 million MTPs whole world के अंदर होती हैं पर ईयर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 138, a carrier female which possesses gene of haemophilia on one X chromosome gene and gene for the color blindness on the other X chromosome, married to hemophilic man, find out the proportion of progeny suffering from both disease. तो फीमेल की जेनेटिक कंपोजिशन अगर मैं बात करूँ तो हीमोफीलिक के लिए या हीमोफीलिया के लिए वो कैरियर है और कलर ब्लाइंडनेस के लिए भी कैरियर है। दोनों के डिफेक्टिव जीन्स जो हैं वो एक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है और अलग-अलग एक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है। हीमोफीलिया का मैं मार्क करता हूँ एच से और कलर ब्लाइंडनेस जो है उसको मैं सी से मार्क कर देता हूँ। तो दोनों डिफेक्टिव जीन्स एक्स क्रोमोसोम पर अलग-अलग प्रेजेंट, हीमोफीलिया के लिए इस क्रोमोसोम पर और कलर ब्लाइंडनेस के लिए इस क्रोमोसोम पर। इसकी मेरी होती है, ये शादी होती है इसकी, जो हीमोफीलिक है, मेल हीमोफीलिक है, मेल के पास सिर्फ एक एक्स क्रोमोसोम है और उसी एक एक्स क्रोमोसोम के ऊपर हीमोफीलिया वाला जीन क्या है, प्रेजेंट। इससे गैमेट्स फॉर्मेशन होंगे तो दो टाइप के गैमेट बनेंगे आपके पास में। इससे गैमेट फॉर्मेशन होगा तो ये गैमेट बनेगा आपके पास में, दो गैमेट्स। मेल जो है उसके गैमेट्स को मैं अपर साइड में रख रहा हूँ और फीमेल को मैं साइड में रख रहा हूँ गैमेट्स को। तो ये हैं मेल गैमेट्स, ये है फीमेल गैमेट। ये जो इनकी पहली प्रोजेनी है गर्ल, उसके पास दोनों एक्स क्रोमोसोम पर हीमोफीलिया का डिफेक्टिव जीन प्रेजेंट है, यानी ये गर्ल जो है वो हीमोफीलिक होगी। मेल जो है उसको भी डिफेक्टिव एक्स क्रोमोसोम मिला है, तो ये लड़का भी, ये बॉय भी जो है वो हीमोफीलिक होगा। ये गर्ल, इसके पास हीमोफीलिया वाला डिफेक्टिव जीन है एक, और कलर ब्लाइंडनेस वाला डिफेक्टिव जीन भी प्रेजेंट है इसके पास, बट ये कैरियर होगी क्योंकि दोनों में से कोई सा भी जीन होमोजाइगस स्टेट में नहीं है। ये जो बॉय होगा वो कलर ब्लाइंडनेस वाला डिफेक्टिव जीन रखता है, इसलिए ये कलर ब्लाइंडनेस इसमें डिफेक्ट या वो डिजीज प्रोड्यूस होगी। तो ये गर्ल हीमोफीलिक, ये बॉय हीमोफीलिक, ये बॉय कलर ब्लाइंडनेस, लेकिन ये गर्ल जो है वो है आपकी कैरियर दोनों के लिए। तो इसमें से आंसर जो है वो है हमारे पास ज़ीरो, क्योंकि ऐसा कोई भी प्रोजेनी नहीं है जिसके पास कि दोनों, अ, डिजीज प्रोड्यूस हो, इसलिए आंसर आएगा हमारे पास में zero. Question number 139, the degree of which progeny Differ from the from their parents is known as a. वो अपने पेरेंट्स से डिफर है, इसका मतलब उसमें क्या है, वेरिएशंस है। उस वेरिएशन की वजह से ही तो वो अपने पेरेंट्स से डिफर है, या बाकी अपने जो सिबलिंग्स हैं उनसे वो क्या है, डिफर है। Answer is second, variation. 140 NCERT का ही डायग्राम है आपके एज सच। तो इस पेडिग्री के अंदर क्या शो होता है, ये पेडिग्री क्या बता रही है? Inheritance of a condition like cystic fibrosis as an autosomal dominant trend. Autosome पर है ये तो सही है, लेकिन डोमिनेंट नहीं है। अगर डोमिनेंट होता तो सब में हमें डिजीज दिखाई देती। Inheritance of recessive sex link, sex link नहीं है ये। इनहेरिटेंस ऑफ सेक्स लिंक बिल्कुल नहीं, थर्ड भी नहीं आएगा। Fourth, inheritance of a condition like sickle cell anaemia as an autosomal recessive trait, fourth option आएगा, क्योंकि इसमें हमें मेल भी इन्फेक्टेड दिख रहा है, फीमेल भी इन्फेक्टेड दिख रही है, और यहाँ आगे जो है इन दोनों मेल और फीमेल से आगे जो प्रोजेनी प्रोड्यूस हो रही है उसमें से दो हमें नहीं पता कि ये इन्फेक्टेड है नहीं है, एक जो है वो इन्फेक्टेड है, तो ये डोमिनेंट नहीं है, रिसेसिव है, और ये सेक्स क्रोमोसोम से भी लिंक नहीं करती, वो दोनों में दिखाई दे रही है हमें, इसलिए इसे हम बोलेंगे inheritance of condition like sickle cell anaemia as an autosomal recessive trait. 141 दोनों साइड में कॉलम मैचिंग करने हैं हमें। डाउन सिंड्रोम जेनेटिकल डिसऑर्डर है आपका। डाउन सिंड्रोम क्या होता है, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम मिलता है आपको 21 नंबर का, तो presence of two extra chromosome, एक पूरा सेट आया आपके पास में। क्राइड्यूक्रेट, इसके अंदर जो है, sorry presence of extra two नहीं, extra chromosome, presence of an extra chromosome. अगला ट्राइग्यूचैट सिंड्रोम, फिफ्थ नंबर का जो क्रोमोसोम है उसकी शॉर्ट आर्म मिसिंग है। क्लाइनफेल्टर, एडिशनल जो क्रोमोसोम है मेल में वो आया है, वो एक्स एक्स वाई रखता है, क्लाइनफेल्टर वाला एक्स एक्स वाई, तो उसमें फीमेल के जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं वो डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं और वो इनफर्टाइल होता है। टर्नर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम के अंदर presence of two extra या absence of the sex chromosome, इसमें फीमेल में ही होती है, जिसके पास सिर्फ एक एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है, दूसरा एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट नहीं होता। तो ए में एस, बी में क्यू, सी में आर, सी में पी, सी में पी, एस पी क्यू और इसके अंदर आर। आपका ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट। ए में एस, बी में क्यू, सी के अंदर पी और डी के अंदर आर। 142 बोगनवेलिया और कुकरबिटा हमें दिखा रहा है। बोगनवेलिया के थ्रोन्स और कुकरबिटा के टेंड्रिल्स दोनों होमोलोगस ऑर्गन्स हैं और होमोलोगस ऑर्गन्स के अकॉर्डिंग होने वाले एवोल्यूशन को आप बोलते थे डाइवर्जेंट एवोल्यूशन। याद करने का Best तरीका एच डी, एच डी मतलब एच मतलब होमोलोगस, डी मतलब डाइवर्जेंट, एसी एनालोगस और कन्वर्जेंट, याद रखने के लिए। तो एच डी मतलब होमोलोगस है और साथ में एवोल्यूशन का टाइप कौन सा है, डी फॉर डाइवर्जेंट। तो आंसर आ जाएगा आपका फोर्थ, दोनों आएंगे इसमें, होमोलोगस भी आएगा और डाइवर्जेंट एवोल्यूशन भी आएगा। Fourth option, both first and third. Question number 143, which of the following is not an example of anthropogenic evolution? हमारे द्वारा या हमारे किए कामों की वजह से होने वाले एवोल्यूशन को, जो कि, अ, ह्यूमन बींग्स की एक्टिविटी की वजह से अगर हम किसी नई, अ, स्पीसीज को एवोल्यूट कर देते हैं तो उसे बोला जाता है एंथ्रोपोजेनिक एवोल्यूशन। तो evolution of DDT resistant varieties of insects, बिल्कुल हमने डीडीटी का यूज करना स्टार्ट किया था तो उससे रेसिस्टेंस वाली जो नई अगली स्पीसीज है उनका वेरिएशन जो है, वेरिएंट्स है, उनका डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था। Evolution of antibody resistant varieties of pathogen, बिल्कुल हमने लगातार एंटीबायोटिक्स ली उस पैथोजन को किल करने के लिए या फिर उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, तो उस पैथोजन ने उसके अगेंस्ट रेसिस्टेंस ले ली, तो वो पहले वाले जो उसका मेन, जो उसका बेसिक, अ, कह सकते हैं पेरेंट था, उससे वो थोड़ा सा क्या हो गया, अलग हो गया। तो अपनी मेन स्पीसीज से थोड़ा सा अलग है, उससे नई स्पीसीज का क्या हुआ, एवोल्यूशन।
Evolution of herbicide resistant varieties of weed against crop plants, बिल्कुल हमने हर्बिसाइड्स को यूज करना स्टार्ट किया था तो उससे रेसिस्टेंस करने वाली नई क्रॉप का एवोल्यूशन हमारी वजह से हुआ है। Evolution of long neck giraffe in Africa, इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है। हमने कोई जिराफ को खींच के उसके नेक को या फिर हमारे द्वारा किए गए कोई भी ऐसे वर्क से उसकी नेक के एवोल्यूशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। तो फोर्थ जो है वो हमारी वजह से हुआ एवोल्यूशन नहीं है, इसलिए इनकरेक्ट है, या कह सकता हूँ हमारी वजह से होने वाले एवोल्यूशन कैटेगरी में नहीं आता। तो fourth evolution of long neck giraffe in Africa. 144 statement दे रखा है regarding Neanderthal. First option, they have brain capacity around 900 CC, wrong, 1400 CC था। Next, they lived near East Central Asia between 10 lakh to 40,000 years back, ये भी फॉल्स है, वो 1 लाख टू 40,000 था। Third, they use animal hide to protect their body and buried their dead bodies, बिल्कुल सही था, उन्होंने कप-, खाल वगैरह पहनना स्टार्ट किया था जानवर की खुद को ढकने के लिए, और वो अपनी जो डेड बॉडीज हैं उनको दफनाया करते थे। They believed in religious feeling, बिल्कुल वो अपने रिलीजियस जो रिचुअल्स थे, उनकी मान्यताएं थी, उनको वो माना करते थे। तो सी और डी दोनों निएंडरथल के लिए सही है। आंसर आएगा हमारा थर्ड। Question number 145, the fossils are mainly preserved in, वो कहाँ होंगे, कौन से रॉक्स में होंगे? इग्नियस रॉक्स या आग्नेय चट्टाने? नहीं। सेडिमेंट्री रॉक्स, अवसादी चट्टाने, जिसमें एक के ऊपर एक सेडिमेंट्स लगातार जमते रहते हैं और उनसे बनने वाली जो आपकी रॉक्स है उसे आप बोलते हो सेडिमेंट्री रॉक्स। बिल्कुल, वो जब नई नई लेयर्स का फॉर्मेशन होता है उसी के अंदर फॉसिल्स जो है वो प्रिजर्व होकर रह जाते हैं। तो हमारी जो सेकंड है सेडिमेंट्री रॉक्स, उसमें फॉसिल्स का प्रिजर्वेशन इजीली होता है या होता है? आंसर आएगा सेकंड। 146 आपकी एंटीबॉडी का डायग्राम दे रखा है, इसमें ए बी सी डी पूछ रहा है। ए है जहां पर एंटीजन आकर बाइंड होता है, एंटीजन बाइंडिंग साइट। बी जो है वो उस लॉन्ग चेन की जो है आप कह सकते हैं उसका वो वेरिएबल रीजन्स है।
सी जो है वो उसका क्या है, कांस्टेंट रीजन है। ई जो है वो आपकी लॉन्ग चेन है, सी आपकी शॉर्ट चेन का वो था कांस्टेंट रीजन, और एफ जो है वो है आपके बॉन्ड्स, कौन से, डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो हमें बता रखा है A antigen binding site, B constant, ये फर्स्ट ऑप्शन गलत है। Second A antigen binding site, B variable region of long chain सही है, और एफ है डाइसल्फाइड बॉन्ड। हमारा आंसर आएगा second according to these, uh, options. Second वाला जो है Best सूटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, 147, कॉलम मैच करने हैं हमें इसके अंदर, और उस कॉलम मैचिंग के अंदर हमें बताना है कि कौन सी डिजीज जो है उसमें किस टाइप का पैथोजन जो है हमें यूज आ रहा है। तो फर्स्ट अगर मैं बात लेके चलूं ट्यूबरक्लोसिस की, तो ट्यूबरक्लोसिस में हार्मलेस वायरस है या हार्मलेस बैक्टीरिया है। हम कह सकते हैं ट्यूबरक्लोसिस में हार्मलेस बैक्टीरिया है। वूपिंग कफ, वूपिंग कफ के लिए हम कह सकते हैं कि इसमें किल्ड बैक्टीरिया का यूज करते हैं हम वैक्सीन के अंदर। नेक्स्ट डिफ्थीरिया, डिफ्थीरिया में हम यूज करते हैं आपके इनएक्टिव टॉक्सिन्स, और पोलियो जो है उसमें हम यूज करते हैं वैक्सीन में हार्मलेस वायरस। तो ट्यूबरक्लोसिस की वैक्सीन में प्रेजेंट था हार्मलेस बैक्टीरिया, वूपिंग कफ में था किल्ड बैक्टीरिया, डिफ्थीरिया में हार्मलेस वायरस, सॉरी डिफ्थीरिया के अंदर था इनएक्टिव टॉक्सिन, और पोलियो के अंदर था हार्मलेस वायरस। ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग बैठ रहा है fourth. 148, super ovulation is related with, ये मेनली कैटल्स वगैरह में हमें देखने को मिलता है। Development of two monozygotic twins या MOET, M O E T, multiple ovulation embryo technique जो थी आपकी मोइट, हम इसको यूज करते हैं किसमें, सुपर ओवुलेशन के केस के अंदर, multiple ovulation embryo transfer MOET. तो इसका ऑप्शन आ जाएगा सेकंड।
149, points which are important for the successful bee keeping. जो हम मधुमक्खी को पाल रहे हैं उसके लिए क्या-क्या काम आएगा हमारे, इंपॉर्टेंट सक्सेसफुल, हम सक्सेसफुल हों उसमें तो हमें क्या-क्या पॉइंट्स का ध्यान रखना पड़ेगा। पहला, knowledge of habit of bees, मधुमक्खी के स्वभाव का पता होना चाहिए आपको सही। Management of bee hives in different seasons, ये भी सही है। Collection of honey and bee wax, collection करने का तरीका हमें पता होना चाहिए, कलेक्शन हमें किस टेक्निक से करना वो पता होना चाहिए। Catching and hiving of the swarm, मधुमक्खी के समूह को पकड़ने में छत्ते में रखना, उसके बिना तो वो मधुमक्खी आपके काम क्या आएगी। तो हम सब ये जो पॉइंट्स हैं ये सारे के सारे हमारे लिए नेसेसरी हैं अगर हमें बी कीपिंग करनी है तो। आंसर आ सकता है हमारा ए बी सी डी सारे, यानी fourth. Last question, given gene A frequency 0.2 and gene B frequency 0.6, find the equilibrium frequency of gamete A B. Capital A के लिए उसने बता रखा है कि एक पॉपुलेशन में वो कितनी फ्रीक्वेंसी रखता है, 0.2। कैपिटल बी के लिए उसने बता रखा है कि वो कितनी फ्रीक्वेंसी रखता है, 0.6। स्मॉल ए के लिए पूछ रहा है और स्मॉल बी के लिए पूछ रहा है, तो स्मॉल ए अगर कैलकुलेट करें तो टोटल में 1 मानू इक्विलिब्रियम में तो हमें आएगा यहाँ पे 0.8। ऐसी हैं जिनके पॉपुलेशन में फ्रीक्वेंसी जिनके पास में स्मॉल ए है। स्मॉल बी की बात करूं तो हमारे पास आएगा 0.4। तो ऐसे गैमेट जिनके पास ए और बी दोनों हो वो होंगे हमारे 0.8 इंटू 0.4, आंसर आ जाएगा 0.32 थर्ड। तो ये हमारा पेपर डिस्कशन था बेटा दंगल 7 का। अभी 8 जो दंगल है आपके वो और बाकी हैं, तो उन नेक्स्ट दंगलों के लिए और आपकी प्रिपरेशन के लिए, आपकी हार्ड जो वर्किंग है उसके लिए आप लोगों को Best ऑफ लक। और जितने भी आपके जिस जिस क्वेश्चन में डाउट्स थे वो यहाँ पर हमने उसको एक्सप्लेन किया है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ओके, then good luck, जय CLC, बाय बेटा।
हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मैं एम बल्डोदिया SIKAR CLC से दंगल डीसीएम मेजर पेपर का सॉल्यूशन हम कर रहे हैं। यहाँ दंगल 7 आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 151 टू 200 मैं आपसे डिस्कस करूंगा। कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, बैलेंस्ड पेपर है जिसमें एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस रखे गए हैं। हर एक यूनिट और चैप्टर से जितने क्वेश्चंस ऑलमोस्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं उसी तरीके से क्वेश्चंस आपके सामने यहाँ रखे गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं इस बार सेक्शन ए और सेक्शन बी में पेपर को कैटेगराइज किया गया है। सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस आपके पास हैं और सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस हैं। सेक्शन ए के 35 क्वेश्चंस आपको करने ही हैं और सेक्शन बी में जैसा आप जानते हैं आउट ऑफ 15 ओनली 10 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। फर्स्ट 10 जो होंगे वो आपके राइट आंसर काउंट किए जाएंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। Question number 151, chemosynthetic autotrophic bacteria play a great role in. Chemosynthetic autotrophic bacteria जो है वो एक ग्रेट रोल प्ले करता है। तो देखिए नेचर पहले ही यहाँ डिस्क्राइब कर दिया गया है कीमोसिंथेटिक और साथ में लिखा है ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म। ऑब्वियस है ऑक्सीजन फूड प्रोडक्शन में इसका कोई रोल नहीं रहेगा। ATP production with the help of light energy, देखिए लाइट एनर्जी की हेल्प से अगर एटीपी प्रोडक्शन की बात की जाती तो ये कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स के बजाय फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ्स स्टूडेंट्स होते। इसके बाद आपको दिया गया recycling of nutrients. Definitely bacteria एक अकेला ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसका जो केमिकल नेचर है या केमिकल सिंथेटिक नेचर जो है वो उसको, जो न्यूट्रिएंट्स की रिसाइकलिंग है उसमें अप्रोप्राइट बनाता है। आप जानते होंगे बैक्टीरिया और फंजाई दोनों डिकम्पोजिशन करते हैं, लेकिन फिर भी जो बैक्टीरिया है स्टूडेंट्स, ये बैक्टीरिया स्पेसिफिकली रोल प्ले करता है न्यूट्रिएंट्स की साइक्लिंग में। रिजर्वायर से साइक्लिंग में ला सकता है और साइक्लिंग से रिजर्वायर में ले जा सकता है because of the chemosynthetic property. So the correct answer will be the 3। Clear? Next question पे स्टूडेंट्स मैं आ रहा हूं। Question number 152, awareness of surrounding and response to external stimuli is. जो सराउंडिंग है, कोई एक ऑर्गेनिज्म है, ये ऑर्गेनिज्म अपने सराउंडिंग को रेस्पॉन्ड करता है, अपनी सराउंडिंग में ये रेस्पॉन्स देता है, तो इसका सराउंडिंग में रेस्पॉन्ड करना, एक्सटर्नल स्टिमुलाई के रिगार्डिंग रेस्पॉन्स करना क्या है? यहाँ कहा गया है shown by the most advance and complex eukaryotes, definitely, but लिखा है ओनली। आप ध्यान रखें प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया से लेकर मल्टीसेलुलर हायर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म तक ये रेस्पॉन्स देने की नेचर है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। होम्योस्टेसिस नहीं होगा। It is the maintenance of internal environment at constant, नियत बनाए रखना आंतरिक तापमान को होम्योस्टेसिस या समस्थापन कहा जाता है। फिर लिखा है shown by the higher plants and animals only, students ये भी यहाँ इनकरेक्ट हो जाएगा। ऑब्वियस है जो अवेयरनेस है, एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रेस्पॉन्ड करने की जो प्रॉपर्टी है, डेफिनेटली कॉन्शियसनेस और सेंसिटिविटी के रिगार्डिंग कंसीडर की जाती है। So it will be the defining property of living organism. Correct answer students यहाँ हो जाएगा, यह सजीवों का पारिभाषिक गुण है।
Clear? Next 153, for bacteria we are not very clear about the usage of terms like. Bacteria के बारे में हम कुछ टर्म्स को यूज करने के लिए बहुत क्लियर नहीं होते। तो देखिए ये जो प्रोकैरियोट्स हैं या प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में डिफरेंशिएशन नहीं होता है स्टूडेंट्स। इसके अलावा भी आप यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को देखें तो यहाँ आपको ये पता है जो ग्रोथ और रिप्रोडक्शन होते हैं, growth and reproduction both are the synonyms, both are the inclusive events, exclusively नहीं लाए जाते। अगर ग्रोथ हो रही है इसका मतलब सिंगल सेल डिवाइड होकर डॉटर प्रोजेनी बना रही है, एंड डेफिनेटली जो रिप्रोडक्शन होगा वो भी आप ये कह सकते हैं सिंगल मदर सेल से या पेरेंट सेल से डॉटर प्रोजेनी का फॉर्मेशन होगा। So growth and reproduction both are the inclusive events, और ये जो इंक्लूसिव इवेंट्स हम ये कह रहे हैं यही बेसिस है हमारे पास, इसका आंसर हो जाएगा growth and reproduction. Metabolism unexceptionally undoubtedly सब में होता है। कॉन्शियसनेस, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन आप देखते हैं स्टूडेंट सारे ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। मेटाबॉलिज्म आप कहेंगे सब में होगा, और रिप्रोडक्शन जो है वो कहीं एक्सक्लूड भी किया जा सकता है। अल्टीमेटली जिसके बारे में हम बहुत क्लियर नहीं होते ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन, वो इसलिए क्योंकि दोनों एक दूसरे के सिनोनिम भी हैं और दोनों इंक्लूसिव एक्टिविटीज भी हैं। So the correct answer will be the C. Next 154, cell wall of algae made up of following components. Students आप जानते हैं वैसे प्लांट की जो सेल वॉल है वो पेक्टोसेलुलोजिक सेल वॉल होती है, लेकिन यहाँ आपको एल्गी दिया है। आप जानते हैं cellulose, galactans, mannans and calcium carbonates जो है वो प्रेजेंट होंगे। डेफिनेटली यहाँ फर्स्ट आंसर होगा। 155, given figure represent following life cycle. तो आप ये देख पा रहे हैं कि यहाँ जो स्पोरोफाइटिक लाइफ साइकिल है वो डोमिनेंट दिखाई दे रही है। ये जाइगोट जो है वो फर्दर स्पोरोफाइटिक मल्टी सेलुलर फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है और जो गैमेटोफाइटिक जनरेशन है वो वहां काफी शॉर्ट है। सो ऑब्वियस है स्टूडेंट्स ये लाइफ साइकिल कैसा हुआ, डिप्लॉन्टिक। अब डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें प्रेजेंट है, तो एनसीईआरटी ने हमें दे रखा है। देखिए एक्टोकार्पस नहीं होगा, वॉलबॉक्स नहीं होगा, फ्यूकस और पॉलीसाइफोनिया आपको दे रखा है। तो ऑब्वियस है हैप्लोडिप्लॉन्टिक नहीं है ये, डिप्लॉन्टिक फर्स्ट और थर्ड में से आपको आंसर चूज करना है। और आप ये जानते हैं स्टूडेंट ये जो है वो diplontic life cycle according to the example of NCERT Fucus और सार्गेसम में प्रेजेंट हो सकता है। फ्यूकस वहां एग्जांपल दिया है। So the correct answer will be the third. Clear? Next 156, how many statements are wrong, कितने स्टेटमेंट गलत हैं ये आपसे पूछा गया है। फर्स्ट लिखा है bryophytes have dependent sporophyte. Definitely आप जानते हैं स्टूडेंट्स गैमेटोफाइट पर स्पोरोफाइट ब्रायोफाइट्स में डिपेंड करता है।
Male gametophyte of gymnosperm contain less number of cell compare to the gametophyte of bryophyte. Obvious है, जो ब्रायोफाइट है उसमें तो मेन प्लांट बॉडी ही गैमेटोफाइट होगी, जबकि जिम्नोस्पर्म में जो गैमेटोफाइट होता है, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स में ये हाईली रिड्यूस्ड होता है बच्चों, अत्यंत हासित होता है। तो स्टेटमेंट बी भी यहाँ करेक्ट होगा। सी लिखा है pteridophytes have independent gametophyte and sporophyte stage. Definitely usually वहां गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट स्टेज इंडिपेंडेंट ही होती है। Next, mosses contain unicellular rhizoids. Mosses के बारे में कहा गया स्टूडेंट्स, इनकरेक्ट हुआ। फिर है gametophyte of pteridophytes grow in dry conditions. Dry conditions में ये ग्रो नहीं करेंगे। सो स्टूडेंट्स आपके पास जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो टू हुए, इसका मतलब करेक्ट आंसर आपका हो गया fourth one. Clear? Next, select the correct statement. In some leguminous plants the leaf base may become swollen which is called the pulvinus. आप जानते हैं लेग्यूमिनस प्लांट्स जो हैं, इन लेग्यूमिनस प्लांट्स में जो लीफ बेस है वो लीफ बेस स्वेल अप हो जाता है और उसको स्टूडेंट्स पल्विनस कहा जाता है, पर्ण वृंत तल्प, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। फिर कह रहा है bud is present in the axile of leaflet. देखिए लीफ की एक्साइल में बड प्रेजेंट होती है, जो लीफलेट है उन लीफलेट की एक्साइल में बड की प्रेजेंस स्टूडेंट्स नहीं होती, तो ये एक तरीके से इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। फिर दिखा गया है palmately compound leaves are found in neem. Palmately के बजाय आपको पता होना चाहिए पिन्नेट है वहां, हस्ताकार के बजाय बच्चों पिच्छाकार वहां है, तो ये भी स्टेटमेंट जो है वो गलत हुआ। Whorled phyllotaxy found in Alstonia, NCERT का एग्जांपल है, पिक्चर आपको दिया गया है, चक्राधार पर्ण विन्यास एल्स्टोनिया में पाया जाता है। तो अगर देखें हम तो ए और डी यहाँ करेक्ट स्टेटमेंट हुए, two statements are correct, the correct answer will be the three. Clear? Next 158, given below the region of root tip, the region labeled as A and choose the correct option describing it. तो देखिए ये A जो है स्ट्रक्चर आपको जो दे रखा है वो रूट कैप है बच्चों, मूल गोप आपको दिखाया गया है और इस मूल गोप के बारे में स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, तो कौन सा करेक्ट है, सही डिस्क्राइब कर रहा है या सही इसकी व्याख्या कर रहा है, ये आपसे पूछा गया है। It is the distal most region of root tip. Distal most नहीं होगा ये, जहां से शुरू होता है प्रॉक्सिमल है, डिस्टल दूरस्थ होता है। The cell of this region are very small and thin walled, ये स्टूडेंट्स आप कह सकते हैं थिन वॉल्ड होती हैं। It responsible for the growth of the root in length, बिल्कुल ये रेस्पॉन्सिबल नहीं होगा। It forms very fine delicate and thread like structure. तो स्टूडेंट्स यहाँ सेकंड आंसर ही आपको परफेक्ट आंसर मिल जाएगा, जिसमें रूट कैप के बारे में लिखा है the cells of this region are very small and thin walled. Clear? Next है स्टूडेंट्स, Next one, one minute please. 159, statement is wrong for given figure. जो फिगर आपको दिया गया है इसके लिए कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है, गलत है, ये पूछा गया है। तो देखिए ये आपको मोनोकॉट सीड दे रखा है या मोनोकॉट एम्ब्रियो को रिप्रेजेंट करने वाला स्ट्रक्चर है, जिसमें सबसे बाहर ट्रिप्लॉइड एल्यूरॉन लेयर की प्रेजेंस स्टूडेंट्स है। ये आप जानते हैं एंडोस्पर्म को रिप्रेजेंट करता है, ये आप जानते हैं एम्ब्रियो को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ कहा गया D is a triploid three N structure of seed, definitely three N structure है। B represent one large cotyledon called scutellum. आप ध्यान रखें यहाँ जो एक कोटाइलिडॉन है उसको स्कूटेलम ही कहा जाता है, और जो रिड्यूस्ड हो जाता है दूसरा उसको बच्चों एपीब्लास्ट कह दिया जाता है। दोनों ही एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। C represent coleoptile three N of seed. C देखिए कॉलियोप्टाइल के बजाय कोलियोराइजा को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यही आपके पास रॉन्ग स्टेटमेंट हुआ। A represent the reserve food of seed. A जो है वो एंडोस्पर्म को रिप्रेजेंट करता है जो थ्री एन है, ऑब्वियस है, फूड स्टोरेज को ये स्टूडेंट्स इंडिकेट करेगा। तो इस तरीके से आपका करेक्ट आंसर हो गया third. Next 160, parenchymatous cells, sclerenchymatous cells, vessels, grid cells, cortex cells, endodermal cells, sclerenchymatous fibres and tracheids. ये कुछ एग्जांपल्स आपको दे रखे हैं और आपसे पूछा how many cells have lignin. तो देखिए कितनी लिग्निफाइड स्ट्रक्चर्स हैं। पैरेन्काइमा लिग्निफाइड नहीं होगा, स्क्लेरिड्स डेफिनेटली होंगी, वेसल्स डेफिनेटली होंगी, डेड स्ट्रक्चर्स हैं। जो ग्रिड है वो भी स्क्लेरेन्काइमेटस ही है, डेफिनेटली लिग्निफाइड होंगी। कॉर्टिकल सेल्स बच्चों नहीं होंगी, एंडोडर्मल सेल्स नहीं होंगी, और स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर्स दे रखा है बच्चों, ये डेफिनेटली होगा। और इसके बाद ट्रैकेट्स दे रखा है, ये भी डेड एलिमेंट है, ये भी डेफिनेटली आप ये कह सकते हैं क्या होगा, लिग्निफाइड स्ट्रक्चर होगी। तो हम काउंट कर सकते हैं out of all 1 2 3 4 5, 5 structures जो हैं वो यहाँ लिग्निफाइड स्ट्रक्चर्स हैं, ये जिन पर लिग्निन की क्या होगी, प्रेजेंस होगी। Next 161, vessels are found in, vessels जो हैं वो प्रेजेंट होती हैं all angiosperms and some bryophytes. Angiosperms आप कह सकते हैं मोस्ट ऑफ एंजियोस्पर्म्स, तो यहाँ वैसे भी ये गलत हो गया स्टूडेंट्स। आंसर है आपका मोस्ट ऑफ एंजियोस्पर्म्स परफेक्ट है, जैसा मैं भी बोल रहा था। ऑल एंजियोस्पर्म्स दे दिया तो ऑल कहते ही आप ये कह सकते हैं एक्सेप्शनल केस जो है उसको हम एक्सक्लूड कर देते हैं, तो मोस्ट अप्रोप्राइट नहीं है। जिम्नोस्पर्म्स एंड सम टेरिडोफाइट कह दिया, गलत है, ऑल टेरिडोफाइट्स गलत है। तो यहाँ आंसर आपका हो जाएगा vessels are found in most of angiosperms. 162, in tropical region the climatic conditions are uniform through the year, so annual rings are not distinct. अब देखिए ट्रॉपिकल रीजन में जो एनुअल रिंग्स बनती हैं वो कह रहा है थ्रू आउट ईयर जो टेम्परेचर कंडीशन है या जो क्लाइमेटिक कंडीशन है स्टूडेंट्स वो यूनिफॉर्म होती हैं। यूनिफॉर्म होती हैं तो वहां जो एनुअल रिंग्स हैं इन एनुअल रिंग्स में स्टूडेंट्स हम क्या ऑब्जर्व नहीं कर सकते? एनुअल रिंग्स जो हैं उन एनुअल रिंग्स में हम डिस्टिंक्शन ऑब्जर्व नहीं कर सकते। इसका मतलब एनुअल रिंग्स के फॉर्म में हमें वो दिखाई नहीं देंगी, लेकिन डेफिनेटली वहां स्टूडेंट्स क्या बनेंगी? ग्रोथ रिंग्स। जो ग्रोथ रिंग्स है वही एनुअल रिंग्स के फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं। डिफरेंशिएशन डेफिनेटली होगा, सेल्स डेफिनेटली बनेंगी, लेकिन थ्रू आउट ईयर जो टेम्परेचर है या क्लाइमेटिक कंडीशंस है वो सिमिलर होने के कारण इनमें, इन ग्रोथ रिंग्स में डिस्टिंक्शन नहीं हो पाएगा। आप कह सकते हैं वृद्धि वाले विकसित तो होती हैं, लेकिन इनमें आप क्या नहीं कर सकते, डिस्टिंक्शन नहीं कर सकते। लो डेंसिटी ऑफ वुड नहीं, वैस्कुलर कैम्बियम is absent, अगर एब्सेंट होती तो बनती ही नहीं ग्रोथ रिंग। फिर लिखा है cork cambium is all together absent, ये बिल्कुल नहीं कहा जा सकता। Cork cambium extra stelar region की सेकेंडरी ग्रोथ करवाता है, यह कह रहा है सदैव अनुपस्थित होती है, यहाँ कोई रेलिवेंसी इसकी नहीं है। So students growth ring are develops, first answer यहाँ हो जाएगा। 163, the structure which confer certain unique phenotypic characteristic to bacteria but is not vital to survival. तो देखिए बैक्टीरियल सेल के केस में स्टूडेंट्स आपसे कह रहा है, आप जानते हैं एक उसका जीनोमिक डीएनए है जो नेकेड फॉर्म का है, उसको न्यूक्लियोइड आप कहते हैं, और इसके अलावा extra chromosomal circular DNA bacteria में प्रेजेंट होता है, that is the plasmid. ये प्लाज्मिड होगा जो बैक्टीरियल सेल को फिनोटिपिक कैरेक्टरिस्टिक्स प्रोवाइड करता है। यहाँ कहा गया है कुछ विशिष्ट लक्षण प्ररूपी प्रदान करता है जो उत्तरजीविता हेतु आवश्यक नहीं है, क्योंकि उत्तरजीविता हेतु आवश्यक ऑलवेज जो होगा वो स्टूडेंट्स होता है जीनोमिक डीएनए। सो आपका आंसर यहां हो जाएगा plasmid. Clear? 164, packaging of material and their delivery either to intracellular targets or outside the cell is principally performed by। तो आप अगर देखें, आप ये कह सकते हैं ये जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस की आउटर मेम्ब्रेन एक्सटेंशन बनाती है और जो एक्सटेंशंस होते हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के फॉर्म में प्रेजेंट हैं, उस पर राइबोसोम की प्रेजेंस है, प्रोटीन सिंथेटिक एक्टिविटी होती है, पिंच्ड ऑफ प्रोसेस से वेसिकल्स जो हैं वो गोल्जी बॉडी को ट्रांसफर की जाती हैं। गोल्जी बॉडी स्टूडेंट सिस फेस से रिसीव करता है और ट्रांसफेज से आप कह देंगे रिलीज करता है। अब इसके ट्रांसफेज से रिलीज होने का मतलब जो पैकेजिंग है वो भी गोल्जी बॉडी का फंक्शन हुआ और इंट्रासेलुलर टारगेट और एक्स्ट्रा सेलुलर टारगेट तक पहुंचाना, इसका मतलब अल्टीमेटली ट्रांसपोर्ट जो है ये ट्रांसपोर्ट भी किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर हुआ या किसका फंक्शन हुआ, गोल्जी बॉडी का। तो आपका आंसर हो जाना चाहिए यहाँ Golgi apparatus. Clear? So 164 correct answer जो है वो स्टूडेंट्स होगा second. 165, go through the section of cilia and flagella showing the different parts. तो सीलिया फ्लैजिला का स्ट्रक्चर हमें बच्चों यहाँ दिया गया है। अब इस स्ट्रक्चर में हमें देखना है, देखो सबसे पहले ए कह रहा है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, बी कह रहा है इंटर डबलेट ब्रिज और बी इंटर डबलेट ब्रिज, ठीक है। फिर कह रहा है C central microtubule, C central microtubule और डी आपको स्टूडेंट्स कह रहा है सेंट्रल सीथ, जबकि डी यहाँ जो है वो रेडियल स्पोक को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर, रेडियल स्पोक को बच्चों ये रिप्रेजेंट करता है। फिर है सेकंड में प्लाज्मा मेम्ब्रेन ए सही है, रेडियल स्पोक बी गलत हो गया स्टूडेंट्स, यही गलत हो गया ये, तो सेकंड भी आंसर नहीं कर सकते हम। उसके बाद थर्ड में है plasma membrane inter doublet bridge, B जो है वो इंटर डबलेट ब्रिज है। सी है central hub, C central hub के बजाय इसको जो सिंगलेट माइक्रोट्यूब्यूल है उस पर मार्क किया गया, गलत हो गया। फोर्थ नन ऑफ these, तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ जो है वो परफेक्ट लेबलिंग किसी में नहीं है, नन ऑफ these यहाँ करेक्ट आंसर स्टूडेंट्स हो जाएगा। Next 166, plasma membrane helps in, plasma membrane किस में हेल्प करती है? प्लाज्मा झिल्ली निम्न में से सहायता करती है, transport of only water in and out of the cell. देखिए वाटर के इन और आउट में वो डेफिनेटली हेल्प करती है, लेकिन वो कह रहा है ओनली, इसलिए ये इनकरेक्ट आंसर है। प्रोटीन सिंथेसिस नहीं, ऑस्मो रेगुलेशन डेफिनेटली स्टूडेंट्स जो ऑस्मो रेगुलेटरी एक्टिविटी है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन का ही फंक्शन है। परासरण नियमन, यहाँ थर्ड आंसर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 167, the cytoplasm of neighbouring cell is connected with the help of, आप ये जानते हैं एडजेसेंट और एडजॉइनिंग प्लांट सेल्स के बीच साइटोप्लाज्मिक ब्रिज प्रेजेंट होता है, और ये जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज इनके बीच प्रेजेंट है this will call as the plasmodesmata. Cell A और सेल बी के बीच प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश करता है, इसको आप कहेंगे plasmodesmata. The fourth will be the correct answer. Middle lamella students इनके बीच में प्रेजेंट स्ट्रक्चर है जो सीमेंट लेयर होती है, दोनों एडजॉइनिंग सेल्स को आप ये कह सकते हैं मिडिल लैमेला कनेक्ट करता है। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम सेल के अंदर की बात है, और प्राइमरी सेल वॉल या प्राइमरी वॉल ये आप देखते हैं पेक्टोसेलुलोजिक सेल वॉल होती है। Clear. Next 168, G2 phase of the cell cycle is characterized by the presence of, G2 phase of cell cycle आपको बताया गया है। ये स्टूडेंट्स आप जानते हैं सेल साइकिल जिसमें ये एम फेज है, डिवाइडिंग फेज, यहाँ डिवाइडिंग फेज के बाद में फाइनली डॉटर सेल्स बन गई हैं। ये सेल्स जो है वो फर्दर G1 stage में एंटर कर सकती हैं, S stage और G2 stage. ये एक तरीके से सेल साइकिल हम पढ़ते हैं। यहाँ प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज में आप एम फेज को डिवाइड करते हैं, उसके बाद साइटोकाइनेसिस हो जाता है। तो हमारे से ये पूछा गया कि G2 phase जो सेल साइकिल का है उसको करेक्टराइज कैसे किया जा सकता है। Normal diploid 2n chromosome definitely होगा, नॉर्मल डिप्लॉयड 2n chromosome. आप ध्यान रखें थ्रू आउट यहाँ प्लोइडी चेंज नहीं होती है, जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है ये number of chromosome students throughout similar रहेगा। हाँ, आप ये कह सकते हैं सिंगल क्रोमोसोम सिंगल क्रोमेटिड जो G1 तक था एस में वो डबल हुआ, और G2 में जो क्रोमोसोम है that will contain Two sister chromatids. तो नॉर्मल डिप्लॉइड क्रोमोसोम वो होगा, सिंगल क्रोमेटिड नहीं होगा। डीएनए सिंथेसिस एस में होता है, double amount of DNA then S phase. S phase के कंपैरेटिवली डबल बिल्कुल नहीं, जीवन के कंपैरेटिवली डबल आप कह सकते थे, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा first normal diploid two N chromosome. 169, which of the following enzyme is used for the DNA synthesis from RNA? आप जानते हैं स्टूडेंट्स डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम जो है that is used for the synthesis of RNA, synthesis of DNA from RNA. Next one, 170, Government of India has introduced a concept to work closely with local communities for the protection and management of the forest. Bharat सरकार ने वनों की सुरक्षा तथा प्रबंधन हेतु स्थानीय समुदायों के साथ कार्य करने हेतु एक संकल्पना प्रतिपादित की, और ये जो संकल्पना है ये स्टूडेंट्स है JFM, joint forest management, संयुक्त वन प्रबंधन। आपको ध्यान होगा ये 2018 में या 17 सेकंड एग्जाम में किसी में क्वेश्चन पूछा गया है जॉइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, बच्चों आपको ध्यान होना चाहिए। चिपको मूवमेंट आप जानते हैं, सुंदरलाल बहुगुणा ने जो हिमालय रीजन में प्लांट्स को कट करने से या उनको काटने से रोकने के लिए और जो डैम्स है उनको बचाने के लिए जो मूवमेंट किया, चिपको मूवमेंट है। झूम कल्टीवेशन जो हिली एरियाज में कल्टीवेशन प्रोसेस है झूम, इसके अलावा एपिको मूवमेंट, ये सारे आपने वहां पढ़ रखे हैं, आपका आंसर हो जाएगा JFM. 171, which one is not a, which not a feature of the genetically modified plant? जो जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट है, जीएमओ जो है, उनका कौन सा एक फीचर नहीं होगा? Made crops more tolerant for the cold and heat, tolerant कर सकता है कोल्ड एंड हीट मतलब एक्सट्रीम कंडीशंस के लिए। Reduce reliance on the chemical pesticides, ये भी कर सकता है। फिर कह रहा है can not reduce post harvesting loss. अब देखिए can not reduce the post harvest loss कहा गया है, जबकि आप ये कह रहे हैं कि वो जीएमओ या जेनेटिकली मॉडिफाइड बनाया ही इसलिए गया है जिससे लॉस जो है उसको भी क्या किया जा सके, रोका जा सके। फिर कह रहा है enhance nutritional value of food like golden rice, जो भोजन में पोषक तत्व की मात्रा है वो बढ़ाई जा सके, इसके लिए बनाया गया, डेफिनेटली ये सही है। सो थर्ड I think यहाँ जो होगा, फसल प्राप्ति के बाद होने वाली हानि को नहीं रोक सकते, ये जीएमओज के बारे में स्टूडेंट सही नहीं है, ये जीएमओज का कैरेक्टरिस्टिक फीचर नहीं होगा। 172, all the followings are the properties of enzyme Taq polymerase. तो टैक पॉलीमरेज जो है वो थर्मस एक्वेटिकस से ऑब्टेन किया जाता है स्टूडेंट्स, और आप ये जानते हैं जो टैक पॉलीमरेज है वो एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकता है। It is protein in nature, सही है, यह प्रकृति में प्रोटीन है। It is isolated from the bacteria Thermus aquaticus, जैसा मैं कह रहा था अभी, डेफिनेटली ये सही होगा। It is used for the amplification, amplification of gene.
Interest using PCR. PCR में जो है वो वांछित जीन के प्रवर्धन, एम्पलीफिकेशन या आवर्धन में यूज किया जाता है। Its optimum temperature is 40 degree centigrade. नहीं स्टूडेंट्स, मोर देन 80 डिग्री सेंटीग्रेड आप ये कह सकते हैं जो हैबिटेट और कंडीशंस होती हैं उनमें ये सर्वाइव कर सकता है। सो, यहाँ हो जाएगा all are the properties except fourth. Fourth यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। An organism trying to maintain its internal environment at a constant only through physiological regulation. वो कह रहा है कि एक ऑर्गेनिज्म अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को फिजियोलॉजिकल जो रेगुलेशन है, इस फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन के थ्रू मेंटेन करने का एफर्ट कर रही है। ठीक है, अब स्टूडेंट्स ऐसा अगर है फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन के थ्रू मेंटेन करने का एफर्ट ये कर रही है तो डेफिनेटली ये होम्योस्टैटिक रेगुलेटर होगी। देखिए ऑप्शंस में थोड़ा सा ही फर्क है। होम्योस्टेसिस इन एनवायरनमेंट, इसके पर्यावरण में संस्थापन, संस्थापन अपने आप में फिनोमिनन है। आपसे पूछा गया ऑर्गेनिज्म क्या होगी, तो ऑर्गेनिज्म संस्थापक होगी या संस्थापन नियामक होगी। फिर कह रहा है कभी कभार आंशिक नियामक, आंशिक की बात ही नहीं है जब फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन कर रहा है। सो स्टूडेंट्स आपका यहाँ सेकंड आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ वन दिया है conformer rarely but partially regulator, कोई मतलब नहीं है जब इंटरनल एनवायरनमेंट कांस्टेंट पे मेंटेन करने की कैपेबिलिटी है और वो भी फिजियोलॉजिकल रेगुलेशन के थ्रू है, वो भी कार्यकीय नियमन के द्वारा है, तो आप कहेंगे होम्योस्टैटिक रेगुलेटर ये ऑर्गेनिज्म होगा। 174 इकोलॉजिकल निके, एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे गए। देखिए स्टूडेंट, जो Best सुटेड फंक्शनल एरिया होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म का, किसी भी जीव के लिए जो सर्वाधिक उपयुक्त आप ये कह सकते हैं कार्यात्मक स्थिति होती है उसके आवास में या उसके परिवेश में, उसको आप इकोलॉजिकल निके या निकेत कहते हैं। ये कह रहा है the relationship between two organism, बिल्कुल नहीं। A group of all plants and animals living at the bottom of ocean, समुद्र की तली में रहे रह रहे पादप जंतुओं का एक समूह, बिल्कुल नहीं हो सकता। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज एसटीडी यहाँ दिया गया है, कंप्लीटली इररेलेवेंट रेफरेंस है। The physical position and functional role of a species within the community, किसी एक समुदाय में किसी एक जीव या जाति जो है वो आप ये कह सकते हैं उसकी भौतिक स्थिति क्या है और उसकी फंक्शनल कंडीशन, उसकी कार्यात्मक स्थिति क्या है, वो अगर Best सूटेड फॉर्म में हम पढ़ रहे हैं, सर्वाधिक उपयुक्त स्थिति में पढ़ रहे हैं, तो उसको आप इकोलॉजिकल निके कहेंगे। जितना वो परफेक्ट होगी, जितना सुटेबिलिटी बढ़ेगी, उतना ही निके जो है वो स्पेशलाइज्ड होते चले जाते हैं। Next seven five, Abingdon tortoise in Galapagos Island become extinct within a decade after goes were introduced on the island. This evidence show. जो एबिंगडन टॉर्टोइज है, देखिए गैलापागो द्वीप पर जो बकरियां हैं वो लाए जाने के बाद एबिंगडन कछुए एक दशक के बाद विलुप्त हो गए, इतना टाइम उन्होंने लिया।
क्यों विलुप्त हो गए? क्योंकि स्टूडेंट्स जो वो गोट्स थी उनकी ब्राउजिंग एफिशिएंसी ज्यादा थी, उनकी चारण क्षमता या चारण दक्षता ज्यादा थी। तो ये किसको शो करता है? कॉम्पिटेटिव को एग्जिस्टेंस को नहीं, को एग्जिस्टेंस को शो करता तो वो कभी भी विलुप्त नहीं होते। फिर कह रहा है competitive condition because of the overgrazing, definitely competitive condition है। ओवरग्रेजिंग यहाँ कौन कर रहा है? अत्यधिक चारण यहाँ कौन कर रहा है? तो आप कह सकते हैं जो गोट्स हैं वो अत्यधिक चारण यहाँ कर रही है। बेनिफिशियल रिलेशनशिप बिल्कुल नहीं हो सकता जब कंपटीशन है। इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन ये बिल्कुल नहीं है, ये डेफिनेटली स्टूडेंट्स क्या है? Inter specific competition. Clear? तो आपका आंसर हो जाएगा competitive condition because of the overgrazing. Next 176, which of the following effects of auxin on plants is the basis of their commercial application? निम्नलिखित में से कौन सा पादपों पर ऑक्सीन का प्रभाव इसके व्यापारिक अनुप्रयोग का आधार है? तो देखो स्टूडेंट्स, कैलस फॉर्मेशन एक दे रखा है, कर्वेचर ऑफ स्टेम आपको दे रखा है, induction of root formation in stem cutting दे रखा है। तो देखिए स्टेम कटिंग पे अगर जो है वो रूट इनिशिएशन की बात की जा रही है तो ये कल्चर टेक्निक जो है, इस कल्चर टेक्निक को एक्सप्लेन ये स्टूडेंट्स करता है। ठीक है, कैलस फॉर्मेशन होना, कैलस अपने आप में कंप्लीटली अनडिफरेंशिएटेड जो सेल्स हैं उन अनडिफरेंशिएटेड सेल्स को इंडिकेट करता है, अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल्स को इंडिकेट करता है। लेकिन उन अविभेदित कोशिकाओं के समूह में अगर ऑक्सीन का छिड़काव आप करते हैं, स्प्रे करते हैं, तो वहां रूट्स का इनिशिएशन हो जाता है, स्तंभ कर्तन पर मूल प्रेरण, ये स्टूडेंट्स उसका कमर्शियल यूज या उपयोग हो सकता है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ थर्ड। अगर साइटोकाइनिन का आपसे पूछा जाता तो इंडक्शन ऑफ शूट फॉर्मेशन आप यहाँ आंसर कह सकते थे। Seven seven, first reaction in the photosynthesis when chloroplast is exposed to the light. आप जानते हैं सोलर रेडिएशंस जब लीफ रिसीव करती हैं, लीफ जो है वो रिसीविंग ऑर्गन है प्लांट का, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ जो पिगमेंट प्रेजेंट होता है वो है क्लोरोफिल, और ये chlorophyll pigment students, chlorophyll pigment जो होता है वो सबसे पहले एक्साइटेशन में आता है, एक्साइटेशन या एक्साइटमेंट को रिप्रेजेंट करता है। So excitation of chlorophyll molecule सबसे पहले होगा, देन आप कह सकते हैं फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होगा या साइमल्टेनियस भी ये हो सकता है, बट सबसे पहले अगर आपको टिक मार्क करना हो तो excitation of the chlorophyll molecule. Next one, 178, in which category you will place this plant, इस पादप को आप किस श्रेणी में रखेंगे? तो देखिए एक प्लांट दिया गया और कहा गया 12 घंटे का कंटिन्यूअसली डार्क दिया गया, 12 आवर्स या 12 घंटे यहां पूरी तरीके से अंधकार रहा बच्चों, और अंधकार रहा तो फूल खिले, ठीक है, अब इस अंधकार को अगर बाधित कर दिया गया तो फूल नहीं खिले। इसका मतलब फूल खिलने के लिए, फ्लावर्स के लिए यहाँ कंडीशन जो है वो है अंधेरा कायम रहे, और ये जो कंडीशन है वो अगर मेंटेन रखी जाए तभी फ्लावरिंग होगी। अंधेरा कायम रहे जैसी स्थिति बनाई रखी जाए तो फ्लावरिंग होगी। इसका मतलब प्लांट जो है वो एसडीपी है, शॉर्ट डे प्लांट है। फर्स्ट आंसर स्टूडेंट्स यहाँ करेक्ट होगा। Next one seven nine, the metabolic breakdown of the carbohydrates, fatty acids and amino acids is connected through. अब देखिए मेटाबॉलिक ब्रेकडाउन ऑफ कार्बोहाइड्रेट कह रहा है, तो एक रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट आपके पास कार्बोहाइड्रेट है, इसको सिंपल कार्बोहाइड्रेट फॉर्म जो ग्लूकोज है उसमें कन्वर्ट आप कर लीजिए। उसके बाद आपको दे रखा है फैटी एसिड्स, फैटी एसिड्स। इसके अलावा आपको स्टूडेंट्स दे रखा है अमाइनो एसिड्स, प्रोटीन्स। तो ये देखिए तीनों रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट के फॉर्म में आपको दे रखे हैं, और एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया कि कॉमन एंट्री पॉइंट इनका क्या होगा, तो ये तो देखिए सेंट्रल पाथ है। फाइनली ग्लाइकोलाइसिस के बाद पायरुवेट बनाता है, और पायरुवेट के बाद आप ये कह सकते हैं स्टूडेंट्स यहाँ जो पायरुवेट बन जाएगा वो एसिटाइल कोएंजाइम के थ्रू क्रेब्स साइकिल में एंटर कर जाता है। सिमिलरली जो अमाइनो एसिड्स हैं, प्रोटीन्स हैं और फैटी एसिड्स हैं, उनका भी common entry point acetyl coenzyme यहाँ होगा, तो इसका आंसर हो सकता है acetyl coenzyme, that will be the common entry point. NCERT में एक चार्ट दे रखा है जहां एनसीईआरटी के एनसीईआरटी में रेस्पिरेशन के एम्फीबॉलिक पाथवे को स्टूडेंट्स एक्सप्लेन किया गया है। Next, which of the following is not essential for an organism survival but for the survival of the species? जैसे कोई एक ऑर्गेनिज्म नेचर में आया है, ये आपसे ये पूछना चाह रहा है कि कोई एक जीव जो है वो प्रकृति में आ गया, अब इसके सर्वाइवल के लिए तो जरूरी नहीं है कोई एक एक्टिविटी, लेकिन इसका अगली जनरेशन में, अगली पीढ़ी में एग्जिस्टेंस हो, अस्तित्व बना रहे, इस स्पीसीज का या जाति की उत्तरजीविता बनी रहे, इसके लिए जरूरी है कौन सी प्रक्रिया। तो देखो सबसे पहले कहा गया सेलुलर रेस्पिरेशन, अगर ये नहीं होगा तो ये सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा। रेस्पॉन्सिवनेस डेफिनेटली होनी ही चाहिए, अपने सराउंडिंग के जो फैक्टर्स हैं या जो चेंजेज हैं उनको डिटेक्ट करे, उनको आइडेंटिफाई करे, उनको फील करे और रिस्पॉन्ड करे, तो ये डेफिनेटली होंगी। न्यूट्रिशन के बिना सर्वाइव करने का मतलब ही नहीं है। हाँ, कोई भी जीव नेचर में आने के बाद या ऑर्गेनिज्म नेचर में आने के बाद रिप्रोड्यूस हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन नेक्स्ट जनरेशन में या जनरेशन टू जनरेशन उसको अपना एग्जिस्टेंस बनाए रखना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको स्टूडेंट्स जनरेशन आफ्टर जनरेशन जनन रिप्रोडक्शन करना होगा। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो गया fourth. Next one, 181, the phenomenon observed in some plants wherein parts of the sexual apparatus is used for the forming embryo without fertilization. तो वो कह रहा है कि कुछ पादपों में ऐसी घटनाएं प्रदर्शित होती हैं जहां लैंगिक उपकरण के भाग बिना निषेचन के ही भ्रूण में प्रयुक्त होता है या भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, तो देखिए ये स्टूडेंट्स अपने आप में आप कह सकते हैं एक फिनोमिनन है जिसको आप कहेंगे एपोमिक्सिस। एपोमिक्सिस क्या है? एपो को बच्चों कहा जाता है अवे फ्रॉम द प्रोसेसेस अवे फ्रॉम, और जो मिक्सेस है उसको कहा जाता है मिक्सिंग और मिंगलिंग। इसका मतलब गैमेट फॉर्मेशन हो सकता है और गैमेट फॉर्मेशन के बाद भी उनकी मिक्सिंग जो है वो नहीं होंगी। एक प्रोसेस है, एपोमिक्टिक जीन्स हैं जो मिक्सिंग और मिंगलिंग को हाईजैक कर देंगी, मिलन नहीं होने देंगी। तो ये एपोमिक्सिस प्रोसेस है। यहां भी ऐसा ही कहा जा रहा है कि कुछ पादपों में ऐसी संरचनाएं हैं या लैंगिक उपकरण हैं जो बनते हैं, लेकिन उसके ठीक बाद वो बिना निषेचन की प्रक्रिया के ही भ्रूण में परिवर्तित करवा देते हैं। तो ये एपोमिक्सिस या आप कहेंगे जो एगेमोस्पर्मी है वो प्रोसेस है जिसमें डिप्लोस्पोरी, एपोस्पोरी आपको दे रखा है। एक टाइप मैंने यहाँ आपसे डिस्कस कर लिया है, इसको आप कहेंगे एपोमिक्सिस। पार्थेनोकार्पी बच्चों विदाउट फर्टिलाइजेशन फ्रूट का फॉर्मेशन है। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन, प्लांट के किसी भी पार्ट से वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल से आप कहेंगे नई जनरेशन का डेवलप होना है, और sexual reproduction ordinary sexual path को रिप्रेजेंट करता है। So the correct answer will be the second. 182, yellow sticky pollen kit is found on the pollen grain on entomophilous flowers. जो एंटोमोफिलस फ्लावर्स है, एंटोमोफिलस आपको दे रखा है, इसका मतलब आपको कहा गया इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर्स। क्लियर? अब स्टूडेंट्स आपसे पूछा गया that are formed by, तो येलो स्टिकी पोलन किट आपसे पूछा गया है। एनसीईआरटी लिखती है कि अगर आप हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस जो गुड़हल है, जो चाइना रोज है, उसके मैच्योर एंथर को टच करते हैं, you feel the yellow is powdery form on your finger tips. आप अपने फिंगर टिप्स पर, अंगुलियों पर पीला चूर्णिल पदार्थ देखेंगे, आपके हाथ पीले हो जाएंगे, और आपके हाथ पीले करने के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो पॉलन किट है, जो किसने कंट्रीब्यूट किया है, टैपिटम ने। अब यहाँ क्वेश्चन का ग्राउंड जो है वो पहले ही क्लियर है, एंटोमोफिलस लिखता तो भी ठीक है, नहीं लिखता तो भी ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जो पॉलन किट है, स्टिकी नेचर का जो सब्सटेंस है, वो कौन कंट्रीब्यूट करता है, किसके द्वारा आता है, टैपिटम के द्वारा। Clear? 183, long ribbon like pollen grains covered with the mucilaginous sheath are found in. तो स्टूडेंट्स यहाँ म्यूसिलेजिनस शीथ के साथ जो पॉलन ग्रेन्स मिलेंगे आपको, लॉन्ग है, रिबन लाइक है, तो ये वाटर पॉलिनेटेड प्लांट्स में है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ रेफरेंस है आपके पास म्यूसिलेजिनस शीथ का प्रेजेंट होना। ठीक है, next 184, identify the given structure A, B, C and D in following diagram and select the option. तो देखो आपको एक जो पिक्चर यहाँ दी गई है, ये स्टूडेंट्स एम्ब्रियो सैक को रिप्रेजेंट करता है। एम्ब्रियो सैक फीमेल गैमेटोफाइट है। यहाँ ए एंटीपोडल्स आपको दिखा रखी है, बी जो है वो पोलर न्यूक्लियाई स्टूडेंट्स आपको दिखाया गया है, सी जो है वो यहाँ एगसेल को रिप्रेजेंट करता है, और जो डी है वो फिलीफॉर्म एपरेटस को बच्चों यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है। फिलीफॉर्म एपरेटस पॉलन ट्यूब की जो एंट्री है एग सेल में, उसको गाइड करते हैं। तो यहाँ कहा गया है part A help in the fertilization, A fertilization में कभी भी हेल्प नहीं करेगा। Part B take part in endosperm formation, definitely polar nuclei endosperm formation में पार्टिसिपेट करते हैं। And part D produce pollen tube, D pollen tube को प्रोड्यूस नहीं करेगा, पोलन ट्यूब की एंट्री को गाइड कर सकता है, तो ये भी गलत हुआ। Part A are present at the micropylar end, A micropylar end पे नहीं होगा, ये स्टूडेंट्स चलेजा एंड पे होता है, माइक्रोपाइलर एंड पर एग सेल और सिनर्जिड्स की प्रेजेंस होती है, तो ये भी गलत हो गया। ऑप्शन आपके पास फोर्थ बचा। Part C take part in the zygote formation, definitely part C egg cell है, इससे मेल गैमेट फ्यूज होगा और ये जाइगोट का फॉर्मेशन कर देगा, सही है। उसके बाद लिखा है and part D help in the fertilization, part D जो है वो फिलीफॉर्म एपरेटस है, पॉलन ट्यूब की एंट्री को कंफर्म करता है, तो ऑब्वियस है फर्टिलाइजेशन में पार्टिसिपेट करेगा। The correct answer will be the fourth. तो ये स्टूडेंट्स फोर्थ यहाँ करेक्ट आंसर हो गया। 185 select the wrong statement for the lactic acid bacteria. जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया उसके लिए रॉन्ग स्टेटमेंट आपको स्टूडेंट्स जो है वो यहाँ सेलेक्ट करना है। ये कह रहा है inoculum contain million of the bacteria, definitely contain कर सकता है। मे मल्टीप्लाई एट एनी टेम्परेचर, देखिए स्टूडेंट्स एनी टेम्परेचर नहीं होगा, ऑप्टिमम टेम्परेचर ऑलवेज आपको लेना पड़ेगा, ऑप्टिमम टेम्परेचर रेंज आपको लेनी पड़ेगी। किसी भी तापमान पर ये गुणन कर सकते हैं ऐसा नहीं है, निवेश में करोड़ों जीवाणु उपस्थित हो सकते हैं लेकिन किसी भी तापमान पर मल्टीप्लाई हो गलत बात है ये, तो यही इनकरेक्ट हो गया, आंसर यही हो जाएगा। आगे पढ़ लेते हैं। Lactic acid bacteria increasing vitamin B in curd, सही है। Lab lactic acid bacteria play very beneficial role in checking growth disease causing microbes in stomach, जो हमारे आमाशय में लाभकारी भूमिका ये निभाते हैं क्योंकि इनके द्वारा रोग कारक सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रोक दी जाती है, सही है। और आपको पता है दूध को दही में कन्वर्ट करता है, ये जो है वो लैक्टोज शुगर को यहाँ कन्वर्ट कर देता है, तो आंसर यहाँ हो गया स्टूडेंट्स फर्स्ट। अब देखिए सेक्शन बी में आप आ गए हैं। सेक्शन बी में आउट ऑफ 15 आपको 10 क्वेश्चन ही करने हैं, सॉल्यूशन हम सबके डिस्कस करेंगे। Variations observed during the tissue culture of some plants are known as, जो टिश्यू कल्चर है उसके दौरान या उत्तक संवर्धन के दौरान कुछ पादपों में उत्पन्न होने वाली विभिन्नताएं क्या कहेंगी स्टूडेंट्स, ये आपको सोमा क्लोनल वेरिएशंस कह दी जाएंगी। सोमेटिक वेरिएशंस नहीं होंगी, क्लोनल वेरिएशंस नहीं होंगी, इनको कहा जाएगा soma clonal variations. Clear? Next 187, the green revolution succeed in the tripling the food supply by use of the following. जो हरित क्रांति है उस हरित क्रांति के द्वारा भोजन की उपलब्धता तिगुनी हो गई थी, जिसके द्वारा निम्न का उपयोग किया गया। देखिए विकसित फसल प्रजातियों का उपयोग किया गया, इंप्रूव्ड वैरायटी डेफिनेटली यूज की गई, बेटर मैनेजमेंट और प्रैक्टिसेज भी यूज की गई, the use of the agrochemical फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स डेफिनेटली स्टूडेंट्स ये भी यूज किए गए थे। तो जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है वो सक्सीड हुआ in tripling of the food production, वो इसलिए क्योंकि ये सारे मेथड्स यूज किए गए थे। The correct answer will be the four. 188, which of the following group of the carbohydrate, uh, sorry cyanobacteria, sorry, which of the following group of cyanobacteria, BGA students आपको दे रखा है, is used as the biofertilizer. तो यहाँ आप देखिए बायोफर्टिलाइजर नॉस्टॉक सही है, एनाबिना होगा, राइजोबियम नहीं होगा। राइजोबियम दिया है, सेकंड ऑप्शन में भी गलत हो गया। नॉस्टॉक, ऑसिलेटोरिया एंड एनाबिना, ये स्टूडेंट्स परफेक्ट आंसर होगा थर्ड, जो बायोफर्टिलाइजर के फॉर्म में यूज होते हैं। यहाँ माइकोराइजा और राइजोबियम दोनों दिए हैं, इसलिए फोर्थ आंसर नहीं होगा। So correct answer will be the third. Next one, 189, any desirable DNA is transfer into any host where it can. अब किसी वांछित डीएनए को अगर किसी पोसी में स्थानांतरित करवाया जाए तो वो वांछित डीएनए क्या करता है? आप कह सकते हैं मल्टीप्लाई इजीली। देखिए मल्टीप्लाई कर सकता है, इजीली करेगा कि नहीं करेगा ये कंडीशंस और सर्कमस्टांसेस पे डिपेंड करता है। रिमेन सेफ बिल्कुल आप नहीं कह सकते कंफर्म। कॉज डिजीज जरूरी नहीं है ऐसा हो। मल्टीप्लाई एंड एक्सप्रेस इटसेल्फ, वो मल्टीप्लाई करेगा और अपने आप को स्टूडेंट्स एक्सप्रेस भी करेगा, क्योंकि एक्सप्रेस करवाने के लिए ही हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो यही है, वो स्पेसिफिक सेगमेंट हमने लिया है कि कहीं हम अगर उसको इंसर्ट करके या उसको ट्रांसफर करवा रहे हैं इंसर्ट करके, तो वो अपने आप को एक्सप्रेस करे, हमारा ऑब्जेक्टिव यही होता है। 190, you suspect your patient to be suffering from a bacterial disease. आप सोचते हैं कि आपका रोगी एक जीवाणविक रोग से ग्रस्त है, मान लीजिए आप डॉक्टर हैं, होंगे ही कुछ दिन बाद, और आपका जो रोगी है, जो पेशेंट है, वो जीवाणविक रोग से ग्रस्त है। हालांकि रोगी के शरीर में जीवाणुओं की संख्या अत्यंत कम है। अब जो बैक्टीरिया जो है उनका नंबर काफी कम है, तो मल्टीप्लीकेशन आप चाहते हैं, मतलब आप जो उसका जीनोमिक कंटेंट है, डीएनए, उसका मल्टीप्लीकेशन चाहते हैं। प्रयोगशाला में कौन सी विधि इन रोग जनकों की पहचान के लिए सहायक होगी? तो ये आप कहेंगे कौन सी विधि सहायक हो सकती है। देखिए स्टूडेंट्स, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस आपको दे रखा है, ये बेसिकली मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस पर, जो मॉलिक्यूलर वेट है उसके बेसिस पर mixture of DNA, RNA and protein separation करवाया जा सकता है। साउदर्न ब्लॉटिंग स्टूडेंट्स आपको दे रखा है, ये भी यहां नहीं होगा, मल्टीप्लीकेशन की बात की जा रही है। PCR, polymerase chain reaction, polymerase chain reaction definitely students multiplication करवाता है, और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग ये भी आइडेंटिफिकेशन का मेथड है। सो यहाँ थर्ड आंसर जो है वो स्टूडेंट्स करेक्ट हो जाएगा, जिसमें आप पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के थ्रू संख्या या आवर्धन मल्टीप्लीकेशन करवा सकते हैं।
191 match the following columns, कुछ कॉलम आपको दे रखे हैं। देखिए टेलर एंड कॉलेजेस आपको दे रखा है, हर्षी चेज आपको दिया है, ग्रिफिथ का ट्रांसफॉर्मिंग एक्सपेरिमेंट आपको स्टूडेंट्स दे रखा है, तो कौन सा किसके साथ मैच होगा। आ, सबसे पहले अगर मैं बात करूं टेलर एंड स्टेलर, तो आप कह सकते हैं डीएनए से रिलेटेड ये है। हर्षे और चेज का जो एक्सपेरिमेंट है स्टूडेंट्स बी, उसमें आप कह सकते हैं DNA is the genetic material, ये कंफर्म किया गया था। उसके बाद ग्रिफिथ का स्टूडेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट है थर्ड। उसके बाद डी जो जैकब एंड मोनार्ड है वो आप कह सकते हैं लैक ऑपेरॉन के लिए, लैक ऑपेरॉन की डिस्कवरी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो इस तरीके से आपके पास यहाँ आंसर हो जाना चाहिए। ए के रेफरेंस में आपके पास हुआ सेकंड, ए सेकंड, बी जो है वो स्टूडेंट्स हुआ fourth, A second, B fourth, उसके बाद में C third, definitely C third and D first. ये थर्ड आंसर यहाँ स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, nitrate is the most important source of nitrogen to the plants, but it cannot use as such, as such by plants. देखिए जो फिक्सेशन का प्रोसेस होता है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन प्लांट्स जो है वो डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, इसलिए उसको नाइट्रोजनस सॉल्ट्स और ऑर्गेनिक आप कह सकते हैं जो नाइट्रोजन फॉर्म है उसमें कन्वर्ट किया जाता है, तो नाइट्राइट और nitrate. The most important source is nitrate. Definitely soil reservoir से जो सबसे ज्यादा प्लांट रिसीव कर सकता है या जो मोस्ट कॉमन रिसीविंग फॉर्म है वो नाइट्रेट है, या फिर इसके अलावा आप कह सकते हैं अमोनियम सॉल्ट्स हैं। तो क्या करेगा आप, नाइट्रेट प्लांट को मिल गया। If such statement is right, definitely statement right है, what happen first before it using, तो ये देखो नाइट्रेट जो होगा उसको अमोनिया में रिड्यूस करवा लेगा, नाइट्रेट जो होगा स्टूडेंट्स उसको अमोनिया में रिड्यूस करवा लेगा, उसके बाद वो अमाइनो एसिड्स में इसको कन्वर्ट करेगा, देन इसको कन्वर्ट करेगा एमाइड्स में जो मोर नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं। So the correct answer will be the second. 193, to maintain continuity of water column in xylem first pre need is. देखिए जाइलम कॉलम में वाटर मॉलिक्यूल्स की कंटिन्यूटी आपको बनाए रखनी थी, एरियल पार्ट्स में कंटिन्यूसली ट्रांसफर हो, ट्रांसपीरेशन का प्रोसेस होता रहे जिससे एब्जॉर्प्शन हो। तो इन वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच जो अट्रैक्शन फोर्स है स्टूडेंट्स, उसको हम कह रहे हैं कोहेशन। ये जो कोहेशन फोर्स है, ये कोहेशन फोर्स स्ट्रोंग होना चाहिए। जो पुलिंग फोर्स ट्रांसपीरेशन पुल है वो इतना स्ट्रोंग नहीं होना चाहिए कि इन मॉलिक्यूल्स का जो कोहेशन है उसको ब्रेक कर दे। इसका मतलब सबसे ज्यादा तो कोहेशन ही होना चाहिए। तो ये कह रहा है tension must exceed than the cohesion force, exceed कभी नहीं करनी चाहिए, एक्सीड करेगा तो कॉलम की कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाएगी। फिर कह रहा है tension must be less than the cohesive force, ये डेफिनेटली सही है। Tension must be equal to the cohesive force, cohesive force के इक्वल अगर हुई तो ऊपर कंडक्शन ही नहीं हो पाएगा। Tension must be exceed than the root pressure, जो रूट प्रेशर है उससे ज्यादा डेफिनेटली होना चाहिए, लेकिन जब ट्रांसपीरेशन पुल लगता है तब रूट प्रेशर नेग्लिजिबल हो जाता है, इसलिए यहाँ स्टूडेंट्स जो सेकंड आंसर होगा वो करेक्ट और परफेक्ट आंसर होगा।
194, micronutrients are less important than the macronutrients. ऐसा नहीं है कि लघु पोषक तत्व जो है वो दीर्घ पोषक तत्वों से कम महत्वपूर्ण है, ऐसा नहीं है। हाँ, वो कम मात्रा में आवश्यक होते हैं, as important as the macronutrients. बिल्कुल सही स्टेटमेंट दिया है, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स या दीर्घ पोषक तत्वों के समान ही वो महत्वपूर्ण है। सेकंड आंसर हो जाएगा। Having minor role in plant nutrient, जो प्लांट न्यूट्रिएंट है उसमें माइनर रोल है, नहीं ऐसा नहीं है, रोल स्पेसिफिक है। Omitted from the culture medium without any detrimental या डेट्रोमेंटल इफेक्ट, किसी भी हानिकारक प्रभाव के बिना उनको बाहर निकाला जा सकता है, ऐसा नहीं है, उनकी डेफिशिएंसी के भी हानिकारक प्रभाव होंगे। So they are important, as important as the macronutrients. 195, passage cell found in the cells of, passage cell found in the cell of किसमें होंगी? तो आप ये जानते हैं जो पासेज सेल है वो रूट के एंडोडर्मिस में प्रेजेंट होती हैं और पासेज सेल की जो एडजॉइनिंग सेल्स हैं वो स्टूडेंट सुबेरिनाइज्ड हो जाती हैं, जिससे रूट की एंडोडर्मिस जो है वो पासेज सेल के थ्रू ही जाइलम कॉलम में वाटर की एंट्री कंफर्म करती है। तो ये पासेज सेल कही जाएगी जो रूट एंडोडर्मिस की सेल है, passage cell. Clear? 195। 196, primary producer of deep sea hydrothermal ecosystems. Student deep sea hydrothermal vents और इकोसिस्टम्स वो साइट है अपने आप में जो कंप्लीटली डार्कर जोन है, जहां लाइट की अप्रोच नहीं होती है। ठीक है, एनसीईआरटी में इकोलॉजी में अगर आपने पढ़ा है तो वहां अडेप्टेशंस में भी लिख रखा है 500 मीटर से ज्यादा की डेप्थ पर जो ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करती हैं, they are not aware about the ultimate source of energy in nature, that is the sun. जो सूर्य है वो अपने आप में एक विशिष्ट ऊर्जा स्रोत है प्रकृति में, इसके बारे में भी उन जीवों को, उन ऑर्गेनिज्म को पता नहीं है। तो डेफिनेटली वो जो ऑर्गेनिज्म वहां सर्वाइव करेंगी तो उनको सर्वाइव करने के लिए अपना ऑटोट्रॉफिक नेचर तो लाना पड़ेगा या फिर किसी पे डिपेंडेंसी रखनी पड़ेगी। अब हमें पूछा ही ये है कि वहां प्रोड्यूसर्स कौन है, तो हम प्रोड्यूसर्स वहां देखें, दो ही तरीके के प्रोड्यूसर नेचर में होते हैं, photo autotrophic and chemo autotrophic. तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स वो कीमो सिंथेटिक बैक्टीरिया होंगे और ये होंगे archaebacteria. Deep sea hydrothermal vents में प्रोड्यूसर्स कौन होते हैं, ये एग्जाम में क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है, आई थिंक 2016 NEET में आपको मिल जाएगा। 197, the carrying capacity of a population means, किसी भी एक पॉपुलेशन की कैरिंग कैपेसिटी क्या है, तो आप ये देखिए पॉपुलेशन ग्रोथ जब हम देखते हैं तो वहां नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स का बढ़ना, एन आप कह सकते हैं पॉपुलेशन के साइज का बढ़ना, टाइम टी के साथ आप प्लॉट करते हैं तो आप ये कहते हैं स्लो इनिशिएशन के बाद रैपिड एक्सेलरेशन हुआ और उसके बाद में एक सिग्मोइड कर्व के फॉर्म में ये टर्न आउट हो जाता है। तो ये सिग्मोइड कर्व के फॉर्म में टर्न आउट क्यों हुआ, ये एस फॉर्म में क्यों चला गया, ये पॉजिटिवली एक्सेलरेट होने के बाद नेगेटिवली एक्सेलरेट क्यों होता है, ये लैग लॉग के बाद स्टेशनरी में क्यों चला जाता है? तो आप ये कहेंगे जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स इसको सपोर्ट कर रहे थे वो इसकी कैरिंग कैपेसिटी थी के, और इस कैरिंग कैपेसिटी को ये पॉपुलेशन का ग्रोथ अप्रोच कर गया है। तो देखिए ये कह रहा है the maximum number of individuals which can be supported in given environment. Definitely यही आंसर होगा, क्योंकि फर्स्ट लिखा है वह दर जिस पर व्यष्टियों का घनत्व समय के साथ बढ़ता है, रेट है, ठीक बात है, लेकिन रेट क्या होगी, इतनी बढ़ जाएगी कि इंडिविजुअल्स का नंबर मैक्सिमम हो जाएगा, अब एनवायरनमेंट ज्यादा इसको सपोर्ट नहीं कर सकता। तो सेकंड जो है वो स्टूडेंट्स यहाँ परफेक्ट आंसर होगा। फिर उसके बाद में थर्ड दिया है the proportion of individuals which are most responsible for population growth. नहीं, सिर्फ प्रोपोर्शन की बात आप नहीं कर सकते, सभी की बात यहाँ आपको करनी है। The minimum number of individuals, minimum की बात ही नहीं की जाएगी, यहाँ मैक्सिमम होगा। So the correct answer will be the second. 198, consider the following diagram students. एक एनर्जी पिरामिड आपको दे रखा है और आप ये जानते हैं ये एनसीईआरटी का पिक्चर है, energy pyramid. Energy pyramids always upright होते हैं, ऊर्जा के स्तूप सदैव सीधे होते हैं। देखो सही बात लिखी है, तो वो कह रहा है कौन सा एक सही नहीं है, ये आप पता करिए। प्राथमिक उत्पादक ऊर्जा का केवल 1% एनपीपी में रूपांतरित करते हैं, बिल्कुल ठीक बात आप कह सकते हैं। जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं ये जितना सोलर रेडिएशंस को ट्रैप करते हैं स्टूडेंट्स, टोटल जो पीएआर या फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशंस है उसका 2 टू 10% ट्रैप कर सकते हैं, 1 टू 5% कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, कन्वर्जन में आता है। तो केवल एनपीपी में रूपांतरित इतना ही होता है, इवन इससे भी कम वैल्यू आप कह सकते हैं 0.8 टू 4%, तो ये सही रहेगा। फिर कह रहा है ऊर्जा के स्तूप सीधे होते हैं, सही है। उत्तरोत्तर पोष स्तरों पर ऊर्जा की मात्रा घटती जाती है, definitely the amount of energy is decreased at successive trophic levels. Fourth लिखा है if ecosystem is managed as the open system, ecosystem definitely open system ही होता है, there will be no loss of energy during energy flow. Energy flow के दौरान वहां लॉस नहीं हो सकता, ये बिल्कुल गलत बात है। सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल्स को जब एनर्जी ट्रांसफर होती है तो हीट लॉस डेफिनेटली स्टूडेंट्स वहां आपको मिलेगा, तो यहाँ जो इनकरेक्ट है वो हुआ fourth one. Next 199, biodiversity of a geographical region represents. एक जियोग्राफिकल रीजन की बायोडायवर्सिटी क्या रिप्रेजेंट करती है? तो किसी भी जियोग्राफिकल रीजन की बायोडायवर्सिटी स्टूडेंट्स वहां के प्लांट्स को रिप्रेजेंट करती है, वहां के एनिमल्स को रिप्रेजेंट करती है, और आप कह सकते हैं वहां के माइक्रोब्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिप्रेजेंट करती है। ये बायोडायवर्सिटी है। ओनली एंडेमिक स्पीसीज नहीं, एंडेमिक स्पीसीज क्या होंगी? Species that are confined to an area, in an area. किसी एक क्षेत्र विशेष में प्रतिबंधित जो जीव हैं वो एंडेमिक या स्थानिक जातियां कही जाती हैं। बायोडायवर्सिटी में केवल वो नहीं होती। एंडेंजर्ड नहीं, एंडेंजर्ड वो जो विलुप्तता के निकट हैं या खतरों का सामना कर रही हैं। The diversity in living organism of the region, definitely diversity ये होगी। Genetic diversity present in the dominant species, तो इसके बजाय थर्ड आंसर यहाँ परफेक्ट होना चाहिए। इस क्षेत्र में जीवित जीवों की जो विविधता है और जीवित जीवों में यही तीनों कंपोनेंट्स स्टूडेंट्स हम पढ़ते हैं। And final 200, लास्ट क्वेश्चन है, one of the ex situ conservation method for endangered species is. Endangered species के लिए जो एक्स सीटू कंजर्वेशन मेथड है वो क्या है? देखिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो स्टूडेंट्स ऑन साइट कंजर्वेशन है। ऑन साइट कंजर्वेशन का मतलब हुआ ये इन सीटू है। बायोस्फीयर रिजर्व ऑन साइट है, इसको भी आप कह सकते हैं जो नेचुरल साइट है उसी को प्रोटेक्ट किया जा रहा है। क्रायो प्रिजर्वेशन आपने पढ़ रखा होगा, minus one nine six degree centigrade temperature पर लिक्विड नाइट्रोजन के साथ जो लिविंग स्टॉक्स हैं उनको प्रिजर्व किया जाता है। डेफिनेटली ये ऑफ साइट कंजर्वेशनल स्ट्रेटेजी और प्रैक्टिस है, इसको स्टूडेंट्स एक्स सीटू कंजर्वेशन आप कहेंगे। और फाइनली आपके पास है नेशनल पार्क, ये भी क्या है, ऑन साइट कंजर्वेशन। ठीक है, तो इस तरीके से आपका आंसर यहां हो गया सी। ठीक है, तो ये स्टूडेंट्स आपका कंप्लीट पेपर था। क्वेश्चन नंबर 151 से 200 मैंने आपसे डिस्कस किया है और हमने कोशिश करी है कि कम टाइम में सारे ऑप्शंस डिस्कस करते हुए आपसे कंप्लीट सॉल्यूशन आप तक पहुंचाया जाए। उम्मीद है आप तक ये पहुंचा भी होगा और पूरी एनसीईआरटी से आप गो थ्रू भी हुए होंगे। आपको वही कंटेंट दिया गया है जो एग्जाम ओरिएंटेड है और एनसीईआरटी से रेलिवेंसी रखता है। So enjoy the digital platform of CLC, enjoy the DCM, enjoy the Dangal. Good luck, thank you.